Hello future officers, this is Jai Rohilla and I welcome you all to Simplicrack. So geography के इस लेक्चर में हम फुल Geography रिवाइज करने वाले हैं। ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। Geography के मेजर टॉपिक्स जैसे कि solar system and earth, earth movement जिसमें हम रेवोल्यूशन, रोटेशन ये सब कुछ पढ़ेंगे, interior of the earth, minerals and rocks, landforms, atmosphere, clouds, cyclones, oceanic relief, major physiographic divisions और लास्ट में सॉइल एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स। सो एक सिर्फ एक गो के अंदर, एक शॉट के अंदर हम Geography के मेजर सारे के सारे टॉपिक्स जो हैं वो रिवाइज कर लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं भाई सोलर सिस्टम एंड अर्थ से। तो सोलर सिस्टम एंड अर्थ में हमें पढ़ना है कि भाई अर्थ बनी कैसे थी, ठीक है, अर्थ का ओरिजिन कैसे हुआ। तो अर्ली थ्योरी हुई सबसे पहले, तो सबसे पहले थ्योरी जो है हमारी इमैनुअल कांट ने दी। इन्होंने बताया कि जो अर्थ है एक बादल से बनी हुई है, ठीक है, एक बादल से बनी थी। अर्ली थ्योरीज में सबसे पहले इमैनुअल कांट ने बोला कि भाई जो अर्थ है एक बादल से बनी हुई थी। पहले एक बादल था जो कि सन के अराउंड चक्कर काट रहा था, ठीक है, जैसे कि ये सन है, ये एक बहुत बड़ा ऐसा बादल है, सन से तो काफी छोटा ही है ऑब्वियसली, लेकिन सन के चारों तरफ चक्कर काट रहा था। और फिर डेंसिटी डिफरेंस के वजह से जो जो डेंसर वाले प्लैनेट्स हैं वो पहले आगे रह गए और जो कम डेंस वाले प्लैनेट्स थे वो पीछे चले गए। तो डेंसिटी डिफरेंस की वजह से ये जो बादल है ये घूमता घूमता अपने आप को सेग्रीगेट कर लिया। सो ये जो बादल था इसको बोला इन्होंने नेबुला, और इसलिए इनकी थ्योरी को बोलते हैं नेब्यूलर हाइपोथेसिस। ऑब्वियसली ये जो एक्सप्लेनेशन था इमैनुअल कांट का, ये बहुत ही ज्यादा सिंपलिस्टिक था। इनके सिंपलिस्टिक एक्सप्लेनेशन को रिवाइज किया लैपलेस ने, ठीक है, लैपलेस ने रिवाइज किया 1796 के अंदर, ठीक है। तो और इमैनुअल कांट ने सबसे पहले कब दी थी ये वाली थ्योरी? 1755 में, ठीक है। नेक्स्ट जो थ्योरी है वो चेम्बरलेन और मॉल्टन ने दी। चेम्बरलेन और मॉल्टन ने ये बताया कि भाई एक बहुत सालों, करोड़ों साल पहले एक स्टार जो था वो हमारे सन के एटमॉस्फेयर से गुजर रहा था। जैसे ही वो स्टार जो है वो सन के पास आया, जैसे ये सन है इसके पास ये स्टार गुजर रहा था, तो ये जो स्टार जो है वो यहाँ से गुजरा ना सन के पास से, तो क्या हुआ, इसने सोलर सरफेस से बहुत बड़ा एक हिस्सा जो है वो निकाल दिया अट्रैक्शन से, ठीक है। और ये ये स्टार तो चला गया अपने घूमता हुआ आगे, लेकिन ये जो सरफेस से मटेरियल निकला था ये सन के चक्कर ही काटता रहा। सन के चक्कर काटते काटते धीरे धीरे ये प्लैनेट्स के अंदर कंडेंस हो गया। यही मटेरियल जो है प्लैनेट्स में कंडेंस हो गया। सो इनकी थ्योरी को बोलते हैं वॉन्डरिंग स्टार की थ्योरी, वॉन्डरिंग स्टार, ठीक है। और इनको सपोर्ट करने वाले भी थे भाई दो लोग, उनका नाम था भाई सर जेम्स और सर हेरोल्ड जेफरी।
तो इन दोनों ने, जेफरी और जेम्स ने चेम्बरलेन एंड मोल्टन का सपोर्ट किया। और ये जो थ्योरी आई थी वो कब आई थी? 1900s के अंदर, ठीक है, लेट 1900s में ये थ्योरी आई थी। देन हमारे पास जो थर्ड थ्योरी जो हमें पढ़नी है वो है हमारी बाइनरी थ्योरी, ठीक है, बाइनरी थ्योरीज, ठीक है। ये किसने दी थी? बाइनरी थ्योरीज जो थी वो सपोर्ट करते थे ऑटो श्मिट रशिया से और कार्ल विजास्कर जर्मनी से। बाइनरी थ्योरीज का क्या मतलब है ये देखो, हमने अब तक क्या देखा है, ये इमैनुअल कंट और चैम्बरलेन मॉल्टन, सर जेम्स और सर हैरोल्ड जेफरी ये बोलते थे कि भाई सन ही सन है। बाइनरी थ्योरीज में ये बोला गया कि भाई सन के साथ साथ एक कंपेनियन भी था, ठीक है, सन जो है वो अकेला नहीं घूम रहा था, सन के साथ एक कंपेनियन भी था, सन के साथ एक साथी भी था। और इस कंपेनियन को इन्होंने बोला ये है सोलर नेबुला, ठीक है, ये जो सोलर नेबुला है वो सन से ही निकला है, ठीक है। ये सोलर नेबुला जो क्या करता था, ये सन के ही तरफ घूमता था, ठीक है, तो सन को ही इसने सराउंड कर रखा था। ये किससे बना हुआ था, कभी कभी पूछ लेते हैं किससे बना था ये सोलर नेबुला जो है, ये सोलर नेबुला जो है वो हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ था, ठीक है। धीरे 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 करके ये सन के साथ तो घूम रहा था, धीरे धीरे कर करके ये कंडेंस होते चले गए प्लैनेट्स के ऊपर, ठीक है। तो ये हो गई हमारी अर्ली थ्योरीज खत्म। नेक्स्ट है हमारी मॉडर्न थ्योरीज। इसमें हमें एक ही चीज पढ़नी है, बिग बैंग थ्योरी, बीबीटी। और ये बिग बैंग थ्योरी को एक्सपेंडिंग यूनिवर्स थ्योरी भी बोलते हैं। जैसा इसका नाम है इसी वजह से इसका नाम पड़ा है कि यूनिवर्स जो है वो हमेशा एक्सपेंड कर रहा है। जैसे कि ये है सिंगुलैरिटी का, का क्या मीनिंग है इसका, कि ये वो एक सिंगल एटम है, सिंगल एटम है कि बिग बैंग हुआ और सब चीज इसी एटम से फूट के बन गई जैसे, ठीक है। ये जो एटम है ये सिंगल एटम से ही पूरा का पूरा ब्रह्मांड बना। ये था हमारा एक्सपेंडिंग यूनिवर्स कि भाई यूनिवर्स जो है वो लगातार एक्सपेंड कर रहा है, ठीक है। जैसे कि पहले इतना था, फिर थोड़ा बड़ा हुआ, फिर बड़ा हुआ, ठीक है, यूनिवर्स एक्सपेंड हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि प्लैनेट्स भी एक्सपेंड हो रहे हैं, ठीक है। गैलेक्सीज हैं ये, ये गैलेक्सीज हैं, और इन गैलेक्सीज का आपस में क्या बढ़ रहा है, डिस्टेंस बढ़ रहा है, ठीक है, डिस्टेंस बढ़ता जा रहा है। तो यूनिवर्स जो है वो ओवरऑल क्या कर रहा है, एक्सपेंड कर रहा है। और ये बिग बैंग थ्योरी कब दी थी एडविन हब्बल ने? तब दी थी जब इंडिया के अंदर खिलाफत मूवमेंट चल रही थी नाइनटीन ट्वेंटीज के अंदर, ठीक है। नाइनटीन ट्वेंटीज के अंदर एडविन हब्बल ने दी थी बिग बैंग थ्योरी। अगर कोई कभी आपसे पूछ ले कि भाई एक्सपेंडिंग यूनिवर्स थ्योरी का सबसे पहला आइडिया किसको आया था, तो वो आया था जॉर्ज लमात्रे को।
ठीक है, अब बिग बैंग थ्योरी में सिर्फ तीन पॉइंट है, वो आपको ध्यान में रखने हैं। सबसे पहली बात तो ये कि जो पूरा यूनिवर्स जो है वो सिंगल एटम से बना है और इस एटम की वॉल्यूम जो है वो बहुत छोटी है, इनफाइनाइटली स्मॉल, बहुत छोटी वॉल्यूम है, लेकिन टेम्परेचर और डेंसिटी इनफाइनाइट था, बहुत ही ज्यादा टेम्परेचर था। फिर क्या हुआ, 13.7 बिलियन ईयर्स अगो ये जो सिंगुलर एटम था ये फट पड़ा, ये फट गया और बिग बैंग उसको हमने बोला, और इसी से ही हमारे सारे प्लैनेट्स जो है वो बनने शुरू हो गए। जैसे ही ये, अ, बिग बैंग जो है वो एक्सपेंड हुआ, एक्सपेंड हुआ और स्लो डाउन हुआ, उसके तीन मिनट बाद, ठीक है, तीन मिनट बाद जो पहला एटम जो है वो बना। तीन, कभी पूछ ले कि भाई बिग बैंग के ती-, कितने मिनट्स बाद पहला एटम बना, तो तीन मिनट के बाद जो है वो फर्स्ट एटम बना, after three minutes of big bang. Then big bang के तीन लाख साल बाद, बिग बैंग के तीन लाख साल बाद जो टेम्परेचर है वो कूल डाउन होने लगा और 4500 केल्विन पे आया, जिसकी मदद से पहला एटॉमिक मैटर बन गया। और इससे क्या हुआ, यूनिवर्स जो है वो ट्रांसपेरेंट होने लगा, क्योंकि पहले क्या थे, कार्बन डाइऑक्साइड के क्लाउड्स थे, कुछ दिखता नहीं था। अब टेम्परेचर जैसे ही कम हुआ वैसे यूनिवर्स जो है वो ट्रांसपेरेंट हो गया। अब ये सब हो गया, इसके बाद क्या हुआ भाई, हमारा सोलर सिस्टम कब बना, जो हमारे स्टार्स हैं, ठीक है, सबसे पहले तो स्टार्स कब बने, सबसे पहले स्टार्स बने हमारे फाइव से सिक्स बिलियन ईयर्स अगो, ठीक है, हंड्रेड बिलियन स्टार्स बन चुके हैं, ठीक है, हंड्रेड बिलियन स्टार्स हैं अभी, हंड्रेड बिलियन स्टार्स। और हमारी गैलेक्सी बनी, गैलेक्सी, हमारी गैलेक्सी का नाम क्या है, आकाशगंगा या फिर मिल्की वे गैलेक्सी। ऐसे ही फिर हमारा बना सोलर सिस्टम, ठीक है, हमारा सोलर सिस्टम कब बना, फाइव से five point six billion years ago. Solar system के बाद प्लैनेट्स बने, प्लैनेट्स कब बने, four point six billion years ago. So अगर आपसे क्वेश्चन कैसा भी करके पूछ ले, ये पूछ ले कि भाई अर्थ कब बनी, तो four point six billion years ago, Uranus कब बना, जुपिटर कब बना, कोई भी प्लैनेट कब बना, four point six billion years ago. Then हमने अपनी सहूलियत के लिए प्लैनेट्स को दो टाइप में बांट रखा है, एक हो गया हमारे टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स, दूसरे हो गए हमारे जोवियन प्लैनेट। अब जो टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स थे वो हमारे सन के पास पैदा हुए, पास बने, उनके पास गर्म गैसेस थी, ठीक है, मतलब वो गर्म हुआ करते थे, गर्म थे तो इसका मतलब जो गैसेस वहां पे थी वो कंडेंस नहीं हो पाई, है ना, क्योंकि चीजें कंडेंस कब होती हैं? जब टेम्परेचर कम होता है। अगर टेम्परेचर ज्यादा होगा तो तो इवेपोरेशन होगा, कंडेंसेशन तो होगा नहीं, तो कंडेंस हो नहीं पाए, वो सॉलिड पार्टिकल्स बन नहीं पाए। अब दूसरी चीज क्या हुई टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स में, एक तो गैसेस जो है वो कंडेंस नहीं हो पाई, दूसरी सन के पास होने के कारण उनका एटमॉस्फेयर वार्म रहा। वार्म रहने के कारण क्या हुआ भाई, अर्थ के पास टेम्परेचर जो है वो ह्यूमन या फिर लाइफ को सपोर्ट देने वाला हो गया। देन सोलर विंड्स जो है वो पास वाले प्लैनेट्स ने बहुत ज्यादा फेस करी। जो सोलर विंड्स होती है, जो सन से निकलती हुई विंड्स होती हैं, ऑब्वियसली जो प्लैनेट्स पास में होंगे उनको सोलर विंड्स ज्यादा मिलेंगी। तो सोलर विंड्स जो है वो टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स के पास ज्यादा थी। सो इसकी वजह से क्या हुआ, जो सारा डस्ट था, डस्ट थे हम, अ, जो ये टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स के पास, वो सोलर विंड्स के कारण उड़ गया। लेकिन जोवियन प्लैनेट्स में ऐसा हुआ नहीं। और जोवियन प्लैनेट जो है वो बड़े होते हैं और टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स छोटे होते हैं। ये सारी चीजें थी जोवियन प्लैनेट्स और टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स के बारे में, ठीक है। तो यही सब था कि भाई ये सन के पास थे, सन के पास होने के कारण ज्यादा वार्म थे, तो कंडेंसेशन हो नहीं पाया गैसेस का। सोलर विंड्स जो है वो ज्यादा इंटेंस थी यहाँ पर, और इस वजह से ये सारे के सारे स्मॉल भी हैं। जोवियन प्लैनेट्स जो होते हैं वो लाइटर भी होते हैं, ठीक है। टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स जो होते हैं होते हैं वो डेंसर होते हैं। जोवियन प्लैनेट्स होते हैं भाई जुपिटर लाइक प्लैनेट। तो टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स कौन कौन से हैं और जोवियन प्लैनेट्स कौन कौन से हैं ये भी देख लो। जुपिटर के बाद वाले सारे प्लैनेट्स जो है वो जोवियन है। कौन कौन सा हो गया? जुपिटर हो गया, सैटर्न हो गया, यूरेनस हो गया और नेपच्यून हो गया। और टेरेस्ट्रियल प्लैनेट्स कौन से हो गए? मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स, ठीक है। तो ये चार प्लैनेट हो गए भाई इसके, टेरेस्ट्रियल प्लैनेट के ये चार प्लैनेट हो गए और ये चार प्लैनेट हो गए भाई जोवियन के। अब एक चीज और आ जाती है भाई यहाँ पर, एस्ट्रॉइड बेल्ट। एस्ट्रॉइड बेल्ट जो है, ये जो लास्ट वाले हैं, ये मार्स और जुपिटर, मार्स और जुपिटर के बीच में बहुत सारे एस्ट्रॉइड जो है वो घूम रहे हैं, ठीक है, और उनको बोलते हैं एस्ट्रॉइड बेल्ट। तो क्वेश्चन कैसे आता है कि एस्ट्रॉइड बेल्ट जो है वो किन किन प्लैनेट्स के बीच में है, तो मार्स के बीच में और जुपिटर के बीच में। आपको टेरेस्ट्रियल प्लैनेट, जोवियन प्लैनेट्स पता चल गए, इसी से ही आपको पता चल जाएगा कि इन दोनों के बीच में है एस्ट्रॉइड बेल्ट। छोटी छोटी चीजें हम यहाँ पर प्लैनेट्स के बारे में देख लेते हैं एक एक करके, छोटे छोटे फैक्ट्स कर लेते हैं सोलर सिस्टम के बारे में, ठीक है। छोटे छोटे फैक्ट्स जैसे कि जो 99.9, 99.9 या 99.8% जो पूरे सोलर सिस्टम का मास है, क्या आपको पता है वो कौन ऑक्यूपाई करता है? वो सन ऑक्यूपाई करता है, ठीक है। हमारे पास इतने सारे प्लैनेट्स हैं, आठ प्लैनेट्स हैं, फिर एस्ट्रॉइड्स हैं, फिर मीटियोर्स हैं, मीटोराइट्स हैं, इतना सब कुछ है, लेकिन 99.8% जो मास है वो तो सन का ही है।
परसेंटेज में तो हमने देख ही लिया, अगर आपसे पूछ लेगा भाई सन का भार बता ही दो कितना है, तो बता देना 1.9 point nine into ten to the power thirty kilograms, जो कि अर्थ के मास से तीन लाख तैतीस हजार गुना ज्यादा है। इनमें से स्मॉलेस्ट जो है, स्मॉलेस्ट मरकरी है, लार्जेस्ट जुपिटर है, ब्राइटेस्ट वीनस है। कौन सा है? नेपच्यून। और मरकरी जो है वो नियरेस्ट भी है। सबसे ज्यादा मास किसका है? सबसे ज्यादा मास है भाई जुपिटर का। और लाइटेस्ट कौन सा है? फिर से हमारा मरकरी जो है वो लाइटेस्ट है। अब ग्रेविटेशनल फोर्स किसका ज्यादा होगा? सबसे ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें तो हमने फिजिक्स में भी किया है, उसका फॉर्मूला क्या होता है? G M one M two over R square, G M one M two over R square. तो जिसका मास सबसे ज्यादा होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स सबसे ज्यादा उसी का ही होगा। सबसे ज्यादा मास किसका है? जुपिटर का है। तो सबसे ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स किसका होगा? जुपिटर का। सबसे जल्दी एक रेवोल्यूशन, मतलब सन का चक्कर कौन काटता है सबसे जल्दी? तो वो मरकरी काटता है। कितने दिन में काट लेता है? 88 डेज के अंदर। अब क्योंकि वीनस जो है वो ब्राइटेस्ट प्लेनेट है, तो वो आसमान में चमकता है, दिन रात चमकता है, इसलिए उसको इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार भी बोलते हैं। सारे के सारे जो प्लैनेट्स हैं वो एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं, except Venus and Uranus. Venus और यूरेनस जो है वो क्लॉकवाइज घूमते हैं, ठीक है। एंटी क्लॉक क्लॉकवाइज क्या मतलब है कि ये वेस्ट से ईस्ट की तरफ जाते हैं। क्लॉकवाइज का क्या मतलब है कि वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाते हैं। कभी अगर पूछ ले कि रेड प्लेनेट कौन है, रेड प्लेनेट है हमारा मार्स। कभी कभी पूछ लेते हैं कि गलीलियन मून्स कहाँ दिखते हैं। गलीलियन मून्स दिखते हैं जुपिटर में, और ये चार मून होते हैं जो कि जुपिटर के आगे चक्कर काटते हैं। और इन चारों का नाम क्या है? आयो, यूरोपा, गैनीमीड और कैलिस्टो, ठीक है। सो आयो, यूरोपा, गैनीमीड और कैलिस्टो, ये चार मून्स हैं गलीलियन मून्स, जो कि किस पे पाए जाते हैं, किसके चारों तरफ घूमते हैं? जुपिटर के। देन एट्थ पॉइंट, सैटर्न को बोलते हैं ग्लोब ऑफ गैसेस और गैलेक्सी लाइक प्लैनेट, ठीक है। और सैटर्न के सैटर्न के आसपास क्या है? रिंग्स हैं, ठीक है, जिसको ये यूनिक बनाती है, ठीक है। सैटर्न के पास क्या है? ऐसी यूनिक यूनिक रिंग्स हैं। देन यूरेनस को डिस्कवर किसने किया? सर विलियम हर्शल ने। नेपच्यून को डिस्कवर किया जोहान जी गैले ने, और प्लूटो को डिस्कवर किया क्लाइड टॉम्बो ने। तो ये इतना इतना बहुत है कि आपको इनके डिस्कवरर्स के नाम पता है, ठीक है। तो ये सब हो गया हमारा सोलर सिस्टम के बारे में। अभी स्टार्ट करते हैं हमारा next topic, rotation and revolution. Rotation और रेवोल्यूशन क्या होता है भाई? कि जैसे जो अर्थ है अपनी ही एक्सिस पे स्पिन कर रही है, अर्थ जो है and half degree angle पे टिल्टेड है। अभी इमेजिनरी एक्सिस पे जो टिल्टेड है 23 एंड हाफ डिग्री पे जो ये टिल्टेड है, ये रिवॉल्व भी रिवॉल्व कर रही है अराउंड द सन, ठीक है। तो ये रिवॉल्व भी कर रही है सन के अराउंड, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, रेवोल्यूशन। सो ये दो मोशन है अर्थ के मेन, रोटेशन और रेवोल्यूशन, ठीक है। तो ऐसे ये 365 डेज के अंदर जो अर्थ है पूरे सन के चारों तरफ चक्कर काट रही है। अब जो रोटेशन और रेवोल्यूशन के मेजर फंडे हैं वो देख लेते हैं कि भाई अपनी एक्सिस पे तो ये घूम रही है, लेकिन किस दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज वेस्ट से ईस्ट। और रोटेशन की वजह से क्या होता है, पहले हम रोटेशन देख रहे हैं, ठीक है। रोटेशन की वजह से होता है हमारा डे और नाइट, ठीक है। दिन और रात क्यों हो रहे हैं, क्योंकि पूरा एक दिन में एक रोटेशन हो रहा है, ठीक है। एक दिन में एक रोटेशन हो रहा है तो मतलब एक दिन एक रात हो रही है एक पूरे 24 घंटे के अंदर। अब ये घूम तो रही है अलग अलग स्पीड से, तो मैक्सिमम स्पीड कहाँ पे है, इक्वेटर पे है, और मिनिमम स्पीड जो है वो पोल्स पे है। रोटेशन की वजह से ओशन करंट्स की डायरेक्शन चेंज होती है, विंड्स की डायरेक्शन चेंज होती है। देन आ गया रेवोल्यूशन। रेवोल्यूशन की बात करें तो इस इनकी वजह से होते हैं सीजन्स, ठीक है। सीजन्स चेंज होते हैं रेवोल्यूशन की वजह से, क्योंकि सन के आगे पीछे चक्कर काट रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक हेमिस्फीयर दिख रहा है तो यहाँ पे दूसरा हेमिस्फीयर दिख रहा है, जिसकी वजह से सीजन्स बनते हैं, विंटर सीजन, रेनी सीजन, इसकी वजह से, रेवोल्यूशन की वजह से। एक रेवोल्यूशन कितने कितने में हो जाता है, 365 एंड हाफ डेज, ठीक है। इस ये जो हाफ डेज है, हाफ डेज कह रहा हूँ, वन बाई फोर डेज, ठीक है। 365 दिन और 6 घंटे, और ये 6 घंटे 4 साल में कितने हो जाते हैं, सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर। चार साल में ये 24 घंटे हो जाएंगे, तो मतलब एक एक्स्ट्रा दिन बनेगा हर 4 साल में, जिसको हम बोलते हैं लीप ईयर। अगर आपको कभी पूछ लिया कि रेवोल्यूशन की स्पीड कितनी है, अर्थ की रेवोल्यूशन की स्पीड है भाई 30 किलोमीटर पर सेकेंड। एक सेकंड के अंदर 30 किलोमीटर रेवोल्यूशन ले लेती है, ठीक है। 30 किलोमीटर जो है वो कवर कर लेती है अर्थ। तो बहुत ही ज्यादा तेज चल रही है, फिर भी हम अपने आप को स्टेबल रख पा रहे हैं, ठीक है। तो अर्थ चक्कर काटते हुए भी हमें स्टेबल रख पा रही है, ये देख लो, ठीक है। नेक्स्ट लाते हैं यहाँ पे अर्थ को और देखते हैं भाई कि सीजन कैसे बन रहे हैं। ये पूरा समझने से पहले आप ये देखो, यहाँ पर, यहाँ पर देखो, देखो ये मान लो ये इक्वेटर की लाइन है, ये है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की लाइन, और ये नीचे नीचे जो है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न की लाइन है। सो क्योंकि हमारा जो अर्थ है वो टिल्टेड है, टिल्टेड है, इस वजह से क्या होता है, जब अर्थ जो वो ऐसे घूम रही होती है चारों तरफ सन के, तो सन जो है वो अपनी अपरेंट पोजीशन जो है वो ऊपर नीचे करता है, ठीक है। तो समर, समर्स के टाइम पे क्या होता है, समर सॉल्स्टिस के टाइम पे क्या होता है कि सन जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर आता हुआ दिखता है, और विंटर, विंटर सॉल्स्टिस में सन जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर आता हुआ दिखता है, ठीक है। यही होता है हमारे ट्रॉपिक ऑफ, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न की इंपॉर्टेंस की सन जो है वो यहाँ पर आता हुआ दिखता है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में कब आएगा? समर सॉल्स्टिस में, कौन सी डेट को? इक्कीस से बाईस, बीस से इक्कीस जून। सॉल्स्टिस का मतलब ही होता है टू टेक टर्न, टर्न लेना, ठीक है। यहाँ से इस दिन के बाद से जो सन है वो वापस नीचे जाने का स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। इक्कीस जून पे उसकी जो पोजीशन होती है वो सबसे नॉर्थवर्ड होती है, और उसके बाद वापस वो नीचे जाना शुरू कर देता है, सन जो है नीचे जाना शुरू कर देता है। और कहाँ तक पहुंचता है ये? ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तक कब पहुंचता है? बीस से इक्कीस दिसंबर को, और तब होता है हमारा विंटर सॉल्स्टिस, तब होता है विंटर सॉल्स्टिस। यही सब कुछ इस पे लिखा हुआ है, ऐसे ही ये जा रहा है, ठीक है, ऐसे ही एक्सप्लेन्ड है। क्योंकि यहाँ पर ये समर सॉल्स्टिस के अंदर क्या हो रहा है कि जो सन है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर है, तो इसका मतलब यहाँ पर दिन बड़ा होगा। तो फिर जो सदर्न हेमिस्फेयर है, सदर्न नॉर्थ, क्योंकि अर्थ को हम दो हेमिस्फेयर में डिवाइड कर सकते हैं, ऊपर वाले को बोलेंगे नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और नीचे वाले बोलेंगे सदर्न हेमिस्फेयर। क्योंकि सन जो है वो ऊपर इधर की तरफ चमक रहा है, तो यहाँ पर जो है दिन बड़ा होगा और सदर्न हेमिस्फेयर में रात बड़ी होगी, ठीक है। और जब सन जो है वो इक्कीस बाईस दिसंबर को नीचे चला जाएगा, ठीक है, इक्कीस बाईस दिसंबर को जब वो नीचे चला जाएगा तो यहाँ पर दिन बड़ा हो जाएगा और इक्कीस बाईस यहाँ पर दिन छोटा हो जाएगा और रात बड़ी हो जाएगी। तो इन नीचे वाले को बोलेंगे हम विंटर सॉल्स्टिस, ऊपर वाले को बोलेंगे हम समर सॉल्स्टिस। देन सॉल्स्टिस के बाद ये दो चीजें आ गई हमारी इक्विनॉक्स, एक सितंबर इक्विनॉक्स, एक मार्च का इक्विनॉक्स। इक्विनॉक्स का मतलब क्या है? इक्वल डे और इक्वल नाइट, बारह घंटे का दिन और बारह घंटे की नाइट। कब होती है भाई? सितंबर तेईस में और मार्च इक्कीस में। अब आपको हमेशा हर साल का ये किस दिन पड़ रहा है, विंटर सॉल्स्टिस कब पड़ रहा है, समर सॉल्स्टिस कब पड़ रहा है, ये पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये बीस को ही पड़ सकता है, इक्कीस को पड़ सकता है, बाईस को पड़ सकता है, तेईस को ही पड़ सकता है, ठीक है। मेजरली ये इक्कीस को पड़ता है, इसलिए हम इक्कीस ले लेते हैं। मेजरली यहाँ पे इक्कीस जून को पड़ता है, हम इसलिए इक्कीस ले लेते हैं। लेकिन आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ लेता है, जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर क्वेश्चन आया भी था कि भाई, ये कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया था कि समर सॉल्स्टिस कब पड़ा था, और ऑप्शन में वही है बीस जून, इक्कीस जून, बाईस जून, तेईस जून, और उस, उस टाइम पे शायद तेईस जून को पड़ा था, ठीक है। तो आपको इस साल का भी पता होना चाहिए कि भाई समर सॉल्स्टिस जो है वो इस साल कब पड़ा था, या फिर विंटर सॉल्स्टिस कब पड़ेगा, या फिर इक्विनॉक्स इस साल कब पड़ेगा और मार्च इक्विनॉक्स कब पड़ेगा।
यहाँ पे हम अभी बस कॉन्सेप्ट्स डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। ये सारे के सारे जो फैक्ट्स हैं ये आप एक बार नेट पे सर्च करोगे बहुत आसानी से मिल जाएगा कि इस बार इन चारों की डेट्स क्या क्या पड़ रही है, ठीक है। देन आगे हमारा ये एपहीलियन का कंसेप्ट और पेरीहीलियन का कंसेप्ट। हीलियन आता है भाई वर्ड से हीलियोस, हीलियोस मतलब सन, और एप मतलब होता है दूर, पेरी मतलब पेरीफेरी, पेरीफेरी मतलब पास। इसका मतलब क्या है, सन सबसे ज्यादा कब पास है, थर्ड ऑफ जनवरी को। सन सबसे ज्यादा कब दूर है, चार ऑफ जुलाई को। सबसे ज्यादा दूर एपहीलियन, सबसे ज्यादा पास पेरीहीलियन, ठीक है। जैसे कि ये है, क्योंकि सन जो है वो इलिप्टिकल, सॉरी अर्थ जो है वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम रही है, इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूम रही है, तो सबसे ज्यादा डिस्टेंस कब होता है, चार जुलाई को। कितना होता है, 152 मिलियन किलोमीटर। सबसे ज्यादा पास कब होता है, जनवरी ट्वेंटी, जनवरी थ्री को। कितना होता है, 147 मिलियन किलोमीटर। नेक्स्ट हमारा कॉन्सेप्ट आ गया भाई लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का, ठीक है। अब यहाँ पर आपकी इमेजिनेशन काम आएगी भाई। लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड क्या होता है, मैं आपको कोशिश करूंगा कि आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आए कि जैसे आप, आप को ध्यान होगी अपनी लेदर वाली बॉल, ठीक है, लेदर वाली बॉल को समझो अर्थ। अब लेदर वाली बॉल तो स्फेयर है, लेकिन हमने सर्कल बनाया है, ठीक है। अब स्फेयर का जो सेंटर होता है, स्फेयर का सेंटर लेदर वाली बॉल का बीचों बीच जो आपको अंदर होगा, लेदर की बॉल के अंदर होगा ना वो, सो और लेदर की बॉल के जो आउटर सरफेस है उसके ऊपर दो पॉइंट बना लो, ठीक है। इमेजिन करो कि उसके उस लेदर वाली बॉल के ऊपर दो पॉइंट है, ठीक है। ये हमारी लेदर वाली बॉल है, लेदर के बीचों बीच, बीचों बीच मतलब अंदर की साइड, अंदर की साइड, अंदर की साइड से बाहर जो सरफेस है उसमें दो पॉइंट है, ठीक है। अब इस सेंटर, इन दोनों के बीच का जो एंगल है, ठीक है, इस सेंटर से इस वाले पॉइंट का और इस सेंटर से इस वाले पॉइंट का, इन दोनों पॉइंट के बीच का जो एंगल है उसको लैटिट्यूड बोलते हैं, ठीक है। सो ये बहुत आसानी से मैंने आपको बताया कि क्या है लैटिट्यूड, एंगुलर डिस्टेंस है अर्थ के सेंटर से दो पॉइंट्स के बीच का। लैटिट्यूड्स जो होते हैं हमेशा पैरेलल होते हैं एक दूसरे के, तो इनको पैरेलल्स भी बोलते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है कि जो डिस्टेंस है दो पैरेलल्स के बीच का वो हमेशा इक्वल होता है। और तीसरा पॉइंट क्या है कि एक डिग्री लैटिट्यूड जो है वो 111 किलोमीटर के इक्वल होता है अप्रोक्सीमेटली। मतलब क्या है, जैसे कि अगर आप जीरो डिग्री लैटिट्यूड के बाद वन डिग्री लैटिट्यूड पे अगर आपको जाना है तो इसका मतलब 111 किलोमीटर आपको ट्रैवल करना पड़ेगा अप्रोक्सीमेटली। कि भाई 23 डिग्री नॉर्थ से आपको 24 डिग्री नॉर्थ पे जाना है तो इसका मतलब 111 डिग्री, 111 किलोमीटर आपको ट्रैवल करना है। कभी क्वेश्चन आ जाए कि भाई एक आदमी है जो कि 30 डिग्री नॉर्थ से चालीस डिग्री नॉर्थ पे चला गया, तो बता दो उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया। तो कितना किया भाई, दस डिग्री है और एक डिग्री कितना, एक सौ ग्यारह किलोमीटर, तो one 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 zero kilometres उसने ट्रेवल कर लिया। देन फोर्थ पॉइंट आ गया हमारा कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में सदर्न हेमिस्फेयर में 89 पैरेलल्स हैं, 89 पैरेलल्स हैं, और एक हो गया हमारा इक्वेटर, तो टोटल कितनी पैरेलल्स हो गई, 180 हो गई। ठीक है, तो टोटल 180 पैरेलल्स हैं, सॉरी 89 89 प्लस 1 179 हुआ ना, 179 पैरेलल्स है। ठीक है, 179 पैरेलल्स है टोटल। यही कंफ्यूजन होती है। ठीक है, आपसे पूछ लेंगे कितनी पैरेलल्स हैं, चार ऑप्शन दे देंगे, 180, 181, 178, 179। कंफ्यूजन किसमें होगी, जिसको नहीं आता होगा इन दोनों के अंदर। 179 तो सिर्फ उनको पता होगा जिनको ये एग्जैक्टली पता है। 179 तो आप सोच भी नहीं, सोच भी नहीं पाओगे कि 179 है, या तो 180 लगा के आओगे, 178 लगा के आओगे, लेकिन है कितनी, 179। देन हमारा लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड देखो भाई, लॉन्गिट्यूड का क्या मतलब है कि इक्वेटर से कोई पॉइंट कितना दूर है, ठीक है, इसका कितना एंगल है, या फिर इसका कितना एंगल है, या फिर इसका कितना एंगल है, या फिर इसका कितना एंगल है। तो लॉन्गिट्यूड क्या है, ये ऊपर से नीचे जाती हुई लाइंस, ऊपर से नीचे जाती हुई लाइंस क्या है, लॉन्गिट्यूड है। हमें ये क्या बता रही है कि भाई इक्वेटर से कितना एंगल है तेरा, इक्वेटर से तो कितना एंगल बना रहा है, इक्वेटर से तो कितना एंगल बना रहा है, इक्वेटर से ये वाली लाइन कितना एंगल बनाएगी, जीरो डिग्री बनाएगी, ये क्या बनाएगी, ये बनाएगी, ये बनाएगी, ठीक है। सो इक्वेटर से कितना एंगल बना रहा है ये ऊपर और नीचे, वो होते हैं हमारे लॉन्गिट्यूड्स। लॉन्गिट्यूड्स क्या होंगे, हमारी ऊपर से नीचे तक जाएंगे ग्लोब में, इसका मतलब ये पैरेलल तो होंगी नहीं, तो इनका डिस्टेंस क्या होगा, कम होता जाएगा। सबसे ज्यादा डिस्टेंस इसका इक्वेटर पे होगा और यहाँ पे तो जीरो डिस्टेंस हो जाएगा, क्योंकि सारी की सारी जो लॉन्गिट्यूड्स हैं वो 90 डिग्री पे नॉर्थ पे और 90 डिग्री साउथ पे आके मिल जाएंगी, ये कन्वर्ज कर जाएंगी, क्योंकि ये सारी आके यहाँ पे मिल रही है। ठीक है, तो इनका डिस्टेंस क्या होगा, ये ऊपर जाते जाते कम होती जाएंगी। तो जैसे ये जो है आ, हमारा लैटिट्यूड नॉर्थ और साउथ में डिवाइडेड है, तो भाई जो ये हमारा लॉन्गिट्यूड है ये हमें क्या बताएगा, ईस्ट या वेस्ट बताएगा। तो ईस्ट और वेस्ट के लिए हमें कोई पॉइंट चाहिए होगा, क्योंकि यहाँ पे तो हमने जीरो डिग्री ले लिया, ठीक है, यहाँ पे तो हमने बीचों बीच जीरो डिग्री ले लिया, लेकिन यहाँ पर ईस्ट और वेस्ट बताने के लिए, ईस्ट और वेस्ट बताने के लिए हमें एक और लाइन चाहिए। ठीक है, तो ये जीरो डिग्री को क्या बोलते हैं हम, प्राइम मेरिडियन। इस जीरो डिग्री को क्या बोलेंगे, प्राइम मेरिडियन, जो कि ये है हमारा। इस प्राइम मेरिडियन को बोला क्या है, ग्रीनविच मेरिडियन। प्राइम मेरिडियन को क्या बोलते हैं, ग्रीनविच मेरिडियन। ठीक है, ये ऐसे गुजरती है। सो प्राइम मेरिडियन जो है वो किन किन कंट्रीज से गुजरती है ये भी आपको पता होना चाहिए कि प्राइम मेरिडियन किन किन कंट्री से गुजरती है। सो लॉन्गिट्यूड हमें क्या बताएगा, ईस्ट वेस्ट, लैटिट्यूड बताएगा हमें नॉर्थ साउथ, और हमें एक पॉइंट के लिए सिर्फ ये दो ही डायरेक्शन चाहिए कि कितना नॉर्थ या साउथ में या कितना ईस्ट या वेस्ट में, दोनों चीजें हमें बता देंगी एक्चुअल कोऑर्डिनेट्स किसी भी प्लेस के। जैसे हमारे पास 179 लैटिट्यूड्स थे, तो लॉन्गिट्यूड्स कितने हैं भाई, 24। ठीक है, 24 लॉन्गिट्यूड्स हैं। 24 लॉन्गिट्यूड्स हैं, क्यों? क्योंकि अर्थ जो रोटेट कर रही है वो 24 घंटे में कर रही है, है ना, 24 घंटे में कर रही है। 24 घंटे में कितना रोटेट कर रही है, 360 डिग्री कर रही है। तो एक घंटे में कितना रोटेट कर रही है भाई, एक घंटे में वो कितना कर रही है, 15 डिग्री रोटेट कर रही है। सो एक डिग्री कितने में होगी, है ना, एक आवर में 15 हो रहा है, तो मतलब एक डिग्री कितने मिनट में हो रही है, 4 मिनट में, है ना। यहाँ पे कर सकते हैं ना, सिक्सटीन, सिक्सटी मिनट में 15 डिग्री, तो एक मिनट में कितना हुआ, सॉरी एक डिग्री कितना, कितना हुआ, sixty divide, sixty divide by fifteen, तो 4 मिनट, है ना। तो एक डिग्री कितने में हुआ, 4 मिनट के अंदर। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो डिस्टेंस है दो लॉन्गिट्यूड का वो तो भाई कम होता जा रहा है, तो क्वेश्चन बन सकता है ना कि सबसे ज्यादा डिस्टेंस कितना ज्यादा है इनमें। सबसे ज्यादा डिस्टेंस है 111.33 किलोमीटर्स। सो मैक्सिमम डिस्टेंस कहाँ पे है, इक्वेटर पे, और कितना है, 111.33 किलोमीटर्स। तो ये 111 वाली आपको दोनों में आपको याद रखना है कि भाई एक, एक लैटिट्यूड्स आपने ट्रेवर्स किया है तो मतलब 111 किलोमीटर आप चले हो, और दो लैटिट्यूड्स के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस कितना है, one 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 point three three kilometres, और मिनिमम तो जीरो ही है। और अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं कि ये प्राइम मेरिडियन जो है वो कौन-कौन सी कंट्री से गुजर रहा है, तो ये देख लो, अगर आपको देखना है तो यहाँ पे आ गया हमारा यूनाइटेड किंगडम, फिर आ गया पेरिस, स्पेन, यहाँ पे लिख ही देते हैं, ठीक है, ठीक है। सो यूके, पेरिस और स्पेन, ये तो हो गया भाई यूरोप के अंदर। Then Algeria, Mali, Ghana, Togo, Burkina Faso, ये अफ्रीका में, ठीक है। और एंटार्क्टिका से होके भी गुजरती है ये एंटार्क्टिका। क्या ये प्राइम मेरिडियन से होने वाली गुजरने वाली कंट्रीज, ठीक है, ये यहाँ से जा रही है, है ना। ये यहाँ पे आ गया, ये इधर यूनाइटेड किंगडम आ गया, फिर यहाँ पे पेरिस आ गया, ये स्पेन आ गया, फिर Algeria, Mali, Ghana, Burkina Faso, फिर लास्ट में आ गया यहाँ पे एंटार्क्टिका।
ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये टॉपिक होता है खत्म। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हम interior of the earth. Earth के अंदर क्या क्या है, कौन कौन सी लेयर्स हैं, ये स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो ये कि भाई अर्थ के अंदर जाना तो इम्पॉसिबल है, ठीक है, अर्थ के अंदर जाना बिल्कुल भी इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। आप इतना समझो कि अर्थ के अंदर मतलब मिडल के अंदर उतना ही टेम्परेचर है जितना सन के पास है, ठीक है। सन का टेम्परेचर और हमारे इंटीरियर बिल्कुल अंदर वाले सतह का जो टेम्परेचर है अर्थ की, वो और सन के सरफेस का टेम्परेचर ऑलमोस्ट इक्वल है। सो अंदर आप जा ही नहीं सकते हैं। सो हमने कैसे जाना कि भाई अंदर कौन-कौन सी लेयर्स हैं। हम देखेंगे यहाँ पर कि अर्थ के पास, अर्थ के अंदर, अर्थ के इंटीरियर में ना तीन लेयर होती हैं। एक होती है हमारी क्रस्ट, फिर होती है हमारी मेंटल, फिर होती है हमारी कोर। इसके अंदर भी सब सेक्शंस हैं। सो हमने कैसे कैसे देखा ये। अब ऑब्वियसली डायरेक्टली तो आप अंदर जा नहीं सकते, तो इसका मतलब इनडायरेक्टली हम जाओगे, ठीक है। और वो जो इनडायरेक्टली और डायरेक्टली आप जा रहे हो, ठीक है, डायरेक्ट दो सोर्सेज से हमें ये पता चल रहा है कि अर्थ के अंदर क्या है। एक तो हमारे डायरेक्ट सोर्सेज हैं, एक हमारे इनडायरेक्ट सोर्सेज हैं। डायरेक्ट सोर्सेज मतलब हम डायरेक्टली अर्थ के अंदर छेद करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, ड्रिलिंग कर रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं। लेकिन अर्थ का जो रेडियस है, अर्थ का रेडियस कितना है भाई? 6370 किलोमीटर्स। अर्थ का रेडियस इतना ज़्यादा है, लेकिन हमने आज तक डीपेस्ट माइनिंग जो करी है, डीपेस्ट माइन जो हमने करी है वो सिर्फ और सिर्फ 4 किलोमीटर तक की है। अभी देखो डीपेस्ट माइन जो है सिर्फ 4 किलोमीटर तक हम डीपेस्ट माइन कर, कर पाए हैं आज तक। आज की डेट में अर्थ को सिर्फ हम 4 किलोमीटर तक ही आप जा सकते हैं, ठीक है। और ये डीपेस्ट माइन का अगर कभी नाम पूछ ले तो क्या है? पॉनिंग गोल्ड माइन। कहाँ पे है ये? साउथ अफ्रीका के अंदर है, ठीक है। पॉनिंग गोल्ड माइन जो कि साउथ अफ्रीका में है, डीपेस्ट माइन है जो हम 4 किलोमीटर तक हम देख पाए हैं। अब ड्रिलिंग, ठीक है, ड्रिलिंग क्या है कि भाई डीप ओशंस के आपने, आपने ड्रिल करना शुरू किया, ठीक है, ड्रिल छेद करने शुरू किए, बड़े बड़े बहुत गहरे गहरे छेद करने शुरू किए डीप ओशन के अंदर। और हमने अर्थ के अंदर मतलब डीप होल करके क्या जाना चाह रहे थे कि अर्थ के इंटीरियर में क्या क्या है, ठीक है। तो आज तक इंसान जो है वो कितना डीप होल कर पाया है ओशन के अंदर या फिर किसी भी अर्थ क्रस्ट के अंदर, अर्थ क्रस्ट के अंदर हम डीपेस्ट जा पाए हैं 12.6 किलोमीटर्स। डीपेस्ट हम 12.6 किलोमीटर्स जा पाए हैं। कौन गया था यहाँ पे? रशियंस ने। रशियंस ने एक होल किया था, कहाँ पर? Kola super deep bore hole. Kola super deep bore hole, ये डीपेस्ट होल है 12.6 किलोमीटर का। तो मतलब हम डीपेस्ट कहाँ तक गए हैं भाई? सिर्फ 12, ऑलमोस्ट 13 मान लो, चलो 12.5 किलोमीटर तक हम गए हैं। सो ये जो इसका मतलब क्या है, हम तो 0.5% ही जा पाए हैं, ठीक है, 1% भी पूरा नहीं हुआ, या 0.05 ही मान लो, क्योंकि 1% का क्या मतलब होगा 63 किलोमीटर्स, तो हम तो 0.05% ही जा पाए हैं। तो इसका मतलब हमें और बाकी के बाकी के लेयर्स के बारे में कैसे पता चला भाई? इनडायरेक्ट सोर्सेज से। सो डायरेक्ट सोर्सेज कौन से हो गए हमारे? Deep ocean drilling, deep earth mining और वॉल्केनिक इरप्शंस। वॉल्केनिक इरप्शन से हमें बहुत कुछ पता चलता है, क्योंकि वॉल्केनोज जो हैं, वॉल्केनोज जो हैं वो, अ, जो लावा होता है, ठीक है, लावा जो है वो अर्थ की क्रस्ट से, एस्थेनोस्फेयर से आता है। मैं आपको ये सारी चीजें अभी आगे बताऊंगा एस्थेनोस्फेयर क्या होता है, ठीक है। तो वहां से, अ, अर्थ के अंदर का मटेरियल, गरम गरम जो मटेरियल होता है वो बाहर अर्थ के सरफेस पे डालता है। फिर जो जो अ, अ, अर्थ के अंदर से बाहर आया है, साइंटिस्ट ने उनको रिसर्च करी है और उसके बाद पता लगाया है कि अर्थ के अंदर क्या क्या है। इनडायरेक्ट सोर्सेज क्या क्या है भाई? टेम्परेचर हो गया कि भाई टेम्परेचर से हम नापते हैं कि अंदर क्या क्या है, प्रेशर कितना होता है, डेंसिटी डिफरेंसेस कैसे आ रहे हैं, अर्थक्वेक जो आते हैं उनसे हमें पता चलता है, और बाहर से मीटियोर्स आते हैं, ठीक है, उल्का पिंड आके गिरती हैं, मीटियोर्स जब आके गिरते हैं अर्थ में तो भी हमें पता चलता है कि अर्थ के अंदर जो है क्या है। साइंटिस्ट इन सब चीज़ों को स्टडी करके बताते हैं कि भाई क्या क्या इंटीरियर ऑफ द अर्थ में क्या क्या है, ठीक है। तो क्वेश्चन कैसे आता है कि भाई इनडायरेक्ट सोर्सेज कौन कौन से हैं, ठीक है। इनडायरेक्ट सोर्सेज का क्वेश्चन आ जाएगा कि भाई हमें अर्थ को जानना था और इन इनमें से बता दो इनडायरेक्ट सोर्स कौन सा है। बहुत आसान क्वेश्चन दे देंगे कि ocean drilling, deep ocean, deep earth mining, volcanic eruption, और चौथा ऑप्शन दे देंगे ये अर्थक्वेक। तो आपको पता हो जाएगा कि भाई इनडायरेक्ट सोर्सेज कौन से हैं। अर्थक्वेक है जिसको हम डायरेक्टली देख नहीं पाते, ठीक है, या फिर डायरेक्टली आप उसको छू नहीं सकते हैं, वो हमारे इनडायरेक्ट सोर्सेज हैं। नेक्स्ट आ गया भाई कि अर्थ जो है हमारे तीन मेजर पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक हो गया हमारा क्रस्ट, एक हो गया मेंटल और दूसरा तीसरा हो गया कोर। सो जो फर्स्ट लेयर है, फर्स्ट लेयर हमारी है क्रस्ट। देखो ये फर्स्ट लेयर हमारी क्रस्ट है और सबसे थिनेस्ट है, ठीक है, थिनेस्ट है। इसकी जो थिकनेस है वो जैसे जी, जीरो से हंड्रेड किलोमीटर्स, मैक्सिमम हंड्रेड किलोमीटर्स तक की है। या फिर ऑप्शन में आएगा एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है, एट टू फोर्टी किलोमीटर्स, ठीक है, एट टू फोर्टी किलोमीटर्स की ये, अ, हमारी लेयर होती है, first layer the crust. Crust के बाद क्या है भाई, ये मेंटल स्टार्ट हो जाती है, ये हमारी मेंटल है, ठीक है। अब क्रस्ट के बाद मेंटल स्टार्ट हो जाती है, तो इसका मतलब क्रस्ट और मेंटल को एक चीज डिवाइड कर रही है और उसको बोलते हैं मोहो डिसकंटिन्यूटी, ठीक है। तो मोहो डिसकंटिन्यूटी क्या कर रही है, अर्थ क्रस्ट को अर्थ की मेंटल से डिवाइड कर रही है, ठीक है, बांट रही है। मोहो डिसकंटिन्यूटी याद रखना है भाई ये, क्योंकि ये पूछा जाता है। मोहो डिसकंटिन्यूटी जो है वो किसको सेपरेट करती है, क्या आएंगे ऑप्शंस, अर्थ एंड मेंटल, वो क्रस्ट एंड मेंटल, मेंटल और outer core, outer core inner core, mantle को और इनर कोर को। तो ऐसे चार ऑप्शन बना देंगे, आपको लगाना है। जो मोहो, मोहो डिसकंटिन्यूटी है क्रस्ट को और मेंटल को सेपरेट करती है। अब जो अर्थ की लेयर है उसको भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं भाई।
ऊपर वाली लेयर को, ये पूरी क्रस्ट है, ये पूरी क्रस्ट हो गई। ऊपर वाली लेयर होती है लाइट मिनरल्स से, और नीचे वाली लेयर होती है जिसको हम लोअर क्रस्ट बोलते हैं, उसमें होते हैं भाई भारी मिनरल्स, ठीक है। ये जो लाइट मिनरल्स होते हैं ये होते हैं भाई सिलिका और एल्यूमिनियम, तो इसको बोल देते हैं सीएल। और हैवियर वाले होते हैं भाई सिलिका और मैग्नीशियम, तो इसको बोलते हैं भाई सीमा। और सीआल और सीमा दोनों मिलके क्या बनाती हैं, क्रस्ट बनाती हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पे और बन जाता है कि भाई क्रस्ट तो भाई जैसे कि अर्थ में एक तो ये हो गया हमारा ओशन वाली क्रस्ट और ये हो गया हमारी कॉन्टिनेंट की क्रस्ट, तो दो क्रस्ट और हो गई। हाँ, ऐसी बात सकते हैं कि ओशन वाली को ओशनिक क्रस्ट बोल देते हैं और कॉन्टिनेंट्स में जो है उसको कॉन्टिनेंटल क्रस्ट बोल देते हैं। सो ओशनिक क्रस्ट जो है वो इसके अंदर रिच होती है, सीमा के अंदर, ठीक है। ये ओशनिक क्रस्ट जो है वो सीमा के अंदर रिच होती है और ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट जो है वो सियाल के अंदर सिलिकॉन और एल्यूमिनियम में रिच होती है। तो इसका मतलब मैंने इसको कैसे याद किया था, बहुत बार कंफ्यूजन हो जाती थी। सो ओशन की भी सीमा होती है, ठीक है, ओशन की भी सीमा होती है। इसका मतलब बोलते हैं ना कि समुद्र की कोई सीमा नहीं है, लेकिन असलियत में क्या है, समुद्र की भी सीमा है भाई। तो समुद्र की सीमा मतलब ओशन की सीमा है, तो ओशनिक क्रस्ट में क्या है, सीमा, सिलिका और मैग्नीशियम। नेक्स्ट है भाई मेंटल। मेंटल की थिकनेस क्या है, 2900 किलोमीटर्स की इसकी थिकनेस है मेंटल की। सबसे पहला पॉइंट तो यही है। अब यहाँ पर जो टेम्परेचर है वो गर्म होना शुरू हो जाता है, गर्म होना शुरू हो जाता है। इसका मतलब क्या होगा, जो यहाँ पर मेटल्स हैं, मिनरल्स हैं, वो सेमी सॉलिड फॉर्म में मिलते हैं, ठीक है। इतना भी गर्म नहीं है कि बिल्कुल ही लिक्विड कर दें और इतना भी ठंडा नहीं है कि वो सॉलिड रह जाएं, तो सेमी सॉलिड फॉर्म में रहते हैं यहाँ पे मिनरल्स और मेटल्स। अब ये भी दो टाइप में डिवाइडेड रहती है, ऊपर वाली को बोल देते हैं अपर मेंटल और नीचे वाली को बोल देंगे लोअर मेंटल। और ये जो आपको पार्ट दिख रहा है अपर मेंटल का पार्ट, अपर मेंटल का जो टॉप मोस्ट पार्ट है या फिर मेंटल का जो टॉप मोस्ट पार्ट है उसको बोलते हैं हम एस्थेनोस्फेयर। ये क्या है, ये मोल्टन लावा है, यहाँ पे मोल्टन चीजें हैं, सारे की सारी मोल्टन स्टेट के अंदर है। और यहीं से ही वॉल्केनोज जो है वो अपना लावा लेते हैं एस्थेनोस्फेयर से। यहाँ से ही ये जो गरम-गरम, अ, मिनरल्स हैं, रॉक्स हैं, सारे जो गरम गरम मिनरल्स हैं वो इस एस्थेनोस्फेयर से ही लावा के थ्रू बाहर आ जाते हैं, बाहर निकलते हैं, ठीक है। इसी वजह से, और जैसे मैंने आपको बताया कि वॉल्केनोज जो है वो ये सारा का सारा पार्टिकल्स यहाँ से लेके डिपॉजिट करती है, ठीक है। या तो ये ओशियनिक क्रस्ट के अंदर डिपॉजिट करेगी या कॉन्टिनेंटल क्रस्ट में, अ, डिपॉजिट करेगी। सो ज्यादातर जो एस्थेनोस्फेयर है वो ओशियनिक, ओशन के अंदर बहुत बड़े-बड़े लावा निकलते हैं ओशंस के अंदर, ठीक है। तो ओशंस के अंदर ज्यादा वॉल्केनोज हैं, जिसको हम सरकम पैसिफिक बेल्ट के नाम से भी जानते हैं, ये भी हम आगे करेंगे, ठीक है।
देन जैसे क्रस्ट और मेंटल को, क्रस्ट और मेंटल को मोहो डिस्कंटिन्यूटी, डिसकंटिन्यूटी जो है वो सेपरेट कर रही थी, वैसे ही यहाँ पर गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी जो है मेंटल और कोर को सेपरेट करेगी। ठीक है, गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी किसको सेपरेट करेगी? मेंटल को और कोर को। नेक्स्ट हमारा बिल्कुल अंदर वाला पार्ट आ गया जो कि दो पार्ट में डिवाइडेड है, आउटर कोर और इनर कोर। तो बिल्कुल अंदर वाला क्या है? कोर है, आउटर कोर और इनर कोर। इसकी थिकनेस क्या है? 3500 किलोमीटर्स। अब आउटर पार्ट जो है इसका, आउटर कोर जो है, आउटर कोर जो है वो तो है भाई लिक्विड में, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। लेकिन भाई इनर कोर जो है वो तो है सॉलिड या फिर क्रिस्टलाइन फॉर्म में है। अब भाई आप ये बोलोगे, आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि भाई टेम्परेचर तो लगातार अंदर बढ़ रहा है, लगातार टेम्परेचर अंदर बढ़ रहा है, तो फिर ये तो लिक्विड है, तो भाई फिर ये सॉलिड क्यों है, ये भी लिक्विड ही होनी चाहिए थी। तो इसका जवाब ये है कि टेम्परेचर तो बढ़ रहा है, लेकिन जब अंदर आप इतनी अंदर चले जाते हैं तो यहाँ पर प्रेशर जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, प्रेशर बहुत ज़्यादा हो, हो जाता है, और टेम्परेचर का जो इफेक्ट है वो प्रेशर जो है वो नेग्लेक्ट कर देता है, जिसकी वजह से बिल्कुल अंदर वाला जो कोर है, बिल्कुल अंदर वाला पार्ट जो है वो सॉलिड फॉर्म में है। ठीक है, बिल्कुल अंदर वाला पार्ट जो है सॉलिड फॉर्म में, क्योंकि प्रेशर बहुत ज़्यादा है और वो टेम्परेचर के इफेक्ट को नेग्लेक्ट कर देता है। ठीक है, अब ये वाली जो लेयर है इसको नीफे लेयर भी बोलते हैं। ठीक है, आउटर लेयर को क्या बोलते हैं, ये कोर को क्या बोलते हैं हम, नीफे लेयर। नीफे लेयर मतलब क्योंकि यहाँ पे निकल और फेरस मतलब आयरन यहाँ पे पाया जाता है, निकल और आयरन यहाँ पे बहुत ज्यादा पाया जाता है, जिसकी वजह से कोर को क्या बोलते हैं, नीफे लेयर। ठीक है, देन जैसे हम कॉन्टिन्यूटी पढ़ रहे थे, सो अगर हम और डिटेल के अंदर जाएं, सो ये कॉन्टिन्यूटी रहती है। डिसकॉन्टिन्यूटी का क्या मतलब है कि भाई जहां से आपकी लेयर चेंज हो रही है, ठीक है, दो लेयर के बीच वाला जो सेपरेशन है, ठीक है, उसको बोलते हैं डिसकंटिन्यूटी। सो मैंने इसको ऐसे याद किया था, सी मिस्टर गुटनबर्ग लेट गए। ठीक है, सी मतलब देखो मिस्टर गुटनबर्ग लेट गए, सी मिस्टर गुटनबर्ग लेट गए। सो कौन सी से आगे कॉनराड, कॉनराड जो है वो अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट को सेपरेट करती है। मोहो डिसकंटिन्यूटी क्रस्ट और मेंटल को सेपरेट करती है। आर से आ गया रेप्टी डिसकंटिन्यूटी, वो अपर मेंटल और लोअर मेंटल को सेपरेट करती है। देन गुटनबर्ग कोर और मेंटल को सेपरेट करेगी, और लीमन डिसकंटिन्यूटी आउटर कोर और इनर कोर को डिवाइड करेगी। ठीक है, देन अब कुछ कुछ थ्योरीज हम करते हैं कि भाई।
साइंटिस्ट जो है वो अर्थ के स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश उन्होंने बहुत बार करी, ठीक है। सो एक उन्होंने दी कि continental drift, drift theory. Continental drift theory में क्या बोला गया कि भाई कॉन्टिनेंट्स जो थे बहुत सालों पहले एक ही लैंड मास का हिस्सा थे भाई, एक ही लैंड मास का हिस्सा थे, सारे कॉन्टिनेंट्स एक ही जगह पे इकट्ठा होके रहते थे अब आस पास पास। ये जो एक साथ सारे कॉन्टिनेंट्स हैं इसको बोलते थे पेनजिया। पेन का मतलब ऑल, जिया मतलब अर्थ, पूरा का पूरा जो, अ, अर्थ मतलब कह रहा हूँ लैंड, सारा का सारा जो लैंड है वो एक साथ, अर्थ जो है जो सॉलिड पार्ट है वो सारा का सारा एक साथ था, और ओशनिक पार्ट जो था वो एक साथ था, जिसको सॉलिड पार्ट को बोलते थे पेंजिया और जो ओशन वाले पार्ट को बोलते थे पेन, पेनथलसला, पेन थलासा, ठीक है, पेन थलासा बोलते थे पूरे के पूरे वाटर बॉडी को। लैंड मास को बोलते थे पेंजिया, ठीक है। देन क्या, क्या आगे क्या हुआ, ये जो कॉन्टिनेंट्स हैं ये दो भागों में बंटने शुरू हो गए भाई, ठीक है। तो ये ऊपर वाला हो गया हमारा लॉरेशिया, नीचे वाला हो गया गोंडवाना। और ये जो ओशन था इनके बीच में, इनको बोलते थे टेथिस ओशन, ठीक है। ये क्या था, एक ही ओशन था यहाँ पे, टेथिस ओशन, टेथिस ओशन। अब क्या हुआ, ये जो लॉरेशिया और ये गोंडवाना जो है वो आपस में ये दूर होते चले गए, दूर होते चले गए, टूटते चले गए एक दूसरे से, कि भाई यहाँ से साउथ अमेरिका टूट गया, अफ्रीका टूट गया, और फिर बहुत करोड़ों साल के बाद क्या हुआ, ये स्ट्रक्चर जो हम आज देख रहे हैं ऐसा बन गया, ठीक है। तो ये कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट थ्योरी जो है वो दी किसने थी जी? वो दी थी भाई एल्फ्रेड वेगनर ने। कब दी थी? 1915 के अंदर। क्वेश्चन यहाँ पे आपको यही आएगा, सुपर कॉन्टिनेंट का नाम बता दो पेंजिया, सुपर ओशन का नाम बता दो पेनथलासा। किसने दिया था? एल्फ्रेड वेगनर ने। कब दिया था? 1915 के अंदर, ठीक है। अगर और ज्यादा एडवांस क्वेश्चन पूछ लें तो ये बोल देंगे कि भाई गोंडवाना के अंदर कौन कौन से आते थे, तो सादन वाले सारे के सारे गोंडवाना में लिख पता, पता कर लेना, और जो नॉर्थ वाले हैं वो लॉरेशिया वाले हो गए, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका, यूरेशिया को छोड़ के बाकी South America, Africa, India, Antarctica, Australia, ये गोंडवाना के पार्ट थे, ठीक है। नेक्स्ट हमारी जो थ्योरी है बढ़िया वाली, ये दी थी भाई हैरी हेस ने, ठीक है। हैरी हेस ने दिया था कि भाई सी फ्लोर जो है वो स्प्रेड कर रहा है, सी फ्लोर, सी का जो फ्लोर है वो स्प्रेड कर रहा है, ये उसने बताया। क्या बताया कि भाई मैंने आपको बताया था ना कि एस्थेनोस्फेयर से जो वॉल्केनोज हैं वो इरप्ट होते हैं, इरप्ट होते हैं तो इसका मतलब क्या करेंगे वो यहाँ पर अपनी इस सतह पर बहुत सारा जो अंदर वाला मटेरियल है वो यहाँ पे डिपॉजिट करते रहेंगे, ठीक है, डिपॉजिट करते रहेंगे, डिपॉजिट करते रहेंगे, यहाँ पे डिपॉजिट डिपॉजिट हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे ये सब डिपॉजिट हो जा रहा है पानी के अंदर ही, ठीक है, पानी के अंदर ही क्या हो रहा है, डिपॉजिट हो रहा है। अब क्या होगा, ये डिपॉजिट हो रहा है तो इसका मतलब ये, ये जो डिपॉजिट हुआ वाला जो स्ट्रक्चर है, ये वाला जो मटेरियल है, ये इस जो पुराना वाला मटेरियल है इसको धक्का देगा आगे, इसको आगे धक्का देगा, ये इसको आगे धक्का देगा, ये इसको आगे धक्का देगा। अब ये आगे धक्का देखते देते क्या होगा, दूसरी लेयर के अंदर ये सबमर्ज होते चले जाएंगे। ये सबमर्ज होता चला गया और जैसे ही ये नीचे जाएगा तो मैंने आपको बताया था टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, टेम्परेचर बढ़ता गया तो ये जो लेयर है वो क्या होगी, टूटने लग जाएगी और मोल्टन स्टेट में आ जाएगी, वापस एस्थेनोस्फेयर बन जाएगी। तो क्या हो रहा है, एस्थेनोस्फेयर से ऊपर बन रहा है और ये सर्कल ऑफ लाइफ कंप्लीट हो रहा है कि भाई जो सामान इसने वाप-, बाहर भेजा था वही सामान बढ़ बढ़ के वापस इसके एस्थेनोस्फेयर में आ रहा है, ठीक है। तो ये पूरा सर्कल यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, सी फ्लोर जो है वो बढ़ रहा है, स्प्रेड हो रहा है, यहाँ की तरफ स्प्रेड हो रहा है, ठीक है। तो ये थ्योरी थी भाई हैरी हेस की कि भाई सी फ्लोर जो है वो स्प्रेड हो रहा है। सो, एक चीज यहाँ पे और यहाँ पे आपने नोटिस करी होगी कि भाई यहाँ से नया सामान आ रहा है, तो इसका मतलब ये ओशनिक क्रस्ट क्या हो रही है, ये रिन्यू हो जा रही है कुछ कुछ सालों में। और ये जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है ये तो रिन्यू हो नहीं रही, तो इसका मतलब क्या है, ये जो है ये ओल्ड वाली क्रस्ट होती है, कॉन्टिनेंटल वाली क्रस्ट ओल्ड होती है, ओशनिक क्रस्ट जो है वो क्योंकि रिन्यू होती रहती है तो ये नई हो जाती रहती है, ठीक है। तो इसकी एज जो है वो ओशनिक क्रस्ट की एज से कम है, ये यंग वाली क्रस्ट होती है ओशनिक क्रस्ट। इसका ईयर भी देख लेते हैं कि ईयर कब है, ये 1960 में दी थी भाई हैरी हेस ने। देन इसका भी एक्सप्लेनेशन बहुत बढ़िया नहीं था। आज जो हम मानते हैं वो मानते हैं प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी को। हम समझते हैं कि एस्थेनोस्फेयर के ऊपर बड़ी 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 जो है वो टेक्टोनिक प्लेट्स घूम रही हैं, ठीक है। टेक्टोनिक प्लेट्स जो हैं वो कॉन्टिनेंट का भी पार्ट होती हैं और वो ओशन के ऊपर भी होती है। मतलब क्या है, एक ये प्लेट मान लो, जैसे हम प्लेट में खाना लेके आते हैं, खाने में आपके पास रोटी भी होती है, चावल भी होती है, सब्जी भी होती है, ठीक है। तो मान लो कि जो आपकी दाल है वो आपका ओशन है, रोटी जो है वो आपका कॉन्टिनेंट है, लेकिन प्लेट तो एक ही है, ठीक है। आप जहां जा रहे हो, जहां पे भी बैठ के खा रहे हो, प्लेट में खा रहे हो, ठीक है। तो प्लेट हिल रही है, ठीक है, प्लेट हिल रही है तो इसका मतलब आपकी कोई कभी-कभी रोटी भी हिलेगी, सब्जी भी झलक सकती है, है ना। तो ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी बोलती है कि भाई प्लेट जो हैं वो एस्थेनोस्फेयर के ऊपर मूव करती हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे एस्थेनोस्फेयर पीछे पढ़ा ही है, ठीक है। ये एस्थेनोस्फेयर है जहां से सारा का सारा मोल्टन मटेरियल आता था। तो ये जो प्लेट है ये एस्थेनोस्फेयर क्योंकि लिक्विड है तो इसकी वजह से ये प्लेट जो है वो मूव करती है, फ्लो करती हैं इसके ऊपर। और इन प्लेट का जो साइज है या फिर शेप है वो इर्रेगुलर है और सबका सेम साइज है नहीं।
सो यहाँ पर दो टाइप की प्लेट्स इसने बताई, एक हो गई हमारी कॉन्टिनेंटल प्लेट, एक हो गई हमारी ओशनिक प्लेट। ठीक है, दो टाइप की प्लेट हो गई, कॉन्टिनेंटल प्लेट और ओशनिक प्लेट। लेकिन मैंने आपको तो ये बताया था कि इस प्लेट के ऊपर कॉन्टिनेंट भी हैं और ओशन भी हैं। सो यहाँ पे हम कैसे डिफाइन करेंगे कि अगर इस प्लेट में कॉन्टिनेंट की परसेंटेज ज़्यादा है तो वो कॉन्टिनेंटल प्लेट हो गई, और अगर ओशन की परसेंटेज ज़्यादा है तो वो ओशनिक प्लेट हो गई। तो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी जो है वो सात मेजर प्लेट में डिवाइड करती है। ये सात मेजर प्लेट में डिवाइड करती है। पहली हमारी ये हो गई यूरेशियन प्लेट, पहली हमारी यूरेशियन प्लेट, दूसरी हमारी ये एंटार्क्टिका वाली प्लेट, देन आ गई हमारी नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, देन आ गई हमारी South American plate, Pacific plate, African plate और इंडियन प्लेट। ये हमारी सात मेजर प्लेट है। बाकी की जो आपको दिख रही हैं वो हमारी माइनर प्लेट है। ठीक है, जैसे कि ये माइनर प्लेट कौन सी है, ये Nazca plate, Cocos plate, Caribbean plate, Arabian plate, Philippine plate, Australian plate, ये सारी कौन सी हमारी माइनर प्लेट्स हैं। जैसे कि ये पैसिफिक प्लेट, इसका नाम क्यों पड़ा, क्योंकि ये ज्यादातर क्या है, इसमें पैसिफिक ओशन है। ठीक है, यहाँ पे छोटे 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 आइलैंड्स भी हैं पैसिफिक प्लेट्स में। ठीक है, लेकिन यहाँ पे पैसिफिक प्लेट नाम क्यों पड़ा, क्योंकि ज्यादातर क्या है, पैसिफिक प्लेट है। यूरेशियन प्लेट में आप अगर देखो तो पूरा का पूरा यूरे, यूरेशिया भी है, और यहाँ पे आर्कटिक ओशन आता है वो भी है। नॉर्थ अमेरिका के अंदर भी आर्कटिक ओशन आ रहा है, लेकिन ज्यादातर नॉर्थ अमेरिका आ रहा है, इस वजह से इसका नॉर्थ अमेरिकन प्लेट नाम रख दिया। क्वेश्चन आपको कैसे आएंगे, मेजर प्लेट और माइनर प्लेट में आ जाएगा कि भाई इनमें से कौन सी मेजर प्लेट है, इनमें से कौन सी माइनर प्लेट है। और डिफिकल्ट करने की कोशिश करेगा तो बता देगा कि भाई कोकोस प्लेट जो है वो किस किस को अलग कर रही है, कि भाई सेंट्रल अमेरिका और पैसिफिक प्लेट को अलग कर रही है कोकोस प्लेट। नास्का प्लेट है यहाँ पर, नास्का प्लेट क्या कर रही है कि साउथ अमेरिकन प्लेट और पैसिफिक प्लेट को अलग कर रही है। देन अरेबियन प्लेट जो है ये, ठीक है, अरेबियन प्लेट क्या कर रही है, सऊदी अरेबियन लैंडमास को कवर कर रही है ज्यादा से ज्यादा। फिलीपीन प्लेट जो है वो एशियाटिक और पैसिफिक प्लेट को अलग कर रही है। फिलीपीन प्लेट जो है वो एशियाटिक प्लेट और ये पैसिफिक प्लेट और ये वाली प्लेट को अलग अलग कर रही है। ठीक है, तो यहाँ पे ये सारा इसका ब्यौरा दिया हुआ है। फिर आगे हमारा प्लेट मार्जिन्स कि भाई प्लेट जो है वो तीन टाइप की हैं, एक हमारी डाइवर्जेंट प्लेट है, एक कन्वर्जेंट प्लेट है, एक है पैरेलल प्लेट। क्या मतलब है भाई, अगर प्लेट जो है वो एक दूसरे से दूर जा रही है, दूर जा रही है, जैसे कि मैंने आपको अभी इसके अंदर बताया था कि ओशंस के नीचे क्या है, एस्थेनोस्फीयर में है, लावा आ रहा है और फिर प्लेट जो है वो इधर जा रही है, इधर जा रही है, एक दूसरे से दूर जा रही है, तो वो गई हमारी डाइवर्जेंट प्लेट। इससे क्या हो रहा है, नया क्रस्ट बन रही है, इसका मतलब ये कंस्ट्रक्टिव प्लेट है, ये कंस्ट्रक्ट कर रही है। देन कन्वर्जेंट प्लेट आ गई भाई। कन्वर्जेंट प्लेट क्या है कि एक प्लेट जो है वो दूसरी प्लेट के नीचे दब रही है। कौन सी प्लेट दबेगी और कौन सी प्लेट उठेगी, जो डेंसर होगी वो दब जाएगी, जो हल्की होगी वो डेंसर प्लेट जो है वो नीचे चली जाएगी और लाइटर प्लेट ऊपर रह जाएगी, क्योंकि वो डेंसर है तो वो नीचे चली जाएगी, लाइटर प्लेट ऊपर रह जाएगी कन्वर्जेंट में। तो ये क्या हो रहा है, डिस्ट्रक्शन हो रहा है, यहाँ पर कुछ बन नहीं रहा, टूट रहा है, तो ये डिस्ट्रक्टिव प्लेट मार्जिन हो गई। तीसरा होगा पैरेलल कि भाई तुम भी खुश हो मैं भी खुश हूँ, एक दूसरे के साथ गले मिलके निकल जाते हैं, ना आपको तोड़ेंगे ना आपको जोड़ेंगे, ऐसे ही आपको निकल जाएंगे। तो ये हो गई हमारी पैरेलल प्लेट बाउंड्री। देन ये जो कन्वर्जेंट हो, कन्वर्जेंस हो रही है, कन्वर्जेंस हो रही है, तो इसका मतलब यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी प्लेट्स का कन्वर्जेंस हो रहा है। सो धरती हिलेगी, धरती हिलेगी तो क्या होगा, अर्थक्वेक। अर्थक्वेक क्या होता है भाई, सडन शेकिंग ऑफ अर्थ, एकदम से पृथ्वी का या फिर मैं बोलूं किसी बड़े लैंड मास का हिलना, उसको अर्थक्वेक बोलते हैं। अर्थक्वेक है क्या वैसे? रिलीज ऑफ एनर्जी है, ठीक है, रिलीज ऑफ एनर्जी है। क्या होता है कि बहुत बहुत सालों के बाद क्या होता है कि भाई ये जो वोल्केनो फट रहे हैं, ठीक है, वोल्केनो फट रहे हैं इसके अंदर, बड़े बड़े ओशंस के अंदर, यहाँ पर अगर हम देखें तो ओशंस के अंदर वोल्केनो फट रहे हैं। थोड़ी सी प्लेट को इसने हल्का किया, इधर किया, इधर किया, इधर किया और पुश किया, तो एक बार क्या होगा, ये प्लेट बोलेगी भाई बहुत ज्यादा हो गया, मैं तो बहुत ज्यादा हिल जाऊंगी। जैसे ही वो बहुत ज्यादा हिलेगी, नीचे गई वो, वैसे ही एनर्जी जो है वो रिलीज हो जाएगी। एनर्जी रिलीज होगी तो भाई बहुत बड़ा लैंड मास हिलेगा, बहुत बड़ा लैंड मास हिलेगा तो क्या आएगा, भूकंप आ जाएगा। तो जहां से भूकंप आता है उसको बोलते हैं, उसका प्लेस ऑफ ओरिजिन, उसका नाम क्या है, हाइपोसेंटर या फोकस, ठीक है। तो जहां से भूकंप आ रहा है उसको बोलते हैं फोकस। और फोकस के 90 डिग्री अगर हम डाल दें और जो पॉइंट 90 डिग्री पे होता हुआ हमें अर्थ की सरफेस पे मिलेगा उसको बोलते हैं हम एपिसेंटर। या फिर एपिसेंटर को दूसरी तरह डिफाइन क्या कर सकते हैं, जहां पे अर्थक्वेक सबसे पहले फील होता है, अर्थ की क्रस्ट पे अर्थक्वेक जहां पे सबसे पहले फील होगा वो हमारा एपिसेंटर है। अर्थक्वेक की एनर्जी जो रिलीज हो रही है उसको हम कैसे मेजर करते हैं, रिक्टर स्केल से, ठीक है। मैग्नीट्यूड ऑफ एनर्जी कैसे, किस इंस्ट्रूमेंट से मेजर होती है, रिक्टर स्केल से। उसकी रेंज क्या है, 0 से 9 तक। और अर्थ की, अर्थक्वेक की इंटेंसिटी को मेजर किससे करते हैं, सीस्मोग्राफ से, क्योंकि ये सीस्मोग्राफ क्या करता है, हमारी सीस्मिक एनर्जी को मेजर करता है। सीस्मिक एनर्जी मतलब अर्थ के अंदर वाली एनर्जी कितनी बाहर आ रही है, वो मेजर कर रहा है सीस्मोग्राफ अर्थक्वेक के इंटेंसिटी। अगर हम अर्थक्वेक को और डीप में पढ़ें भाई तो फिर अर्थक्वेक जो है वो तीन वेव्स में डिवाइड रहती है। एक होती है हमारी पी वेव्स, एक होती है हमारी एस वेव्स, एक होती है हमारी एल वेव्स, ठीक है। ये तीन वेव्स होती हैं। पी वेव्स होती है हमारी प्राइमरी, सी एस से होता है हमारा सेकेंडरी वेव्स, और एल होती है हमारी सरफेस वेव। और ये जो प्राइमरी और सेकेंडरी वेव्स है ना, इन दोनों को जोड़ के हम बोल देते हैं बॉडी वेव्स।
और पी वेव प्राइमरी वेव्स क्यों हैं? क्योंकि ये अर्थ पे सब, अर्थ सरफेस पे सबसे पहले आती हैं, ठीक है, सबसे पहले आती हैं, इनकी, अ, जो स्पीड है वो सबसे ज़्यादा है। और ये जो पी वेव्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये सॉलिड लिक्विड गैस तीनों में ट्रेवल करती हैं। और ये जो सेकेंडरी वेव्स होती हैं एस वेव्स, ये सिर्फ और सिर्फ सॉलिड के अंदर ट्रेवल कर पाती हैं, सॉलिड ओनली, ये सिर्फ सॉलिड्स के अंदर ही ट्रेवल कर पाती हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये मेंटल के थ्रू पास ही नहीं कर पाएंगी, है ना। जैसे कि अगर मैं आपको ये बताऊं, ये अंदर है, ये हमारे एस वेव का डायग्राम है। अगर यहाँ पर अर्थक्वेक आ रहा है तो ये पी वेव्स, पी वेव्स तो आ गई यहाँ पर, यहाँ पे भी दोनों वेव्स आ रही हैं, लेकिन जैसे ही ये एस वेव्स जो है इस कोर पे टकराएंगी, ये तो सॉलिड के थ्रू जा ही नहीं पाएगी। तो जहां पे भी अर्थक्वेक का फोकस है उससे 103 डिग्री के दाएं और बाएं एस वेव्स मिलेंगी ही नहीं। देन जो ये प्राइमरी वेव्स हैं वो सॉलिड लिक्विड गैस तीनों में ट्रेवल कर रही हैं, ठीक है। लेकिन जब ये अलग-अलग मैंने आपको बता दिया कि पहले एस्थेनोस्फीयर आएगा, फिर मैन, फिर, आ, आ, पहले मोल्टन है, फिर सेमी, सेमी मोल्टन है, फिर कोर जो है हमारा क्या है, सॉलिड है। सो यहाँ पर स्पीड तेज हो जाएगी, स्पीड तेज हो जाएगी तो अलग तरीके से बिहेव करेगा। फिर यहाँ पे जब सरफेस चेंज हो रहा है तो फिर से यहाँ पे, अ, स्पीड चेंज हो जाएगी, जिसकी वजह से पी वेव यहाँ पर फील नहीं होती। कहाँ पर, 103 डिग्री से, से 142 डिग्रीज तक, ठीक है। ये एंगल कहाँ से बना रहे हैं, ये सेंटर से बना रहे हैं, इस मतलब फोकस से या फिर हाइपो सेंटर से, फोकस से 103 डिग्री से और 142 डिग्री के बीच में पी वेव्स पाई नहीं जाती हैं। इसी से ही हमें पता चला है कि ये सॉलिड है अंदर का, ठीक है। पी वेव्स और एस वेव्स के ट्रेवल पैटर्न के थ्रू हमें अंदर का पता चला है कि भाई ये कोर जो है वो सॉलिड है, क्योंकि एस वेव्स जो है वो कोर से जा नहीं पाती, तो कोर जो है वो सॉलिड है, एस वेव्स जो है सॉलिड से जा नहीं पाती। और पी वेव्स जो है क्योंकि उनकी स्पीड चेंज हो रही है और ये पी वेव्स का शेडोज होना, मतलब पी वेव्स यहाँ पे, आ, मिल ही नहीं रही है हमको, इस वजह से ये जो एंगल आ रहा है, इस वजह से हमें पता चला कि ये सर्कल है एक, ठीक है। यहाँ पे कोई भी डायरेक्ट पी वेव्स एक्सपीरियंस नहीं हो रही है। देन ये आ गई हमारी सरफेस वेव्स। सरफेस वेव्स भाई सबसे ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं, सबसे ज़्यादा तबाही यही मचाती हैं। अर्थ के सरफेस टू सरफेस ये ट्रेवल करती हैं, ठीक है। तो फिर ये, अ, कभी-कभी क्वेश्चन इससे पूछा जा सकता है कि भाई कि सेकेंडरी वेव्स जो है वो, अ, स्टेटमेंट वाले भी क्वेश्चन आज तक आजकल आ रहे हैं। जो जो मैं आपको बता रहा हूँ उनकी सारी स्टेटमेंट बना के आपको क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए आपको खुद के नोट्स बनाने यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। सो अर्थक्वेक के बाद हम देखते हैं भाई वोल्केनोज कहाँ कहाँ पाए जाते हैं या कहाँ कहाँ आते हैं, क्वेश्चन ये बन जाता है बहुत बार।
ये जो मेजर वोल्केनिक बेल्ट्स हैं हमारी, जैसे कि सबसे बड़ी है भाई सरकम पैसिफिक बेल्ट, जिसको हम रिंग ऑफ फायर बोलते हैं। देखो ये कि रिंग बन रही है, रिंग ऑफ फायर, यहाँ पे सबसे ज़्यादा दुनिया के 85%, 80 से 85% जो वोल्केनिक इरप्शंस होते हैं वो इसी बेल्ट में आते हैं, ठीक है, क्योंकि ये कन्वर्जेंट बाउंड्री है एक, ठीक है, कन्वर्जेंट बाउंड्री के अंदर ये सरकम पैसिफिक बेल्ट आती है। कहाँ से कहाँ तक ये एक्सटेंड करता है, कामचाटका पेनिनसुला, फिर देन कुरली आइलैंड्स, जापान के आई-, जापान में, Philippines, New Guinea, New Zealand, Solomon Islands. Kamchatka peninsula कहाँ है, यहाँ पे है ये, ठीक है, नॉर्थ ये रशिया के अंदर, ईस्टर्न रशिया के अंदर एक कामचाटका पेनिनसुला है। देन यहाँ पे ये Kuril trench, Aleutian trench, middle American trench, Peru, Chile trench, Tonga trench, Bougainville trench, तो यहाँ से होते हुए ये, अ, रिंग ऑफ फायर जाती है, ठीक है। मेजर वोल्केनिक पीक्स हैं यहाँ पर, Mount Krakatoa, Mount Saint Helens, Mount Fuji. Then ये दूसरी इंपॉर्टेंट बेल्ट है हमारी mid continental belt, then mid Atlantic belt. आसानी वाल कौन सी है सबसे पहले देखते हैं, mid Atlantic belt. Atlantic, Atlantic Ocean के बिल्कुल बीचों बीच से गुजर रही है ये, देखो ये अटलांटिक ओशन के बिल्कुल बीचों बीच से गुजर रही है मिड अटलांटिक बेल्ट। जो आइसलैंड है ना, ये आइसलैंड ये बिल्कुल, अ, मिड अटलांटिक बेल्ट के ऊपर है। कैनरी आइलैंड्स, केप वर्दे, ये सारे के सारे कहाँ हैं, मिड अटलांटिक बेल्ट में। देन आ गया हमारा मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट। देखो मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट कहाँ से जा रही है, इधर से, इधर से जा रही है और ये इधर तक आ रही है, ठीक है। यहाँ फिर ये मिल रही है कहाँ पर, रिंग ऑफ फायर के पास जाके मिल रही है, ठीक है। So mid continental belt convergent continental plate margins के अंदर है, एल्पाइन माउंटेन चेन इसके ऊपर है, Mediterranean Sea, Eastern Africa. Major mountains कौन कौन से हैं भाई, Stromboli, Mount Vesuvius, Mount Etna, Mount Kilimanjaro. इन सब की आपको लोकेशंस भी पता होनी चाहिए, ठीक है। जैसे माउंट स्ट्रोम्बोली जो है वो इटली में है, माउंट विजुवियस भी इटली के अंदर है, माउंट एटना भी इटली के अंदर है, और माउंट किलिमंजारो कहाँ है, तंजानिया में, ठीक है। याद रखना, बहुत बार इसको कंफ्यूज कर देते हैं कि किलिमंजारो जो है वो केन्या में है या फिर जापान में है, लेकिन किलिमंजारो जो है वो कहाँ पे, तंजानिया के अंदर, ठीक है, क्योंकि नाम इसका थोड़ा जापानीज लगेगा आपको किलिमंजारो, लेकिन है कहाँ पे, तंजानिया में। सो यहाँ पे हमारा इंटीरियर ऑफ अर्थ होता है खत्म। अब जो जो चीज़ें हमें इस इंटीरियर से मिलती हैं, मिनरल्स एंड रॉक्स, वो हम स्टार्ट करते हैं।
सो सारी जो मिनरल्स हैं, सारे जो रिसोर्सेज हैं, सब चीज़ें जो हैं हमें कहाँ से मिल रही हैं? हमें धरती माता से मिल रही हैं। तो देख लेते हैं भाई किस कंपोजिशन में अर्थ की क्रस्ट में क्या है। 98% जो है अर्थ क्रस्ट जो है वो इन आठ मिनरल से बनी है, इन आठ एलिमेंट से बनी है। सो ऑक्सीजन और सिलिकॉन को अगर हम मिला दें तो two third of the weight जो है, two third of the weight जो है वो ऑक्सीजन और सिलिकॉन का है। ऑक्सीजन कितने परसेंट है? 46.6%। सिलिकॉन जो है वो 27.72% है। एल्यूमिनियम इसके बाद आता है, iron, calcium, sodium, potassium and magnesium. इसको याद करने का तरीका ओ सी एल ई का सोप मांगा, ठीक है, क्या है? ओ सी एल ई का सोप मांगा। ओ सी एल ई एक सोप का नाम है। ओ से ऑक्सीजन, एस आई से सिलिका, ए से एल्यूमिनियम, आई से आयरन, का से कैल्शियम, सो से सोडियम, पी से पोटेशियम, मांगा से मैग्नीशियम। ओ सी एल ई का सोप मांगा, क्योंकि एक बार पूछ लिया था कि third most significant element by weight कौन है, तो वो एल्यूमिनियम है। तो ये थर्ड का पूछ सकते हैं, तो भाई फोर्थ का भी पूछ सकते हैं। देन रॉक जो है वो तीन टाइप के हैं, ठीक है, तीन टाइप के रॉक्स जो हैं वो हमारे अर्थ क्रस्ट के अंदर पाए जाते हैं। क्योंकि जो मिनरल्स होते हैं, मिनरल्स जो हैं वो अकेले अकेले पाए नहीं जाते हैं, क्योंकि रिएक्टिव होते हैं, वो एक दूसरे के साथ पाए जाते हैं। बहुत सारे मिनरल्स एक साथ पाए जाते हैं और उसको बोलते हैं रॉक। रॉक हार्ड भी हो सकती है, सॉफ्ट भी हो सकती है, इनके कलर्स जो हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। बहुत सारे मिनरल्स हमें रॉक से मिलते हैं। रॉक्स तीन टाइप के हैं, इग्नियस रॉक, सेडिमेंट्री रॉक और मेटामॉर्फिक रॉक। एक एक करके हम पढ़ेंगे तीनों रॉक्स के बारे में। सबसे पहले आ गया हमारा इग्नियस रॉक। इग्नियस बनता है वर्ड से, इग्निस वर्ड से, और इग्निस का मतलब होता है फायर। सो ये कौन से रॉक्स हैं जो कि मोल्टन स्टेट्स के अंदर सॉलिडिफाई होते हैं, ठीक है। मोल्टन मिनरल्स जो हैं वो सॉलिडिफाई होते हैं तो इग्नियस रॉक बनते हैं, ठीक है। तो मोल्टन मिनरल्स जब सॉलिडिफाई होंगे तो क्या बनेंगे? Igneous rocks. अब जहां पे ये सॉलिडिफाई हो रहे हैं, जहां पे ये सॉलिडिफाई हो रहे हैं उसके बेसिस पे हम दो टाइप में इसको डिवाइड कर देते हैं कि भाई क्रस्ट के नीचे अगर सॉलिडिफाई हो रहे हैं तो उनको बोलेंगे इंट्रूसिव रॉक्स, और अगर वो अर्थ के सरफेस पे सॉलिडिफाई हो रहे हैं तो उनको बोलेंगे एक्सट्रूसिव रॉक्स, ठीक है। इनके एग्जाम्पल्स करने इंपॉर्टेंट है भाई। इंट्रूसिव रॉक्स के एग्जाम्पल आ गए हमारे पास ग्रेनाइट, लेपोलिथ, बेथोलिथ, सिल्स।
और एक्सट्रूसिव के एग्जांपल क्या आ गए? Basalt, gabbro, granite, lopolith, batholith, sills, ये अर्थ के सरफेस के नीचे सॉलिडिफाई होते हैं। बेसाल्ट और गैब्रो अर्थ के ऊपर सॉलिडिफाई होते हैं। अब क्या है ना, सारे के सारे जो रॉक्स हैं वो, वो इग्नियस रॉक से ही बनते हैं, तो इसको हम प्राइमरी रॉक भी बोल देते हैं। देन आ गया हमारा सेडिमेंट्री रॉक्स। सेडिमेंट्री जो वर्ड है वो आता है सेडिमेंटम से, जिसका लैटिन में म-, वो, अ, मतलब होता है सेटलिंग। सो ये कैसे बनेंगे? जब पुराने पुराने जो रॉक्स हैं उनका जो चूरा है एक दूसरे के ऊपर सेटल हो जाएगा, जम जाएगा, तब ये रॉक्स बनेंगी। तो मतलब क्या है कि ये अवशेषों से बन रही हैं, ठीक है, ये सेडिमेंट से बन रही हैं। छोटे-छोटे सेडिमेंट्स जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर आ रहे हैं और प्रेशर अप्लाई हो रहा है अर्थ क्रस्ट का, तो ये सारे रॉक्स जो हैं वो बन रहे हैं। सो ऑब्वियसली क्या होगा, ये जो सेडिमेंट्स हैं, सेडिमेंट्स जो हैं, छोटे-छोटे अवशेष जो हैं दूसरी रॉक्स के, वो डिफरेंट साइज के होंगे। डिफरेंट साइज के होंगे तो कोई ट्रांसपोर्ट मीडियम चाहिए होगा, वो हवा से, पानी से एक जगह जाके इकट्ठे हो जाएंगे, इकट्ठे होते रहेंगे और इकट्ठे हो गए, फिर प्रेशर से क्या होगा, ये एक रॉक बन जाएगी। सो जो ये पूरा प्रोसेस है जिससे ये जो ये सारे सेगमेंट्स हैं कहीं ना कहीं से उड़ उड़ के, तैर के, कैसे भी आ रहे हैं, और प्रेशर की मदद से, कॉम्पैक्शन की वजह से क्या हो रहा है, ये रॉक्स बन रहे हैं। इस प्रोसेस को क्या बोल रहे हैं, लिथिफिकेशन। सो बहुत आसानी से समझ में आ गया कि बहुत जो फ्रेगमेंट्स हैं उड़ के कैसे भी करके एक जगह पे इकट्ठे हो रहे हैं और वो फ्रेगमेंट जो है प्रेशर के कारण, कॉम्पैक्शन के कारण रॉक्स बना ले, ले रहे हैं। उस प्रोसेस को क्या बोल रहे हैं, लिथिफिकेशन बोल रहे हैं। सो क्वेश्चन अगर आएगा कि लिथिफिकेशन किस रॉक्स का प्रोसेस है या फिर लिथिफिकेशन कौन सी रॉक से एसोसिएटेड है, तो वो आएगा हमारा सेडिमेंट्री रॉक्स। अभी जो सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं वो तीन टाइप से बन सकते हैं। तीन टाइप से इनको प्रेशर मिल सकता है। एक तो मैकेनिकली फॉर्म होंगे, एक ऑर्गेनिकली फॉर्म्ड होंगे और एक केमिकली फॉर्म्ड होंगे। तो एग्जाम्पल इसके याद करने बहुत जरूरी है कि मैकेनिकली फॉर्म्ड का sandstone, conglomerate, limestone, shale, loess. Organically formed geyserite, chalk, limestone, coal. और chemically formed chert, limestone, halite, potash. तो ये जो लाइमस्टोन है, जो लाइमस्टोन है वो केमिकली भी फॉर्म हो सकता है, वो ऑर्गेनिकली भी फॉर्म हो सकता है और मैकेनिकली भी फॉर्म हो सकता है। का अलग क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पर। मेजरली आपको ये याद रखना है कि भाई कौन-कौन से सेडिमेंट्री रॉक्स हैं। तीसरा आ गया भाई मेटामॉर्फिक रॉक्स। मेटामॉर्फिक रॉक्स क्या हैं? ये वो रॉक्स हैं जो कि मॉर्फ हो गए हैं। मॉर्फ मतलब इन्होंने अपनी शेप और फॉर्म जो है वो चेंज कर ली है। तो ये कौन सी रॉक्स से मॉर्फ हुए होंगे? या तो ये मॉर्फ हुए होंगे इग्नियस रॉक्स से, या फिर ये मॉर्फ होंगे सेडिमेंट्री रॉक्स से।
और इनके मॉर्फिक वाले जो प्रोसेस है उसको क्या बोलते हैं, जिस प्रोसेस से ये मॉर्फ होके इग्नियस रॉक या फिर सेडिमेंट्री रॉक मॉर्फ होके मेटामॉर्फिक रॉक बने हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। ठीक है, तो मेटामॉर्फोसिस वो प्रोसेस है जिससे सेडिमेंट्री रॉक्स या फिर इग्नियस रॉक्स जो है मेटामॉर्फिक रॉक्स में तब्दील हो रहे हैं। अब ये जो रॉक्स होते हैं मैंने आपको बताया एक ही डिफरेंट मिनरल से बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि मेटामॉर्फिक रॉक्स जो हैं उनके मिनरल्स अपने आप को अरेंज करते हैं, ठीक है, एक स्पेशल तरीके से अरेंज करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं फोलिएशन या फिर लीनिएशन। ठीक है, सो मिनरल्स की अरेंजमेंट को मेटामॉर्फिक रॉक्स में क्या बोलेंगे, फोलिएशन या फिर लीनिएशन। और अब कभी-कभी क्या होता है, ये जो रॉक्स है मेटामॉर्फिक रॉक्स, जब ये लेयर पे लेयर चढ़ती है तो ऑल्टरनेट डार्क और लाइट शेड बनाती है। ठीक है, ऑल्टरनेट डार्क और लाइट शेड बनाती है, तो ऐसा लगता है कि बैंड्स बन गए हैं, तो इसको बोलते हैं बैंडिंग, कि बैंड्स बन गए हैं। और इन रॉक्स को जो, जो ऐसा फीचर शो करती हैं उनको बोलते हैं बैंडेड रॉक्स। और इनके एग्जाम्पल्स क्या है भाई, मेटामॉर्फिक रॉक्स के एग्जाम्पल्स हैं हमारे। सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है भाई ग्रेनाइट। ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल बढ़िया है हमारा स्लेट, शिस्ट, मार्बल या फिर क्वार्ट्स। ठीक है, क्वार्ट्स बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है और ये बार बार पूछा जाता है। अब अर्थ क्रस्ट के अंदर कुछ ये मेजर मिनरल्स जो है वो पाए जाते हैं। ठीक है, जैसे कि फेल्सपार हो गया, इसमें सबसे ज्यादा क्या है, सिलिकॉन एंड ऑक्सीजन है। इसका मतलब क्या है, 50% से भी ज्यादा, मोर देन 50% जो है अर्थ क्रस्ट किसकी बनी है, फेल्सपार की बनी है। इसी की वजह से अर्थ का कलर क्या हो जाता है, लाइट क्रीम से सैल्मन पिंक। ठीक है, लाइट क्रीम से सैल्मन पिंक इसी वजह से फेल्सपार का कलर है और अर्थ क्रस्ट का कलर है। देन है हमारा क्वार्ट्स। क्वार्ट्स जो है सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है सैंड का या ग्रेनाइट का। इसके अंदर सिलिका होता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि ये रेडियो के अंदर और रेडार के अंदर काम आता है। ठीक है, यही क्वेश्चन यहाँ से मैक्सिमम पूछा जाता है कि कौन सा मिनरल जो है वो रेडियो रेडार बनाने में काम आता है, वो आता है हमारा क्वार्ट्स। अब 10% ऑफ अर्थ क्रस्ट जो है वो पायरोक्सिन से बनी है। कौन कौन से मिनरल इसमें पाए जाते हैं, एक हमारा कैल्शियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, आयरन हो गया और सिलिका हो गया। ये सारे मिनरल्स पायरोक्सिन के अंदर पाए जाते हैं। ये ब्लैक कलर का होता है या ग्रीन कलर का होता है। ठीक है, देन कभी-कभी एम्फीबोले पूछ लेते हैं। ये 7% ऑफ अर्थ क्रस्ट से ब-, अ, 7% ऑफ अर्थ क्रस्ट जो है वो एम्फीबोल से बनी है।
ठीक है, और एक क्वेश्चन इससे यहाँ भी बनता है कि एम्फीबोल का एक और वेरिएंट क्या है? तो एम्फीबोल का एक और वेरिएंट है hornblende. Hornblende. Mica earth crust का फोर परसेंट है। बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स बनाने में ये काम आता है। ठीक है, अगर मैं बात करूं कि इसमें कौन कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं, so potassium, aluminium, magnesium, iron, silica, इसमें बहुत कुछ पाया जाता है। देन आ गया हमारा ओलिवीन। ओलिवीन में सबसे ज्यादा पाया जाता है भाई मैग्नीशियम, आयरन और सिलिका। इंपॉर्टेंट क्यों है ये? क्योंकि ये ज्वेलरी बनाने के अंदर काम आता है। ठीक है, और ओलिवीन की एक खास बात क्या है, इसमें जो मिनरल्स पाए जा रहे हैं जैसे कि मैग्नीशियम, आयरन, सिलिका, और बहुत सारे ओर्स भी पाए जाते हैं जैसे chlorite, calcite, magnetite, haematite, bauxite, barite, ये सारे की सारी चीजें इस ओलिविन में पाई जाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे मेजर रॉक्स मिनरल्स भी हो गए। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा भाई लैंड फॉर्म्स। ठीक है, बहुत ही तगड़ा टॉपिक है लैंड फॉर्म्स। स्टार्ट करते हैं हम लैंड फॉर्म्स को। भाई चार तरह के मेजर लैंड फॉर्म्स जो है वो अर्थ बनाती है। ठीक है, माउंटेन्स बनाती है, हिल्स बनाती है, प्लेट्यूज बनाती है और प्लेन्स बनाती है। सो स्टार्ट करते हैं भाई माउंटेन्स के साथ। माउंटेन्स जो हैं चार टाइप के हो सकते हैं। ठीक है, फोर टाइप्स के हो सकते हैं। पहला हो गया हमारा फोल्ड माउंटेन्स, देन आ गया ब्लॉक माउंटेन्स, देन आ गया वोल्केनिक माउंटेन्स, फिर आ गया हमारा रेसिडुअल माउंटेन्स। एक एक करके हम ये डिस्कस करते हैं। सबसे पहला आ गया हमारा फोल्ड माउंटेन्स। फोल्ड माउंटेन्स कब बनते हैं? जब दो टेक्टोनिक प्लेट जो है वो आपस में आके टकराती हैं और फोल्ड हो जाती है एक। ठीक है, एक ये फोल्ड हो गई और ये क्या बन गया, पहाड़ बन गया। अब ऐसे ही जो फोल्ड माउंटेन्स हैं ये दो टाइप के हैं, एक आगे हमारे यंग फोल्ड माउंटेन्स, एक आगे हमारे old fold mountains. Young fold mountains के एग्जाम्पल आगे हमारे हिमालयाज, एंडीज, रॉकीज, एल्प्स, ये सारे हमारे यंग फोल्ड माउंटेन्स हैं। ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स की बात करें जो कि, और यंग फोल्ड और ओल्ड फोल्ड क्यों कह रहे हैं हम, क्योंकि जियो जियोलॉजी की टाइमलाइन में ये बहुत रिसेंटली बने हैं, बहुत रिसेंटली बने हैं। ये ओल्ड वाले जो है वो बहुत साल पहले बने हैं, इन यंग फोल्ड माउंटेन से ये पहले बन गए थे। एग्जाम्पल क्या है, पेनिस, एपलेशियंस और अरावलीज।
ये हमारे ओल्ड फोल्ड माउंटेन्स है। पेनीज कहाँ पे है? यूरोप के अंदर। एपलेशियन माउंटेन्स कहाँ पे है? यूएसए के अंदर। अरावलीज तो इंडिया में ही है भाई, ये तो हमें सबको पता है, राजस्थान। और हिमालयाज कहाँ है? इंडिया में है, और इंडियन सब कॉन्टिनेंट में है वैसे। Then Andes mountain USA के अंदर, रॉकीज यूएसए के अंदर, और एल्प्स जो है वो यूरोप के अंदर है। देन फोल्ड माउंटेन्स के बाद सेकंड कैटेगरी आ गई ब्लॉक माउंटेन्स। ब्लॉक माउंटेन्स में क्या है कि भाई ये एक ब्लॉक बन गया। क्या हो रहा है, कैसे ब्लॉक बन रहा है? या तो जमीन जो है वो धंस जा रही है या जमीन जो है वो उठ जा रही है। और ये दोनों चीजें चीजें हो कैसे रही हैं? टेक्टोनिक एक्टिविटीज की वजह से, ठीक है। टेक्टोनिक एक्टिविटीज की वजह से ये जो प्लेट्स हैं वो एक दूसरे से दूर जा रही हैं, तो या तो ये लैंड मास जो है वो नीचे धंस जा रहा है, या फिर ये देखो ये जो दो लैंड मास हैं ये इससे मूव अवे कर रहे हैं, तो ये दोनों धंस जा रहे हैं, ठीक है। ये हिस्सा जो है वो, अ, बचा रह गया। ब्लॉक माउंटेन्स के एग्जाम्पल्स बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं ब्लॉक माउंटेन्स के एग्जाम्पल, जैसे कि भाई विंध्या और सतपुरा हो गया इंडिया के अंदर, वॉसजिस माउंटेन हो गए हमारे फ्रांस के अंदर, ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन जो कि सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन कहाँ पे है? हमारे जर्मनी के अंदर। और इन इसी ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन से राइन रिवर भी निकलती है, ठीक है, राइन रिवर। जो ये राइन वैली है ये बहुत ज़्यादा मिनरल रिच वैली है, और इसी के ऊपर, इसी के दम पे वर्ल्ड वॉर टू में लड़ने की हिमाकत करी थी जर्मनी ने और पूरे दुनिया में कोहराम मचा दिया था। तीसरे टाइप की बात करें तो भाई वो आता है हमारे वॉल्केनिक माउंटेन्स, जो हम पहले ही कर चुके हैं, ठीक है, वॉल्केनिक माउंटेन्स हम पहले ही कर चुके हैं। माउंट फूजी जापान वाला, अ, ये वि-, mount Vesuvius, mount Etna Italy में, mount Mayon in mount Mayon in Philippines, mount Cotopaxi कहाँ पे है ये? यूएसए में, एंडीज माउंटेन्स रेंज के अंदर। देन चौथा टाइप आ गया भाई हमारे पास बचे कुचे माउंटेन, जिनको बोलते हैं रेसिडुअल माउंटेन। ये भाई वो माउंटेन है जो कि घिस गए हैं, इरोजन से इनकी हाइट जो है वो कम हो गई है, ये प्लेट्यूज बन गए हैं या फिर ये हाई प्लेन्स हैं, ये बचे कुचे माउंटेन्स हैं, ठीक है। पहले क्या होता है, इतनी बड़ा माउंटेन है ये, हवा ने पानी ने इसको काटना शुरू किया, ठीक है, तो ये जो माउंटेन है ये ऊपर का कट गया, ये ऐसे था, फिर ये ऐसे हुआ, फिर ये ऐसे हुआ, तो अब ये ऐसे हो गया है, ठीक है। तो ये बचा कुचा माउंटेन है जिसको प्लेट्यू भी बोल देंगे। एग्जाम्पल क्या है? Catskill mountains of New York, Sierras of central Spain, highlands of Scotland, Parshvanath जो कि इंडिया में है, Girnar, Deccan plateau, Rajmahal hills. ये क्या है? पहले यहाँ पे बड़े-बड़े माउंटेन्स हुआ करते थे। Over the period of time क्या हुआ, इरोजन की वजह से ये इन्होंने अपनी हाइट छोड़ दी और अब ये रेसिडुअल माउंटेन के टाइप बन गए हैं। देन आ गया भाई प्लेट्यूज के बारे में। प्लेट्यूज क्या होते हैं? जैसे कि ये होता है टेबल टॉप, टेबल इनकी जो शेप है ये प्लेन से थोड़ा ऊंचे होते हैं, ठीक है, और पहाड़ से नीचे होते हैं। पहाड़ का जो टॉप होता है वो कॉनिकल होता है, इनका जो टॉप है वो टेबल जैसा होता है, ठीक है, समतल होता है, लेकिन हाइट पे होते हैं। जैसे कि देखो यहाँ पे जो तिब्बतन प्लेट्यू है उसकी हाइट 5000 मीटर है, ठीक है। बड़े बड़े माउंटेन्स नहीं है, और यूरोप में इतने बड़े माउंटेन्स नहीं है जितनी तिब्बतन प्लेट्यू की हाइट है, ठीक है। मेजर प्लेट्यूज क्या होते हैं ना, दो माउंटेन्स के बीच में ये प्लेट्यूज पाए जाते हैं, ठीक है, दो माउंटेन्स के बीच में प्लेट्यूज पाए जाते हैं, उनको बोलते हैं इंटरमाउंट प्लेट्यूज, ठीक है। तो ये इंटरमाउंट प्लेट्यूज जो है उनके एग्जांपल्स हैं। जैसे टिबेटन प्लेट्यू जो है वो हिमालयन माउंटेन्स और कुल्लून माउंटेन्स के बीच में है। डेक्कन प्लेट्यू सदर्न इंडिया के अंदर, अरेबियन प्लेट्यू अरेबिया में है, ब्राजील का प्लेट्यू, मैक्सिको का प्लेट्यू, कोलंबिया का प्लेट्यू, मडागास्कर का प्लेट्यू, अलास्का का plateau, plateau of Bolivia, Great Basin plateau, ठीक है। ग्रेट बेसिन प्लेट्यू कहाँ पे है? South of Colombia, USA. Colorado plateau, Great Basin plateau, USA. Kimberley plateau जहाँ पे बहुत ज्यादा डायमंड मिलते हैं, ठीक है, ये डायमंड के लिए पूरी दुनिया का हॉटस्पॉट है, सबसे ज्यादा डायमंड जो है वो यहीं से निकलते हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर। अंतोलिया प्लेट्यू टर्की और Patagonia plateau Argentina, Iberian plateau Spain, Katanga plateau Democratic Republic of Congo. So ये सारे प्लेट्यूज मैंने आपको याद करा दिए। चौथा बड़ा क्लासिफिकेशन क्या है भाई? प्लेन्स। प्लेन्स जो है वो तीन टाइप के हैं, structural plain, erosional plain, depositional plain. Structural plain का क्या मतलब है कि कोई स्ट्रक्चर जो है वो ऊपर आ गया है, ठीक है, और प्लेन बन गया है। जैसे कि सी फ्लोर का अपलिफ्ट हो जाना, सी फ्लोर का अपलिफ्ट हो जाना, सी फ्लोर ऐसा नीचे है, कोई टेक्टोनिक एक्टिविटी हुई और इस फ्लोर को ये ऊपर ले गई, तो ये क्या बन गया? स्ट्रक्चरल प्लेन बन गया। एग्जाम्पल क्या है? Great plain of USA. Erosional plain कौन से प्लेन है? जो कि हवा के कारण, पानी के कारण जो है इरोजन हो रहा है और लैंड को समतल कर दिया है, जैसे कि plain of North Canada. Erosion क्या होता है? जमीन का, सॉइल का कटना, बहा के ले जाना, ठीक है। अब ये है पहाड़ है, इसका इरोजन होता चला गया, ये कटता, ये कट गया, हवा से पानी से कट गया, कुछ मतलब बहुत करोड़ों साल बाद क्या होगा पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पे एक माउंटेन भी हुआ करता था और ये पूरा माउंटेन कट जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा इरोजनल प्लेन। अब आ गया डिपोजिशनल प्लेन। अब भाई ये जो माउंटेन हमने काटा था, ये जो सारा का सारा सामान आया है, ठीक है, ये कहीं तो डिपॉजिट हुआ होगा। तो मान लो एक ये बहुत बड़ी लैंड हुआ करती थी जहाँ पे ये हिल था, ठीक है, अब वो वहां से जो ये रेत लेके आ रही है हवा, वो यहाँ पे इसको डिपॉजिट करती जा रही है, करती जा रही है, करती जा रही है, करती जा रही है, करती जा रही है। तो करोड़ों साल बाद क्या होगा कि ये भी समतल हो गया, ठीक है, ये भी समतल हो गया, मतलब ये किससे समतल हुआ, डिपोजिशन से सम, समतल हो गया ये। तो ये क्या बन गया, डिपोजिशनल प्लेन बन गया। एग्जाम्पल क्या है, इंडो गैंगेटिक प्लेन। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडो गैंगेटिक प्लेन किसका एग्जाम्पल है, डिपोजिशनल प्लेन का एग्जाम्पल है। अब भाई ये सारे लैंडफॉर्म्स हैं, सारे लैंडफॉर्म्स सिर्फ इन दोनों चीजों से ही बनते हैं, या तो इरोजन हो रहा होगा या फिर डिपोजिशन हो रहा होगा। इरोजन और डिपोजिशन से ही हमारे सारे के सारे लैंडफॉर्म्स बनते हैं। सो, अगर हम बात करें लैंडफॉर्म्स की जो कि रिवर्स बनाती हैं, सो कैसे बनाएंगी, या तो इरोजन से बनाएंगी या डिपोजिशन से बनाएंगी। रिवर के पास बहुत सारा माल होता है, ठीक है, रिवर जो है वो पहाड़ से निकलती है बहुत तेज, सो जितना ऊपर से निकलेगी उतनी ज़्यादा स्पीड होगी, नीचे आते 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 इनकी स्पीड जो है वो कम होती चली जाएगी। तो पहाड़ों में इसकी रिवर की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा होगी तो ये काटती हुई आएगी, काटती हुई आएगी तो क्या करती हुई आएगी, इरोजन करती हुई आएगी। सो इसका मतलब क्या है, पहाड़ के अंदर सबसे ज़्यादा क्या होता है, इरोजन होता है। अब ये बहुत सारा माल जो है वो लेके आ रही है इरोजन से, बहुत सारे रॉक्स, मिनरल्स, सिल्ट, क्ले लेके आ रही है, ठीक है, नीचे प्लेन्स पे आ रही है तो इसकी स्पीड जो है वो कम हो जा रही है। स्पीड कम हो गई तो यहाँ पे जो ये सारा का सारा सामान यहाँ से उठा के लेके आई थी, क्या करेगी, यहाँ पे डिपॉजिट करना शुरू कर देगी। तो क्या होगा, दो चीजें मैंने आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि पहाड़ के आसपास, पहाड़ से जब नदी निकल रही है तो वो इरोजन करती हुई आ रही है, तो क्या बनाएगी, इरोजनल लैंडफॉर्म्स बनाएगी। जब वो प्लेन्स में आ रही है तो वो डिपॉजिट कर रही है, तो प्लेन्स में क्या बना रही है, वो डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स बना रही है, ठीक है। तो ये इरोजनल और डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स हमें पढ़ने हैं, रिवर जो बना रही है। सबसे पहले हम देखते हैं erosional landforms. Erosional landforms क्या है भाई, पहले वैलीज बना रही है, ठीक है, जो ये पहाड़ से निकल रही है, ठीक है, पहाड़ से निकल रही है नदी, तो काटती हुई, पहाड़ को काटती हुई जो है वो वैली बना रही है, V shaped valley, gorges, canyons बना रहे हैं। ये सब हम एक एक करके देखेंगे। वाटरफॉल्स और रैपिड्स बना रही है, देखो एकदम से नीचे गिर रहा है ये पानी, ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, वाटरफॉल हो रहा है, ठीक है। अब रैपिड्स क्या होते हैं, आपने ऋषिकेश में करी होगी, पहाड़ों के अंदर जो स्पीड है वो तेज है, पहाड़ों के अंदर स्पीड तेज है तो चट्टानों से टकरा कर उसकी स्पीड जो है वो एकदम तेज हो रही है, टकरा के स्पीड तेज हो रही है, उसको बोल रहे हैं रैपिड्स। देन पॉट हॉल्स और प्लंज पूल्स क्या होते हैं, देखो भाई ये हमारा रैपिड हो गया कि भाई बड़ी सी चट्टान है, बड़ी चट्टान है और यहाँ से देखो कितनी तेज पानी आ रहा है, यहाँ पे टकरा के कितनी तेज पानी हो रहा है। तो ये हो गया हमारा रैपिड। पॉट होल्स और प्लंज पूल क्या है? अब देखो यहाँ पे ये झरना नीचे जा रहा है, झरना नीचे जा रहा है, तो जब ये इस पे टकराएगा, यहाँ पे टकराएगा तो ये इसको इरोजन करता रहेगा। इरोजन करने से क्या होगा, ये प्लंज पूल बन रहा है, ये प्लंजेस का पूल बन रहा है। और ये छोटे छोटे बड़े बड़े छोटे बड़े पत्थर जो हैं, बोल्डर्स, पेबल्स, ये घूम रहे हैं, ठीक है। ये जो घूम रहे हैं इनको क्या बोल रहे हैं, पॉट होल्स। ये पॉट होल्स बना रहे हैं, ये जो स्ट्रक्चर बना रहे हैं क्या ये पॉट होल्स बनाए जा रहे हैं, ठीक है। तो पॉट होल्स को आप बोल सकते हो ये छोटे गड्ढे हैं। जब ये छोटे गड्ढे बड़े हो जाते हैं तो ये प्लंज पूल बन जाते हैं, ठीक है। छोटे गड्ढे जब बड़े बन जाते हैं तो प्लंज पूल बन जाते हैं, या फिर बोल सकते हैं छोटे पॉट होल जब बड़े हो जाते हैं तो ये प्लंज पूल बना लेते हैं, बस कुछ नहीं है। यही है हमारा इरोजनल वाला, अ, पॉट होल्स और प्लंज पूल्स। देन नेक्स्ट आ गया हमारा रिवर टेरेसेस, इंसाइज्ड मींडर्स, और ये पेयर्ड और अनपेयर्ड होते हैं। इंसाइज्ड का मतलब होता है काटना और टेढ़ा मेढ़ा हो जाना। मींडर का मतलब होता है टेढ़ा मेढ़ा, इंसाइज मतलब होता है काटना, तो टेढ़ा मेढ़ा होके काट रही होती है ये। रिवर क्या कर रही है, देखो यहाँ पे आ रही है ना, इधर आ रही है, नीचे प्लेन्स में आ रही है, तो रिवर इसको काट रही है, टकरा के टकरा के इधर काट रही है, ठीक है। अगर ये काट रही है रिवर तो क्या मतलब हो रहा है कि इरोजन कर रही है, ठीक है, इरोजन कर रही है। इरोजन करते करते ये मींडर हो रही है। मींडर होती है सांप की तरह ऐसे ऐसे टेढ़ा मेढ़ा जाना, ठीक है, टेढ़े मेढ़े होके जाते हुए ये काट रही है, तो उसको बोल रहे हैं हम incised meanders. Then river terraces आ गए यहाँ पर। रिवर टेरेसेस क्या होती है, रिवर की छत होती है भाई ये, कि रिवर की छत कैसी है। अगर रिवर की छत राइट और लेफ्ट में सिमेट्री दिखा रही है तो इसका मतलब वो पेयर्ड है, राइट और लेफ्ट में सिमेट्री नहीं दिखा रही है तो इसका मतलब वो अनपेयर्ड है। अब ये रिवर की टेरेसेस होती क्या है, क्या है ना कि रिवर जो है वो अपना लेवल जो है वो बढ़ाती रहती है, घटाती रहती है। पहले जो थी वो रिवर यहाँ तक की थी, पानी कम हुआ, डाउन कटिंग स्टार्ट हुई तो ये यहाँ तक की हो गई। सो ये क्या हुआ, रिवर की टेरेस बन गई। इक्वल है तो ये पेयर्ड है, अगर ये अनइक्वल है तो ये अनपेयर्ड है। देन हमारी जो लास्ट है इरोजन में, जॉर्जेस और कैनियंस। मेजरली जॉर्जेस और कैनियंस जो है वो दोनों सेम चीज है। कैनियंस बोला जाता है यूएसए के अंदर, जॉर्ज बोला जाता है यूरोप के अंदर। क्या है ये कि ये नैरो वैलीज हैं, नैरो हैं, सक्रिय हैं, ठीक है, और बहुत सक्रिय है, बहुत स्टीप है ये, ठीक है। यहाँ से क्या जा रहा है, रिवर होती हुई जा रही है, खाई आप इसको मान सकते हो। जॉर्ज और कैनियंस वैसे खाई ही मान सकते हो आप, ठीक है, ये खाई है। किससे बनी होती है ये, सैंडस्टोन या ग्रेनाइट से, ठीक है। सो आपको क्वेश्चंस आ सकते हैं ऐसे कि इनमें से कौन सा इरोजनल लैंडफॉर्म्स है, ठीक है, इनमें से कौन सा इरोजनल लैंडफॉर्म्स है। आपको चार पांच जो है वो ऑप्शन दे देंगे, जैसे कि चार ऑप-, तीन ऑप्शन बना दिए, alluvial fans, flood plains, natural levees और चौथा बोल दिया कैनियंस।
ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि भाई इनमें से डिपोजिशनल कौन सा और इरोजनल कौन सा है। तो इरोजनल कौन सा है भाई? कैनियंस है। तो हमने सारे इरोजनल पढ़ लिए, वैसे ही हम डिपोजिशनल देखते हैं। डिपोजिशनल तो बहुत आसान है कि भाई एलुवियल फैंस, कि भाई एलुवियल छोड़ दिया है रिवर ने तो वो हो गया हमारा alluvial fan. Flood plains, flood plains कहाँ पे होते हैं? जहाँ पे रिवर जो है वो हर साल बाढ़ लेके आती है, वो वाले प्लेन्स फ्लड प्लेन्स होते हैं कि हर बार बाढ़ लाएगी तो कुछ ना कुछ छोड़ के जाएगी। देन आ गया नेचुरल लीवीज। नदी के किनारों पे आपने कुछ देखा होगा कि इरोजनल लैंडफॉर्म्स बन जाते हैं, मतलब डिपोजिशन हो रहा हो रहा होता है नदी के किनारों पे, डिपोजिशनल हो रहा होता है, उनको लीवीज बोलते हैं। जैसे कि ये है, अ, ये रिवर जा रही है और अपने कोनों के ऊपर ये कुछ कुछ मटेरियल छोड़ती हुई जा रही है, जिससे कि ये वाला जो लैंड मास है थोड़ा अपलिफ्ट हुआ दिख रहा है, तो इसको क्या बोल रहे हैं? नेचुरल लीवीज बोल रहे हैं। अब जब फ्लड आएगा तो ये इसको पार कर जाएगी। सो ये वाला एरिया क्या है? फ्लड प्लेन की, यहाँ पे रेगुलरली फ्लड आते हैं और ये थोड़ा ऊपर उठ रहा हुआ है तो यहाँ पे फ्लड नहीं आते हैं। Then point bars, meanders, oxbow lakes, ये तीन चीजें हैं। देखो भाई पॉइंट बार्स क्या है कि जब ये शार्प टर्न ले रही है, ये जो शार्प टर्न ले रही है तो कुछ कुछ चीजें यहाँ पे डिपॉजिट कर रही है। पहले क्या था, पहले सिर्फ ये यहाँ तक का था ये, और जो रिवर है वो यहाँ से मुड़ जा रही थी, यहाँ से मुड़ जा रही थी, लेकिन over the period of time यहाँ पे रिवर ने डिपॉजिट करना शुरू किया, डिपॉजिट करना शुरू किया। सो ये डिपॉजिट हो गया, सैंड सिल्ट क्ले जो है वो यहाँ पे डिपॉजिट हो गई और रिवर ने क्या बना लिया, पॉइंट बार्स बना लिए। ठीक है, तो जब रिवर डिपॉजिट कर रही है तो पॉइंट बार बना रही है, लेकिन अगर, अ, यहाँ पर डिपॉजिट करती जा रही है, अब देखो यहाँ पर अगर इसने और डिपॉजिट कर दिया, यहाँ पे और डिपॉजिट कर दिया ये, सो ये तो बंद हो जाएगा, ये बंद हो जाएगा। और यहाँ पे ये जो रिवर है वो देखो यहाँ से ये क्या हो, हो जा रही है, इ-, इस वाले मोड़ के पास आती जाएगी, आती जाएगी, आती जाएगी, और ये क्या हो जाएगा, स्ट्रेट बन जाएगी। सो यहाँ पे रास्ता बंद हो जाएगा और यहाँ से रिवर जो है फ्लो करना शुरू हो जाएगी। सो ये जो लेक बन गई यहाँ पर ना, ये, ये यहाँ पर जो लेक बन जाएगी उसको क्या बोलेंगे, ऑक्सबो लेक, जैसे कि ये यहाँ पे दिखा रखा है। पहले क्या था, ये रिवर ऐसे होके ज-, आ रही थी, ठीक है, बहुत सालों पहले क्या था, ये जो रिवर है वो ऐसे होके आ रही थी, ठीक है, ये ऐसे मुड़ रही थी, ऐसे मुड़ रही थी ये। थोड़े टाइम पे क्या हुआ, यहाँ पे डिपोजिशन होता चला गया और ये डिपोजिशन होता चला गया, ये डिपोजिशन होता चला गया, इससे ये जो कटाव था, ये जो मींडर था, वो किसमें बन गया, ऑक्सबो लेक के अंदर बन गया। ऑक्सबो लेक हमेशा ये चांद, आधे कटे हुए चांद जैसी दिखती है, हॉर्स शू टाइप की दिखती है ये।
ऑक्सबो लेक, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको यहाँ पे ये ऑक्सबो लेक समझ में आ गया होगा। और मींडर तो बहुत आसान है, वही सांप की तरह टेढ़ा मेढ़ा टेढ़ा मेढ़ा चलना, उसको कहते हैं मींडरिंग, ठीक है। देन आ गया डेल्टास। डेल्टास कहाँ पे बनते हैं भाई? डेल्टास बनते हैं समुद्र के पास, बिल्कुल ही समुद्र के पास बहुत सारी चीजें जो हैं रिवर्स छोड़ देती हैं, ठीक है। डिपो जैसे कि बहुत बड़ी बड़ी रिवर्स जो हैं वो समुद्र के किनारे आ रही हैं, समुद्र के किनारे आ रही हैं, और ये आगे समुद्र, तो बहुत सारे सिल्ट क्ले यहाँ पे छोड़ती जा रही हैं, तो बहुत छोटी छोटी स्ट्रीम्स में ये बट जाती हैं, ठीक है। इनको बोलते हैं डेल्टास। सो ये जो इरोजनल और डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स रिवर बना रही है, ठीक है, ऐसे इरोजनल और डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स ग्राउंड वाटर बनाएगा, ग्राउंड वाटर बनाएगा। देन माउंटेन्स भी बनाते हैं ऐसे इरोजन, इरोजनल और डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स, सी बनाएगी और विंड्स भी बनाएंगी। सो ब्रीफली डिस्कस करेंगे, अब बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे, ब्रीफली डिस्कस करेंगे सब चीज़ों को कि भाई ये सारे लैंडफॉर्म्स जो हैं इरोजन के कारण बनते हैं। कौन बनाता है? ग्राउंड वाटर बनाता है। जैसे कि pools, sink holes, lapis, caves, limestone pavements, ठीक है। ग्राउंड वाटर जो है जब टकराएगा, ठीक है, अर्थ के लैंड मास से टकराएगा तो गड्ढे बनाता रहेगा, गड्ढे बनाएगा, उनको सिंक होल्स बोल देंगे। जब बहुत बड़े बड़े गड्ढे बन जाएंगे, पूल बन जाएंगे, तो उनको पूल्स बोल देंगे। लैपीज कुछ नहीं होते, लैंड फॉर्म्स में क्रैक्स होते हैं, ठीक है। लैंड फॉर्म्स के क्रैक्स को जो दरारें आ जाती है ना, जैसे आपने फर्श देखा होगा, आ, आप इमेजिन करो कि एक ये बहुत बड़ा लैंड मास है, ठीक है, इसके अंदर ये दरारें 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 सी पड़ रही हैं, ठीक है, ये टेढ़ी मेढ़ी सी दरारें पड़ रही हैं, इनको लैपीज बोल देते हैं। केव्स तो मतलब गुफा बना दी भाई, पानी ने काट काट के गुफा बना दी। लाइमस्टोन के पेवमेंट्स अगर काट काट के बना दिए हैं तो फिर वो लाइमस्टोन पेवमेंट्स होंगी। डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स में स्टैलेक्टाइट्स, स्टैलेग्माइट्स और पिलर्स, ठीक है। मैंने याद इसको किया था कैसे कि माइट्स क्या होते हैं, मकोड़े, है ना, माइट्स मॉस्किटो टाइप के मतलब इंसेक्ट्स होते हैं ना माइट्स, और कहाँ से चलते हैं वो, ग्राउंड पे चलते हैं। तो स्टैलेग्माइट्स क्या हैं, ये वो लैंडफॉर्म्स हैं जो कि अर्थ के अंदर ये नुकीले नुकीले से क्या उठ रहे हैं, ठीक है, नुकीले नुकीले से पत्थर जो उठ रहे हैं डिपोजिशन के थ्रू, उसको बोलेंगे स्टैलेग्माइट। और इन गुफाओं के अंदर जो ये ऊपर ऊपर मतलब ये कॉनिकल स्ट्रक्चर जो है ये, ठीक है, वॉल्स के ऊपर से आ रहे हैं, छत पे से आ रहे हैं कॉनिकल स्ट्रक्चर, इनको बोलते हैं स्टैलेकाई स्टैलेक्टाइट्स। ये स्टैलेक्टाइट्स की स्पेलिंग गलत है, है ना, इसकी स्पेलिंग क्या है, S T A L A C T I T E S, stalactites. तो ये कहाँ से आते हैं? ये छत पे से ऊपर, अ, छत के ऊपर से कॉनिकल स्ट्रक्चर जो है उसको स्टैलेक्टाइट बोलते हैं। और लैंड, लैंड के ऊपर से ये जो कॉनिकल स्ट्रक्चर बन रहे हैं इनको स्टैलेग्माइट बोलते हैं। जब ये स्टैलेक्टाइट और स्टैलेग्माइट मिल जाते हैं, ऊपर वाला नीचे वाले से मिल जाएगा, तो क्या बना देंगे? ये पिलर बना देंगे या कॉलम बना लेंगे। ये कहाँ पे होते हैं? कास्ट टोपोग्राफी में होते हैं, ठीक है। ये वर्ड याद रखना, कास्ट टोपोग्राफी। ये किससे एसोसिएटेड रहता है, क्वेश्चन आ जाता है, तो ये सॉल्यूबल रॉक्स से एसोसिएटेड रहते हैं। सॉल्यूबल रॉक्स जैसे कि लाइमस्टोन, ठीक है। तो ये बहुत बहुत बार पूछा जाता है कि कास्ट टोपोग्राफी किससे एसोसिएटेड है, तो लाइमस्टोन से एसोसिएटेड। देन इरोजनल लैंडफॉर्म्स जो कि ग्लेशियर्स बनाते हैं। ग्लेशियर चलेगा बहुत, ग्लेशियर बहुत बड़े-बड़े होते हैं, है ना। ग्लेशियर क्या है? आइस के बहुत बड़े-बड़े पत्थर, और जब वो अर्थ से घिसड़ेंगे, अर्थ सरफेस से घिसड़ेंगे, माउंटेन से घिसड़ेंगे, नीचे आएंगे तो बहुत ज़्यादा इरोजन करेंगे। इरोजन करेंगे तो इरोजनल लैंडफॉर्म्स बनाएंगे। तो क्या क्या बनाएंगे? जैसे यू शेप्ड वैली हो गए, नीचे आया तो क्या हुआ, यू शेप की वैली बना दी। देन सर्क बना देंगे। सर्क क्या, ये क्या, ये तिकोना सा ये जो स्ट्रक्चर बना रहे हैं, ठीक है। ऊपर से ये क्या हुआ, ये नीचे आ गया और ये क्या बना दिया, ये, अ, सर्क बना दिया, है ना, ये सर्क बना दिया इसने। अगर हम यहाँ पर देखें, ये जो है ये चीज क्या है, ये सर्क है, ये नीचे आता जा रहा है ना, तो ये ऐसा हो गया ना कि कटोरा सा बना दिया है, तो ये कटोरा सा बना दिया है, क्या बना दिया है, सर्क बना दिया है। Then glacial horns, arete, truncated spurs और हैंगिंग वैली, ये सारी चीजें बनाते हैं। देखो ये, ये अरीट क्या है कि इधर से ये बहुत कॉनिकल स्ट्रक्चर है, ये जो रिज लाइन दिख रहे हो आप, इसको ही अर्ट, अरीट बोलते हैं, ठीक है, अरीट बोलते हैं। आ, क्या हो रहा है, जो ग्लेशियर है वो तो पिघल के नीचे चला गया, और पिघल, पिघल के मतलब चल के नीचे चला गया अपने मास से, सो पीछे क्या छोड़ गया, बहुत कॉनिकल ये रिज लाइन छोड़ गया, जिसको बोलते हैं अरीट। हॉर्न क्या है, हॉर्न जो है वो तीन साइड से, तीन साइड से जब, अ, ये इरोजन हो रहा है, माउंटेन की तीन साइड से इरोजन हो रहा है, तो ये हॉर्न जैसा बन जा रहा है, जिसको हॉर्न बोल रहे हैं। देन जब ये, अ, जो वो है ग्लेशियर है एकदम से नीचे आ रहा है, तो ऐसा नहीं लग रहा है कि ये वैली जो है वो हैंग कर रही है, है ना, इस वैली के ऊपर ये वैली जो है वो लटक रही है, तो इसलिए इसको बोलते हैं हैंगिंग वैली। तो ये सारे हो गए हमारे इरोजनल लैंडफॉर्म्स। डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स में आते हैं मोरेन्स, एस्कर्स, ड्रमलिन्स और आउटवॉश प्लेन्स।
अब ग्लेशियर जो है वो चलता हुआ जा रहा है भाई, चलता हुआ जा रहा है, जो उसने पीछे मटेरियल छोड़ दिया उसको बोलते हैं मोरेन। तो डिपोजिशन, डिपोजिशनल चीजें जो कि ग्लेशियर पीछे छोड़ता जा रहा है वो है हमारा मोरेन। जब ग्लेशियर पिघलता है ना, तो ग्लेशियर पिघलता है, पिघलने के पीछे जो चीजें छोड़ देता है उसको एस्कर बोलते हैं। बहुत आसानी से यही समझने की कोशिश करो, ज्यादा डीप में नहीं जाना है हमको। और ड्रमलिन क्या है? ड्रमलिन आप ये समझो कि ये वो हिल है जो कि ग्लेशियर के मेल्ट होने से बन रहा है, ठीक है। ग्लेशियर के मेल्ट मेल्ट होने से जो भी थो-, छोटी सी पहाड़ी बन रही है वो ड्रमलिन है। देन आउटवॉश प्लेन्स आ गया, ये सारे हमारे आउटवॉश प्लेन्स हैं भाई, कि जब, अ, ग्लेशियर जो है वो पिघल रहा है, डिपॉजिट करता जा रहा है, ठीक है, मोरेन्स जो है वो डिपॉजिट कर रहा है, उससे क्या बन रहा है, आउटवॉश प्लेन्स बन रहे हैं ये। बस कुछ नहीं है ज़्यादा इसमें, बस आपको ये नाम दिमाग में रखने हैं कि मोरेन, एस्कर, ड्रमलिन्स, क्योंकि हम ना, अ, कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत बार। डायरेक्ट अगर मैं क्वेश्चन पूछ लूँ कि भाई मोरेन्स जो हैं वो कौन से एजेंट से बनती हैं, चार मैं ऑप्शन दे दूं आपको, ग्लेशियर से बनती हैं, ग्राउंड वाटर से बनता है, रिवर बनाती हैं, या फिर विंड बनाती है। सो अभी तो आपको पता चल रहा है कि भाई ग्लेशियर्स बना रहा है, लेकिन अगर मैं आपसे पूछ लूं कि जॉर्जेस और कैनियंस कौन बना रहा है, ठीक है, जॉर्जेस और कौन कैनियंस कौन बना रहा है, और मैं आपको चार ऑप्शन दे दूं कि ग्लेशियर्स बना रहे हैं, माउंटेन्स बना रहे हैं, विंड बना रही है, या फिर रिवर बना रही है, ये चार ऑप्शन मैं दे दूं। मैंने अभी आपको जॉर्जेस और कैनियंस पढ़ाया था, ठीक है, तो मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों को अभी भी डाउट हो जाएगा कि भाई माउंटेन्स बना रहे हैं कि रिवर बना रही है कि विंड बना रही है, ठीक है, विंड वाले तो मैंने अब तक पढ़ाए भी नहीं है। तो जॉर्ज कौन, जॉर्जेस कौन बनाता है, कैनियंस कौन बनाता है, रिवर बनाती है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसलिए ये जो चीजें हैं लैंडफॉर्म्स वाली बहुत ही ज्यादा वन लाइनर में पूछी जाती हैं। नेक्स्ट है भाई वेव्स और करंट से कौन से लैंडफॉर्म्स बन रहे हैं। इरोजनल पहले पढ़ लेते हैं कि इरोजन से क्या बनते हैं, क्लिफ्स बन रही हैं, जैसे कि भाई, अ, जो ये समुद्र का पानी है वो काटता जा रहा है, काटता जा रहा है और ये क्लिफ बना दी भाई। क्लिफ क्या है, खाई जैसा ही रहता ही है ना, खाई जैसी रहती है क्लिफ। देन टेरेसेस बना दी, छतें बना दी है ना, काट काट के काट काट के छत बना दी भाई। देन केव्स बना दी, गुफाएं बना दी हैं, ऐसे टक्कर मार मार के मार मार के यहाँ पे गुफा बन गई है, ये गुफा बन गई है, आर्च बन गई है, ठीक है, स्टैक्स बन गए हैं। पहले स्टैक्स क्या है भाई, ये जो पहले था ये पूरा यहाँ पे ये पूरी ये वॉल हुआ करती थी, ठीक है, ये पूरी वॉल हुआ करती थी यहाँ तक।
यहाँ पे टक्कर मार मार के मार मार के इसको इरोजन करते गए तो ये गायब हो गई। और अब ऐसा लग रहा है कि ये भाई समुद्र के अंदर से ही कुछ पत्थर जो है, पत्थर जैसी शिला जो है वो आ गई है, लेकिन ऐसा है नहीं। बहुत सालों पहले ये ये पूरी जॉइंट थी, पानी ने टक्कर मार मार के इसको इरोड कर दिया और ये स्टैक्स बना दिए। तो ये हो गया हमारे erosional landforms. Then depositional landforms में समुद्र के किनारे बीचेस होते हैं, ठीक है, ये हमारे बीचेस हैं, ये बीचेस बन गए हैं। ड्यून्स भी सेम चीज़ है, बार्स, बैरियर्स, पिट्स, टोम्बोलो, ये क्या है, depositional landforms of sea water या फिर ओशन करंट्स, ठीक है। तो ये डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स जो हैं डायरेक्टली पूछे जाते हैं। ये लास्ट हमारा आ गया भाई लैंडफॉर्म जो कि विंड बनाती है। इरोजनल लैंडफॉर्म्स में आ गया हमारा पेडिमेंट्स या pediplains, playas, deflation hollows, mushroom rocks, table और पेडेस्टल रॉक्स, ज्यूगिन, यार्डांग, ठीक है। पेडिमेंट्स और पेडीप्लेन्स तो भाई कुछ भी नहीं है, छोटे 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 पत्थर ही मान लो इनको इरोजनल लैंडफॉर्म्स में, ठीक है। देन पलायाज, ये हवा जो है वो गड्ढे बना देती है डेजर्ट के अंदर, ठीक है। हवा जो है वो इरोजन करके गड्ढे बना देती है डेजर्ट में, उसको पलाया बोल देते हैं। ये भी कुछ नहीं होते, डिफ्लेशन हेलोज भी सेम ही है, डिप्रेशंस होते हैं ये, ठीक है। हवा के कारण जो है वो मटेरियल इधर से उधर जा रहा है, डिप्रेशन बन जा रहा है, जिसकी वजह से एक लैंडफॉर्म बन जा रहा है, हम उसको क्या बोल रहे हैं, डिफ्लेशन हॉलो बोल रहे हैं। देन मशरूम रॉक्स, देखो जरा मशरूम रॉक्स क्या है भाई, ये पहले पूरी रॉक हुआ करती थी, हवा के कारण ये क्या हुआ, इसको इरोड करना शुरू कर दिया, तो हमारी मशरूम जैसा ये स्ट्रक्चर बन गया, तो ये हो गया हमारी मशरूम रॉक। देन टेबल और पेडेस्टल रॉक भी सेम ही है। ज्यूगन देख लो भाई, ज्यूगन में क्या है, इस फोटो में देखो क्या है, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल बैंड्स बन रहे हैं। क्या होता है कभी कभी रॉक्स, मैंने आपको बताया था ना कि ऑल्टरनेट सॉफ्ट होगी एक लेयर हार्ड होगी, एक लेयर सॉफ्ट होगी एक लेयर हार्ड होगी, तो हार्ड लेयर जो कम इरोड होगी, सॉफ्ट लेयर ज़्यादा इरोड हो जाएगी, जिसकी वजह से ऐसे रॉक्स बन जाएंगे जिसको बोलेंगे ज्यूगन। अब यही सॉफ्ट रॉक और हार्ड रॉक अगर वर्टिकल है, यहाँ पर तो ये हॉरिजॉन्टल बैंड है, अब यहाँ पर क्या थी, इसके बराबर में एक और रॉक हुआ करती थी जो कि सॉफ्ट हुआ करती थी, सॉफ्ट मटेरियल की बनी थी, तो वो क्या हो गया, वो इरोड हो गया, और जो हार्ड मटेरियल था वो वापस रह गया, वो इरोड हुआ नहीं, तो क्या बन गया, यार्डांग बन गए, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि हार्ड और सॉफ्ट रॉक अगर हॉरिजॉन्टल में है तो ज्यूगन बन जाते हैं, और हार्ड और सॉफ्ट रॉक अगर पैरेलल हैं या फिर वर्टिकल में है तो यार्डांग्स बन जाते हैं। देन आ गया वही हमारे डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स जो कि विंड करवाती है डिपोजिशन, ठीक है, विंड डिपोजिशन कराएगी तो सैंड ड्यून्स बन जाएंगे, ये सारे डेजर्ट वाले हैं, ठीक है, सैंड ड्यून्स बन जाते हैं, बार्चन्स बन जाएंगे, सीफ, parabolic dunes, transverse dunes, longitudinal dunes, loess, ठीक है। तो ये आपको ज़्यादा आएंगे नहीं, ठीक है, ड्यून्स ही आएंगे, ये तो सिर्फ उनकी शेप बता रही है। अगर पैराबॉलिक है तो पैराबॉलिक ड्यून्स, ट्रांसवर्स शेप्स में आ गए तो ट्रांसवर्स ड्यून्स, लॉन्गिट्यूडनल उनकी शेप है तो लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स हो गए। बार्चन्स आप देख लो, बार्चन्स और सीफ्स क्या हो गए कि भाई हवा अगर ऐसे चल रही है, हवा अगर ऐसे चल रही है तो क्या हो रहा है, यहाँ पर लाके क्या कर रही है हवा जो है वो इधर डिपॉजिट करती जा रही है, तो इधर, अ, ये ऐसी शेप बना रहे हैं, इस वाली शेप को क्या बोल दे रहे हैं भाई, बार्चन्स। सीफ क्या होगी, अगर ये जो इसकी इस बार्चन की सिर्फ एक ही साइड को बढ़ाया जाए, अगर विंड जो है वो इधर की साइड ज़्यादा बढ़ रही है, इधर की साइड कम है, सो क्या होगा, एक साइड बढ़ रही है, एक साइड उतनी ही है, तो ये हो गई हमारी शीफ हो गई। सो यहाँ पे हमारे लैंडफॉर्म्स भी खत्म होते हैं। सो नेक्स्ट हमारा टॉपिक आ गया एटमॉस्फेयर, ठीक है। एटमॉस्फेयर में हम एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ेंगे, उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स के बारे में पढ़ेंगे, एटमॉस्फेयर की क्या कंपोजिशन है, लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर, कितनी लेयर्स हैं, जैसे कि स्ट्रेटोस्फेयर, उसके ऊपर मीजोस्फेयर, उसके ऊपर फिर थर्मोस्फेयर, आइनोस्फेयर, ये सब के बारे में पढ़ेंगे, ग्लोबल प्रेशर बेल्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, और फिर करंट्स, हॉट करंट्स और कोल्ड करंट्स, ये सब कुछ टॉपिक हम इस एटमॉस्फेयर वाले टॉपिक में करेंगे। सो भाई एटमॉस्फेयर है क्या? गैस का मोटा सा एनवलप है जो कि अर्थ को घेरे हुए है पूरी साइड से। और क्यों घेरे हुए है? क्योंकि अर्थ का ग्रेविटेशनल फोर्स उसको अट्रैक्ट कर रहा है। ग्रेविटेशनल फोर्स हमने फिजिक्स में कर ही ली है। क्वेश्चन यहाँ से पूछते हैं भाई परसेंटेज के बारे में कि भाई नाइट्रोजन की सबको पता है कि 78% नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन 21% है। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा कि third most viable gas in atmosphere कौन सी है, तो वो आर्गन है। मैक्सिमम बच्चे कार्बन डाइऑक्साइड लगा के आ जाएंगे, ठीक है। तो ये सीरीज इंपॉर्टेंट है, ये नाइट यूपीएससी में पूछा गया है, यूपीएससी में पूछा गया तो आपके यहाँ पे भी पूछा जा सकता है, एसएससी भी इसको पूछ सकता है सीरीज में लगाने के लिए। तो सबसे पहले nitrogen, oxygen, argon, then carbon dioxide, फिर hydrogen 0.01%, neon, helium, krypton, xenon और ओजोन, ठीक है। ये पूरी परसेंटेज याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ यहाँ तक परसेंटेज याद करने की जरूरत हो सकती है। हाइड्रोजन का पूछ सकते हैं कि कितने percent by volume hydrogen atmosphere में प्रेजेंट है, तो 0.01% है। देन ये है हमारी लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर कि एटमॉस्फेयर में कितनी लेयर्स हैं। सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर है जहाँ पे हम सांस लेते हैं। इस ट्रोपोस्फेयर के अंदर ही ऑक्सीजन यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रेजेंट है, इसलिए हम यहाँ पे सांस ले पा रहे हैं, ठीक है। देन ट्रोपोस्फेयर के बाद आता है स्ट्रेटोस्फेयर, और इन दोनों को बीच में जो लाइन सेपरेट करती है उसको बोलते हैं ट्रोपोपॉज। यहाँ पे क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जा सकते हैं? सबसे पहले तो ये पूछा जा सकता है कि ट्रोपोस्फेयर की एक्सटेंशन कहाँ से कहाँ तक है। तो सबसे पहले तो भाई ये देखो, पोल्स के ऊपर, पोल्स के ऊपर ट्रोपोस्फेयर की एक्सटेंशन है 8 किलोमीटर्स तक, और इक्वेटर के ऊपर सबसे मैक्सिमम है 18 किलोमीटर्स तक। तो ट्रोपोस्फेयर कहाँ से कहाँ तक है रेंज? 8 किलोमीटर से 18 किलोमीटर। देन फिर आ गया हमारा ट्रोपोपॉज वाली लाइन। ट्रोपोपॉज में क्या होता है? ट्रोपोपॉज जो है वो स्ट्रेटोस्फेयर और ट्रोपोस्फेयर को सेपरेट करती है। देन बारिश, कंडेंसेशन, स्टॉर्म्स कहाँ पे आते हैं? ट्रोपोस्फेयर के अंदर ही आते हैं, ठीक है। इस यहाँ पे स्ट्रेटोस्फेयर में बारिश वारिश आती नहीं है, ट्रोपोपॉज में बारिश वारिश आती नहीं है। सो अगर ट्रोपोपॉज में बारिश नहीं आती तो एरोप्लेन और एरोप्लेन जो है, फाइटर प्लेन्स जो हैं, वो कहाँ, कौन सी लेयर में उड़ते हैं? स्ट्रेटोस्फेयर में, ठीक है। अबव द ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर ये हवाई जहाज जो है वो उड़ते हैं। मीटियोर्स यहाँ पर आते आते मीटियोर्स जो हैं वो खत्म हो जाते हैं, ठीक है। मैक्सिमम मीटियोर जो है स्ट्रेटोस्फेयर में आते आके बर्न आउट हो जाते हैं। देन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है स्ट्रेटोस्फेयर में कि यहाँ पे ओजोन मिलती है, ठीक है। ये ओजोन मिलती है, इसकी वजह से इसको ओजोनोस्फेयर भी बोलते हैं। अब देखो, हमने ये देखा है कि ऊपर जाते जाते क्या होता है, टेम्परेचर जो है वो कम होता रहता है। तो ट्रोपोस्फेयर के अंदर ये बात बिल्कुल ठीक है, ऊपर जाते जा रहे हैं, जाते जा रहे हैं तो टेम्परेचर देखो माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस हो गया। लेकिन ट्रोपोस, ट्रोपोपॉज के बाद क्या होता है, इस पे विराम लग जाता है और उसके बाद क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाता है, टेम्परेचर इंक्रीजेज विद हाइट। फिर 50 किलोमीटर तक ये ट्रोपो, ट्रोपोस्फेयर वाली लेयर रहती है और टेम्परेचर जो है वो घटना शुरू हो जाता है, मतलब बढ़ना शुरू हो जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और कहाँ तक बढ़ता है, 0 डिग्री सेल्सियस तक ये बढ़ता चला जाता है। तो माइनस एटी डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस पे वापस चला जाता है। देन आता है हमारा स्ट्रेटोपॉज, जो कि स्ट्रेटोस्फेयर को और मीजोस्फेयर को दोनों को अलग करता है। क्या करता है, यहाँ से टेम्परेचर फिर से घटना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे टेम्परेचर घटना शुरू हुआ, फिर यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ना शुरू हुआ, फिर से यहाँ पे घटना शुरू हुआ, ऑल्टरनेटिवली हो रहा है ये, ठीक है। अब यहाँ पे टेम्परेचर घट रहा है, 80 किलोमीटर तक इसकी रेंज होती है। मीजोस्फेयर कहाँ तक पाया जाता है, अर्थ के सरफेस से 80 किलोमीटर तक मीजोस्फेयर पाया जाता है। यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो फिर से घटना शुरू हो जाएगा और उसके बाद ये कहाँ तक घटेगा, माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक ये टेम्परेचर इसका घटना शुरू हो जाएगा। तो इसका मतलब ये जो लेयर है, मीजोस्फेयर वाली जो लेयर है, ये कोल्डेस्ट लेयर है, ठीक है, सबसे ठंडी लेयर होती है ये, क्योंकि इसके ऊपर भी जब टेम्परेचर जैसे जैसे हाइट जाती है तो टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो मीजो, मीजोपॉज के बाद टेम्परेचर फिर से बढ़ना शुरू हो जाता है हाइट से। सो यहाँ पे क्या हुआ, ऑल्टरनेटिवली चल रहा है, पहले हाइट, हाइट के साथ टेम्परेचर कम हो रहा है, फिर हाइट के साथ टेम्परेचर बढ़ रहा है, फिर हाइट के साथ टेम्परेचर कम हो रहा है, फिर हाइट के साथ टेम्परेचर बढ़ रहा है। तो सबसे कम टेम्परेचर कहाँ पे है, मीजो, मीजोस्फेयर में, या फिर बोलो कि मीजोपॉज तक।
कहाँ तक टेम्परेचर आ जाता है यहाँ पे? माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक। और जो मीटियोर्स हैं, ये 90% मीटियोर्स तो मीजोस्फेयर के अंदर आके ही बर्न आउट हो जाते हैं, ठीक है। मीजोस्फेयर के बाद आ गया हमारा आयंस वाली लेयर, जहाँ पे आयंस होते हैं, ठीक है। तो ये इसको बोलते हैं आयनोस्फेयर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, देखो यहाँ पे plus minus plus minus ions हैं, यहाँ पर आयंस है। तो ये क्या आयंस क्या करते हैं, रेडियो वेव्स जो यहाँ पे एंटीने लगा रखे हैं हमने, बड़े बड़े एंटीने, वो यहाँ पर सिग्नल्स भेजते हैं और रेडियो वेव्स जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाती हैं, क्योंकि रेडियो वेव्स की वेवलेंथ बड़ी है। सो यहाँ पे पार्टिकल्स क्या करते हैं, रिफ्लेक्ट बैक कर देते हैं रेडियो वेव्स को और कम्युनिकेशन यहाँ पर पॉसिबल करवाते हैं। सो कम्युनिकेशन क्यों पॉसिबल हो रहा है, आयनोस्फीयर की वजह से। यहाँ पे टेम्परेचर फिर से हाइट के कारण, हाइट के जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है, जैसे जैसे हाइट बढ़ रही है वैसे वैसे टेम्परेचर भी बढ़ रहा है। देन आ गया भाई यहाँ पे थर्मोस्फेयर भी इसी का ही पार्ट रहता है। सो अगर क्वेश्चन आए कि थर्मोस्फेयर की रेंज कितनी, तो 80 किलोमीटर से 600 किलोमीटर के बीच में थर्मोस्फेयर पाया जाता है। यहाँ पे बहुत ही ऊपर है ये, तो हमने, हमें पता है कि लाइट गैसेस जो हैं वो राइज करेंगी, तो सबसे लाइट गैसेस ही पाई जाती हैं। सबसे लाइट गैसेस कौन सी है हमारी, हीलियम, हाइड्रोजन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या पाया जाता है थर्मोस्फेयर के अंदर, हाइड्रोजन और हीलियम ही सबसे ज्यादा पाया जाता है। यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो जाता है, ठीक है, टेम्परेचर 1000 डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा हो जाएगा। अगर हम स्टडीज की माने तो दिन का टेम्परेचर इस 600 किलोमीटर्स पे दिन में 1400 डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है और रात में 225 डिग्री सेल्सियस तक भी चला जाता है, ठीक है। तो ये जो लेयर है ये सबसे गर्म लेयर होती है। देन आ गया हमारा आउटर मोस्ट लेयर। अगर आउटर मोस्ट लेयर का क्वेश्चन है तो कौन सी outer most layer, exosphere. Exosphere outer most layer है और इसकी थिकनेस सबसे ज्यादा है, 10,000 किलोमीटर तक ये पाया जाता है। और आउटर पार्ट ऑफ एग्जॉस्फेयर को बोलते हैं मैग्नेटोस्फेयर, ठीक है। सो ये बेसिकली एग्जॉस्फेयर क्या है, आउटर एटमॉस्फेयर और अर्थ के एटमॉस्फेयर की लास्ट लाइन, ठीक है। तो यहाँ पे एटमॉस्फेयर हो गया खत्म। अभी हम देखेंगे कि एटमॉस्फेयर के अंदर जो विंड्स हैं वो कैसे चल रही हैं। सो कुछ फोर्सेस एक्ट कर रहे होते हैं हर चीजों पे, तभी ऑब्जेक्ट्स जो है वो मूव करते हैं, ठीक है। हवा तभी चलती है जब ये तीन फोर्स जो हैं एक्ट करते हैं, ठीक है। ये तीनों फोर्स हवा की डायरेक्शन, हवा की मूवमेंट और स्पीड पे बहुत फर्क डालते हैं। फर्स्ट आ गया हमारा प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स, ठीक है। ये प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स का क्या मतलब है कि भाई प्रेशर का ग्रेडियंट बन रहा है, मतलब हमने फिजिक्स में भी देखा था कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से करंट जो है फ्लो करता था। सो, मैंने वहां पर भी बताया था कि हवा कैसे फ्लो करती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे, ठीक है।
तो ये क्या हो रहा है, प्रेशर का ग्रेडियंट बन रहा है, प्रेशर डिफरेंस है। हवा क्या कर रही है, ये इस हाई प्रेशर और लो प्रेशर के एरिया के प्रेशर को इक्वलाइज करने की कोशिश कर रही है। इस वजह से हाई प्रेशर की जो विंड है वो लो प्रेशर की तरफ अट्रैक्ट हो रही है, भागे जा रही है, भागे जा रही है। तो ये हो गया हमारा पहला प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स। देन आ गया Coriolis force. So Coriolis force बहुत बढ़िया चीज़ है, ठीक है। ये वो फोर्स है जो लगता है कि लगता है लेकिन लगता नहीं है, ठीक है। क्या होता है ना कि अर्थ की मूवमेंट की वजह से, मतलब स्पिन की वजह से, रोटेशन की वजह से सारे के सारे ऑब्जेक्ट्स जो हैं हमें लगता है कि अपने ट्रू पाथ से डिफ्लेक्ट हो रहे हैं, अपने ट्रू पाथ से वो कहीं और जाते हुए हमें दिखते हैं। सो साइंटिस्ट ने बताया कि ये क्यों होता है, ये कोरियोलिस फोर्स की वजह से होता है। ठीक है, तो कोरियोलिस फोर्स किसकी वजह से हो रहा है, रोटेशन ऑफ अर्थ की वजह से, ठीक है। सो मैंने आपको बताया था कि अर्थ जो है वो दो हेमिस्फीयर में पाई, दो हेमिस्फीयर में डिवाइडेड है। एक हो गया हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, एक हो गया हमारा सदर्न हेमिस्फीयर। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में चीजें जो हैं वो डिफ्लेक्ट होती हुई दिखती हैं राइट साइड में, ठीक है, और सदर्न हेमिस्फीयर में लेफ्ट साइड में। क्यों, किसकी वजह से, कोरियोलिस फोर्स की वजह से। देन आ गया फ्रिक्शनल फोर्स। फ्रिक्शनल फोर्स क्या है? फ्रिक्शनल फोर्स तो भाई दो सरफेसेस के बीच में लगता है, और फ्रिक्शनल फोर्स क्या करता है, स्पीड को कम करता है। तो फ्रिक्शनल फोर्स का यहाँ पे भी यही काम है कि विंड की स्पीड को कम करना, ठीक है। और फ्रिक्शनल फोर्स की वजह से डायरेक्शन भी चेंज होती है। देन ये आ गई हमारी प्लेनेटरी विंड्स, जिनको हम प्रिवेलिंग विंड्स भी बोलते हैं। प्रिवेलिंग विंड्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये पूरे साल प्रिवेल करती है, पूरे साल रहती हैं, इसकी वजह से इनको प्रिवेलिंग विंड्स बोलते हैं। तीन टाइप की प्लेनेटरी विंड्स है। प्लेनेटरी विंड्स, अ, क्या मतलब है कि ये पूरे प्लेनेट पे घूमती है, ये परमानेंट विंड्स होती हैं, पूरे प्लेनेट, प्लेनेट के लेवल पे ये विंड्स चलती हैं, ठीक है। जो ग्लोबल लेवल पे विंड्स चलती हैं उनको प्लेनेटरी विंड्स बोलते हैं। तीन टाइप की हैं ये, ट्रेड विंड्स, पोलर विंड्स और वेस्टर्लीज, ठीक है। कन्वेंशन के अनुसार हम क्या करते हैं कि जहाँ से विंड्स जो है वो ओरिजिनेट होती है उसी डायरेक्शन में उसका नाम होता है। जैसे कि अगर वेस्ट से विंड चल रही है, वेस्ट से ईस्ट चल रही है, तो इसको बोलेंगे वेस्टर्लीज। अगर ईस्ट से वेस्ट चल रही है तो बोलेंगे ईस्टर्लीज, ठीक है। तो ये हमें बता देता है कि विंड जो है वो कहाँ से आ रही है, नाम ही बता देता है कि विंड कहाँ से आ रही है। सो क्वेश्चन आएगा आपके पास कि प्लेनेटरी विंड्स को है, कौन कौन सी, इनमें से कौन सी प्लेनेटरी विंड नहीं है। तीन दे देंगे आपको ये, trade wind, polar wind, westerlies, चौथी आपको कोई भी दे देंगे। एग्जांपल ले लो चिनूक, और आपसे पूछ लेगा इनमें से कौन सी प्लेनेटरी विंड्स नहीं है, तो आपको आंसर पता चल जाएगा कि चिनूक है। और ये विंड्स जो है वो चल क्यों रही है? ये चल इसलिए रही है ताकि एटमॉस्फेयर को इक्वलाइज कर सकें, ठीक है। एटमॉस्फेयर को इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम में रखने के लिए ये सारी विंड्स जो है वो चलती हैं, ठीक है। जैसे कि ये आ गया हमारे ट्रेड विंड्स, कहाँ से चल रही हैं ये, इसकी डायरेक्शन कहाँ है, नॉर्थ ईस्ट से साउथ वेस्ट।
ठीक है, और नॉर्दर्न हेमि-, ये सदर्न हेमिस्फेयर में साउथ ईस्ट से नॉर्थ वेस्ट पे, ठीक है। और जहाँ पे ट्रेड विंड्स मिलती हैं उसको बोलते हैं intercontinental, sorry inter tropical convergence zone, ठीक है। I T C Z inter tropical convergence zone, जहाँ पे ये साइड साइड ट्रेड विंड्स मिलती हैं। अब ये जो I T C Z होता है इसको भी यहाँ पर समझने की कोशिश करो कि ये क्या है। I T C Z जो है वो सन की मूवमेंट पे डिपेंड करता है, सन की मूवमेंट पे डिपेंड करता है ये, ठीक है। I T C Z जो है सन की मूवमेंट पे डिपेंड करता है। जैसे जैसे सन ऊपर नीचे जाता है वैसे वैसे I T C Z जो है वो ऊपर या नीचे जाता है, ठीक है। और इस I T C Z की वजह से क्या होता है, मानसून आता है, ठीक है, मानसून भी आता है, मानसून को इफेक्ट करता है ये I T C Z, ठीक है। तो आइडियल केसेस के अंदर ये इक्वेटर पे मिलनी चाहिए थी, लेकिन ये इक्वेटर से पाँच डिग्री नॉर्थ पे मिलती हैं जाके, ठीक है। तो I T C Z की लोकेशन भी पूछ सकता है आपसे, तो पाँच डिग्री नॉर्थ आपको लगा के आ जाना है। और ये सन की मूवमेंट को फॉलो करता है I T C Z. Next हमारी जो ट्रेड विंड्स है वो वेस्टर्लीज हैं, जो कि वेस्ट से आ रही हैं। Then polar easterlies हैं जो ईस्ट से आ रही हैं। नेक्स्ट ये हमारा डोलड्रम्स है। डोलड्रम्स क्या है भाई, ये इक्वेटोरियल लो प्रेशर जोन है, ये इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है, मतलब इक्वेटर के पास एक ये लो प्रेशर बेल्ट है। लो प्रेशर ही होगा क्योंकि हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे ही तो जाएगी चीज़ें, विंड जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे जाती है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे लो प्रेशर है और इक्वेटर के पास है तो इक्वेटोरियल लो प्रेशर है। सो डोलड्रम क्या है, इक्वेटोरियल लो प्रेशर है, जहाँ पे ये नॉर्थ ईस्ट की जो ट्रेड विंड्स हैं साउथ, अ, ईस्ट की ट्रेड विंड से आके मिलती हैं, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट की ट्रेड विंड्स जो है वो साउथ ईस्ट की ट्रेड विंड से आके मिलती हैं, वो वहाँ पे ये रीजन बनता है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट का, उसको हम डोलड्रम कहते हैं। क्यों बोलते हैं इसको डोलड्रम? क्योंकि यहाँ पे जो विंड्स है बहुत स्लो चलती हैं, स्लो विंड्स चलती हैं और काम एटमॉस्फेयर रहता है, ठीक है, काम एटमॉस्फेयर रहता है इनका। I T C Z इसको मतलब ये जो डोलड्रम्स हैं ये I T C Z ही हैं, ठीक है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। तो इसका मतलब इनकी, अ, लोकेशन कहाँ पे होगी, फाइव डिग्री नॉर्थ से लेकर फाइव डिग्री साउथ के बीच में, ठीक है, फाइव डिग्री नॉर्थ से फाइव डिग्री साउथ तक ये डोलड्रम रहते हैं, मतलब I T C Z भी यही रहता है, ऊपर नीचे रहेगा, सन की मूवमेंट को ये फॉलो करेगा। नेक्स्ट आ गया हमारा हॉर्स लैटिट्यूड्स। हॉर्स लैटिट्यूड्स होते हैं हमारे बड़े ऊंचे वाले लैटिट्यूड्स जो कि थर्टी डिग्री नॉर्थ या फिर थर्टी डिग्री साउथ में मिलते हैं, ठीक है। हायर लैटिट्यूड्स हैं ये, यहाँ पे हाई प्रेशर रहता है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर हाई प्रेशर होता है तो वहाँ पे बादल नहीं होते हैं, बादल वहाँ होते हैं जहाँ पे लो प्रेशर होता है, ठीक है। लो प्रेशर होगा तो बारिश वहाँ होती है, हाई प्रेशर पे कभी भी बारिश नहीं होती है, ठीक है। हाई याद रखनी है, ये, ये रूल होता है, ठीक है। हाई प्रेशर पे कभी भी बादल नहीं होंगे, बादल नहीं होंगे तो रेन्स नहीं होंगी। अब रेन्स नहीं होंगी तो क्या होता था, यहाँ पे पानी नहीं होता था। लेकिन पुराने ज़माने में क्या होता था, जब यहाँ पर सेलर्स आते थे, इन लैटिट्यूड्स के अंदर सेलर्स आते थे, अ, घोड़े बेचने के लिए, तो इन लैटिट्यूड्स में पानी की कमी हो जाती थी।
उ- उस टाइम पे इतनी ज़्यादा शिप्स के शिप्स पे इतना ज़्यादा पानी स्टोर कर नहीं सकते थे, पानी की कमी होती थी, तो फिर सेलर्स को क्या करना पड़ता था, हॉर्सेस को पानी में फेंक देना पड़ता था, डंप कर देना पड़ता था। तो ये यहाँ पे डंप करते थे हॉर्सेस को, अ, समुद्र के अंदर फेंक देते थे, इस वजह से इनको बोलते थे हॉर्स लैटिट्यूड्स। देन आ गया भाई वेस्टर्लीज, ये और भी हायर लैटिट्यूड्स में पाए जाते हैं, ये वेस्ट से चलते हैं, ठीक है। तो और यहाँ पे क्वेश्चन पहले ही पूछा गया है कि roaring forties, furing fifties, shrieking sixties, ये फोर्टीज फिफ्टीज सिक्सटीज क्या है? 40 डिग्री लैटिट्यूड, 50 डिग्री लैटिट्यूड और 60 डिग्री लैटिट्यूड। इसका नाम क्यों है? क्योंकि यहाँ पे बहुत तेज हवाएँ चलती है, वेरी फास्ट, ठीक है। और जितना ऊंचे आप जाए जा रहे हो उतनी ही तेज हवाएं चल रही हैं। इसके 40 डिग्री में, 40 डिग्री साउथ, 40 डिग्री नॉर्थ के अंदर बहुत तेज हवा चल रही है, उससे ज़्यादा तेज हवा चल रही है 50 डिग्री साउथ, 50 डिग्री नॉर्थ में, और उससे तेज हवा चल रही है 60 डिग्री साउथ, 60 डिग्री नॉर्थ के अंदर। इस वजह से इनका नाम है roaring forties, furing fifties, shrieking sixties. वो ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा वेरिएबल है, ठीक है। इसका भी रीज़न क्या है, आपने देखा होगा वर्ल्ड मैप में अगर हम देखें, ये जो वर्ल्ड मैप है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लैंड मास ज़्यादा है, ठीक है। तो अगर यहाँ से हवा चल रही है तो भाई यहाँ पे लैंड मास पे आके रुक गई, ठीक है, यहाँ पे ऑब्स्टेकल आ गया, फिर यहाँ से चले तो ये ऑब्स्टेकल आ गया, फिर तो इतना बड़ा रशिया है, ऑब्स्टेकल आ गया। लेकिन सदर्न हेमिस्फीयर में क्या है, ये पूरा खाली पड़ा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पूरे साल बिना रुकावट के चलती हैं, ठीक है, पूरे साल बिना रुकावट के चलती हैं और बहुत ज़्यादा तेज़ चलती हैं। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वेरिएबिलिटी ज़्यादा है, सदर्न हेमिस्फीयर में वेरिएबिलिटी कम है, तो ये ज़्यादा तेज़ सदर्न हेमिस्फीयर में चलेंगी, ठीक है। तो हमने प्लेनेटरी विंड्स देख ली तीनों, अब हम देखते हैं ट्रेड विंड्स, जो कि तीसरी प्लेनेटरी विंड है, है ना। अभी हमने हॉर्स लैटिट्यूड्स वाला देखा, वेस्टर्लीज देखे, ईस्टर्लीज देखे, ट्रेड विंड्स देखते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो ट्रेड विंड्स हैं वो सबसे ज़्यादा रेगुलर है, मोस्ट रेगुलर है तीनों के तीनों प्लेनेटरी विंड्स के अंदर, ठीक है। वेस्टर्लीज, ट्रेड विंड्स और तीसरा ईस्टर्लीज, इन तीनों, इन तीनों में सबसे ज़्यादा जो कॉन्टिन्यूअस हैं वो है कौन सी, ट्रेड विंड्स। अभी जो ट्रेड विंड्स होती हैं ये बहुत ही ज़्यादा पिकुलर चीज़ दिखाती हैं कि ये एक तो कांस्टेंट होती है डायरेक्शन में, कंटिन्यूअस है, पूरे साल एक ही दिशा में चलती है, कांस्टेंट डायरेक्शन है इनकी, डायरेक्शन कांस्टेंट है। और डायरेक्शन है कहाँ से कहाँ तक, कहाँ पे ये कॉन्टिनेंट से दूर जा रही होती हैं विंड्स, ठीक है, कॉन्टिनेंट से दूर जा रही होती हैं, ये ऑफ शोर है, ठीक है। ऑफ शोर का क्या मतलब है, ऑफ शोर का मतलब है तट से दूर, ठीक है, तट से दूर जा रही हैं ये। अगर ये तट से दूर जा रही हैं तो इसका मतलब ये पानी को ये जो है वो दूर लेके जा रही है हवा, ठीक है। तो अगर ये पानी को दूर लेके जा रही हैं तो यहाँ पे बादल नहीं बनते हैं, ठीक है।
यहाँ पे बादल बनने नहीं देती हैं ये विंड्स, क्योंकि ये क्या कर रही हैं, दूर लेके चली जाती हैं बादलों को, दूर लेके चली जाती हैं बादलों को, दूर लेके चली जाती हैं, दूर लेके चली जाती हैं, दूर लेके चली जाती हैं, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, वेस्ट कोस्ट के ऊपर सबसे ज्यादा डेजर्ट्स पाए जाते हैं ट्रेड विंड्स के कारण, ठीक है। तो आप कितने भी जो बड़े-बड़े डेजर्ट हैं, दुनिया के बड़े डेजर्ट जो हैं वो वेस्ट कोस्ट पे मिलेंगे। आप इंडिया में भी देखोगे तो जो थार डेजर्ट है या फिर गुजरात का डेजर्ट है वो कहाँ पे है, वेस्ट में है, क्योंकि जो ट्रेड विंड्स हैं वो तट से दूर लेके जा रही हैं सारी चीज़ों, अ, सारे, अ, बादलों को दूर लेके जा रही हैं। अब बादल दूर चले जाएंगे तो बारिश होगी नहीं, बारिश नहीं होगी तो फिर क्या होगा, रेगिस्तान बनेगा। तो रेगिस्तान कहाँ पे होते हैं, कॉन्टिनेंट्स के वेस्ट कोस्ट पे, ठीक है। तो यहाँ पे हम मेजर डेजर्ट भी देख लेते हैं, आपसे पूछा जा सकता है, जैसे कि मोहेव डेजर्ट है कैलिफोर्निया का, सोनोरान डेजर्ट है, अ, ये कहाँ पे है, सेंट्रल, अ, ये मैक्सिको और ये नीचे वाले यूएस के नीचे और से, अ, इसके बॉर्डर पे, मैक्सिको के बॉर्डर पे ये सोनोरान डेजर्ट होता है, मोहेव डेजर्ट यूएसए के अंदर। देन सहारा डेजर्ट अफ्रीका के अंदर। क्वेश्चन कभी पूछ भी सकता है कि सहारा डेजर्ट जो है वो कौन सी कंट्री से नहीं गुजरता है, तो बहुत आसान क्वेश्चन देंगे आपको, सिर्फ एक बार मैप की सीरीज देखनी है, ठीक है। मैप्स की सीरीज में आपको देख लेना है कि, अ, स-, अफ्रीका में कौन-कौन सी कंट्री आती है, ठीक है। देन आगे एटाकामा डेजर्ट, एटाकामा डेजर्ट भी देखो कहाँ पे है, साउथ अमेरिका के अंदर और इधर बिल्कुल वेस्ट कोस्ट में। कालाहारी डेजर्ट, नामीबिया डेजर्ट कहाँ पे, साउथ अफ्रीका के अंदर। देन ग्रेट ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट, फिर अरेबियन डेजर्ट, टाकला मकान डेजर्ट, यहाँ पे थार डेजर्ट भी है, फिर Gobi desert, then central Asian desert, ठीक है। तो दो हो गई हमारी, तीसरी देखेंगे अब हम। अच्छा, ये सारे के सारे माउंटेन्स हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे आपको बताऊं, ठीक है, ये जो माउंटेन्स है, एक और चीज़ होती है कि ये जो डेजर्ट है, डेजर्ट का दो कारण है। एक तो मैंने आपको बता दी ऑफशोर विंड्स, दूसरे ये माउंटेन्स भी कारण होते हैं, ठीक है। माउंटेन्स क्या करते हैं, एक साइड पे बारिश करवाते हैं, एक साइड पे बारिश करवाते नहीं है, तो जहाँ पे बारिश नहीं करवाते हैं वहाँ पे भी डेजर्ट हो जाता है। सो ये जो डेजर्ट है यहाँ पे है, ये वाला डेजर्ट इन माउंटेन रेंजेस के इधर, ठीक है। यहाँ पे तो बारिश हो रही है लेकिन यहाँ पे बारिश हो नहीं रही है, है ना। सो इतना बड़ा यहाँ पे अमेज़न फॉरेस्ट है और यहाँ पर बिल्कुल रेगिस्तान है, कहीं धूप कहीं छाया, हे भगवान तेरी माया। सो ये सारे के सारे, अ, माउंटेन रेंजेस देख लेते हैं। जैसे ये क्या है, रॉकीज हैं। ये क्या है, एपलेशियन माउंटेन्स। ये क्या है, सिएरा मेडारा, ठीक है, सिएरा नेवाडा, और ये है सिएरा मेड्रा, ठीक है। तो ये कहाँ पे है, मैक्सिको के अंदर है सिएरा मेड्रा, और यहीं पे ही सोनोरान डेजर्ट भी है, ठीक है, इधर। देन ये कौन सी माउंटेन रेंज है, ये एंडिस माउंटेन रेंज है, एंडिस माउंटेन रेंज। देन ये क्या है, ये हमारी पाइरीन्स है, ठीक है, पाइरीन माउंटेन रेंज, पाइरीन्स, देन यहाँ पे हमारे एल्प्स हैं, ये हमारे ऑल्टस माउंटेन्स है, ठीक है, ये हमारा ऑल्टस माउंटेन्स है। ये हमारा ड्रेकन्सबर्ग माउंटेन्स, ठीक है, ड्रेकन्सबर्ग माउंटेन्स, और इसको क्या बोलते हैं, ड्रेकन्सबर्ग पैसेज, ठीक है, ये पैसेज कौन सा है, ड्रेकन्सबर्ग पैसेज है। फिर ये, ये हमारा माउंट रुवे, रुवेनजोरी, माउंट रुवेनजोरी। देन ये बहुत इंपॉर्टेंट माउंटेन्स जो कि यूरोप को एशिया से अलग करते हैं, उराल माउंटेन्स। देन ये ऑल्टाई माउंटेन्स, ठीक है, ऑल्टाई माउंटेन्स मंगोलिया और चाइना का बॉर्डर डिसाइड करते हैं ये ऑल्टाई माउंटेन्स। ये तो हमें पता ही है, ग्रेट हिमालयाज, ठीक है, या फिर हिमालयन हिमालयाज ही बोल दो। ये क्या है हमारी कराकोरम रेंज है ये। देन ये क्या है, टियान शान माउंटेन्स। ये हमारा हिंदू कुश है, ठीक है, हिंदू कुश। ये हमारे कॉकसस हैं, कॉकसस माउंटेन्स। ये हमारे टॉरस माउंटेन्स हैं, टॉरस माउंटेन्स। और ये ईरान वाली जो बाउंड्री बना रहे हैं, ईरान वाली बाउंड्री कौन सी बना रहे हैं, ये है हमारे जाग्रोस माउंटेन्स, ठीक है, जाग्रोस माउंटेन्स। ये तो आपको पता ही है, ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट है ना, वेस्ट में वेस्टर्न घाट, ईस्ट में ईस्टर्न घाट, ठीक है, उल्टा बता दिया क्या, हाँ, ये क्या है हमारे ईस्टर्न घाट और ये हमारे वेस्टर्न घाट, ठीक है, ठीक है। और ये है हमारी भाई ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज के ऊपर कि कहाँ पे है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, तो ये हमारी ऑस्ट्रेलिया के अंदर। और ये last important mountain McDonnell range, ठीक है, मैकडोनल्ड रेंज। ये, ये आपको एक बार दिमाग लगा के फिर से एक बार देख लेना है, खुद से एक बार, अ, ट्राई करना है पूरे मैप को आंख बंद करके, मतलब ये दो बार आप खुद कर लोगे ना, तीसरी बार तो आपको मतलब लाइफ टाइम याद हो जाएगा सारे माउंटेन्स कहाँ कहाँ पर है, ठीक। देन हम सेल के बारे में बात कर रहे थे ना, हमने वेस्टर्लीज कर लिया था, ट्रेड विंड्स कर लिया था, ईस्टर्लीज रहता था। ईस्टर्लीज जो है वो पोलर सेल है और बहुत वीकेस्ट है ये, ठीक है, इस वजह से जो पोलर ईस्टर्लीज होती हैं बहुत स्लो, बहुत हाई, हाईली वेरिएबल रहती हैं, ठीक है, बहुत वेरिएबल, वेरिएबिलिटी आती है इनमें। लेकिन सदर्न हेमिस्फीयर में फिर से वही बात आ जाती है कि सदर्न हेमिस्फीयर में लैंड मास है नहीं, सिर्फ समुद्री समुद्र है, तो ज़्यादा यूनिफॉर्म रहता है। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्योंकि लैंड और वाटर का ज़्यादा मिक्सचर है, तो पोलर ईस्टर्लीज जो है वो ज़्यादा वेरिएबल रहती हैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर।
तो ये प्लेनेटरी मोशन तो हमने कर ली, प्लेनेटरी विंड्स तो कर ली, लोकल विंड्स भी बहुत बार पूछी जाती हैं, ठीक है। दो टाइप की विंड्स होती हैं भाई, एक वार्म और एक कोल्ड। जो गर्म विंड को वार्म बोल दिया, ठंडी वाली को कोल्ड बोल दिया। सो इनकी लोकेशंस पूछ लेते हैं, ठीक है। जैसे कि चिनूक है, चिनूक को स्नो ईटर बोलते हैं, कहाँ पे आते हैं? रॉकीज के पास, ठीक है। तो जैसे हमने यहाँ पे रॉकीज पढ़े थे, ठीक है, इस रॉकीज के यहाँ से आती है ये चिनूक विंड्स, इधर चिनूक विंड्स चलती हैं एकदम गरम गरम और पूरी स्नो को पिघला देती है, इसलिए इसको स्नो ईटर बोलते हैं। देन फोन एल्प्स यूरोप के अंदर, ठीक है, यहाँ पर ये एल्प्स जो है यहाँ पर चलती है कौन सी विंड? फोन, ठीक है, फोन वाली विंड चलती है। देन जोंडा अर्जेंटीना में चलती है ये, एंडीज के पास चिले, ठीक है, यहाँ पर ये कहाँ पे चलेगी? जोंडा, यहाँ पे जोंडा चलती है, गर्म हवा। Then Santa Ana USA California के अंदर, ठीक है, तो इधर की साइड में सांटा आना चलती है, इधर सांटा आना चलेगी। देन बर्ग कहाँ चलती है? साउथ अफ्रीका के अंदर, ये यहाँ पर चलेगी क्या? बर्ग, इधर बर्ग चलती है, ठीक है। देन योमा जापान के अंदर चलती है भाई। सिरोको नॉर्थ अफ्रीका के अंदर, खामसिन इजिप्ट के अंदर, हरमटन को बोलते हैं द डॉक्टर, सहारा से घाना तक चलेगी, गिनी कोस्ट तक चलती है। ब्रिकफील्डर ऑस्ट्रेलिया के अंदर, सामुन ईरान, नॉर्वेस्टर न्यूजीलैंड, लिविश अल्जीरिया मोरक्को स्पेन में चलेगी। देखो लिविश कैसे चलती है, यहाँ से अल्जीरिया मोरक्को से ये स्पेन में चली जाती है, ठीक है। सो कहाँ से इधर चलती है यूं, सो क्या करेगी देखो ये, ये क्या है, कौन सी सी है ये? मेडिटरेनियन सी। और ये कहाँ जा रही है? ये लिविश, ये पूरा कॉन्टिनेंट पार कर रही है, ठीक है, मोरक्को अल्जीरिया से होती हुई मेडिटरेनियन सी से मॉइस्चर उठा रही है और स्पेन में क्या कराएगी फिर? बारिश करा देगी और लाल लाल हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि ये क्या है, रेत लेके आती है ना यहाँ से, सो यहाँ पर रेड रेन करवा देगी, ये लाल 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 हो जाएगा सब कुछ, एटमॉस्फेयर एकदम लालम लाल हो जाएगा। किसकी वजह से? इन लिविश की वजह से। देन काराबुरान, काराबुरान सेंट्रल एशिया में चलती है ये यहाँ पर, ठीक है, ये, ये, ये काराबुरान चलेगी इधर, ठीक है। देन नॉर्थ अमेरिका में हॉट डस्टी ब्लैक रोलर चलता है। काल बैसाखी तो भाई इंडिया में चलती है, बहुत आसान है, ये सबको पता होगा। देन सी ब्रीज हमारी कोल्ड होती है और लैंड ब्रीज हमारी वार्म होती है। लैंड ब्रीज मतलब जो, अगर मैं आपको ये बताऊं कि ये लैंड है और ये सी है, ठीक है, तो सी से चलने वाली जो हवा है उसको बोलेंगे सी ब्रीज, जो लैंड से सी में जाने वाली हवा है उसको बोलेंगे लैंड ब्रीज। सो लैंड से जो चल रही है वो तो ये तो गर्म होती है लैंड, तो यहाँ पे क्या होगा, ये तो वार्म गर्म होगी, लेकिन सी ठंडा होता है, सो यहाँ से आने वाली हवा क्या होगी, ठंडी होगी। देन नेक्स्ट ठंडी हवा ब्लिजर्ड, जो कि कनाडा में साइबेरिया से आती है, ठीक है। ये क्या है, यहाँ से आएगी, ये साइबेरिया से, ये ठीक है, ये वाले यहाँ से आएगी, इधर आएगी, फिर कनाडा में जाएगी, ठीक है। किधर, क्या नाम है इसका, ब्लिजर्ड, ठीक है, ठंडी ठंडी हवा ब्लिजर्ड। देन बोरा यूगोस्लाविया के अंदर, पहले यूगोस्लाविया वो करता था यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे बोरा चलती है। देन सदरली बस्टर ऑस्ट्रेलिया में, परगा रशिया या टुंड्रा रीजन के अंदर, मारीन फ्रांस में, Cape Doctor South African coast, Levant Spain के, लिवांट बहुत बार पूछा जाता है, लिवांट और मिस्ट्रल बहुत बहुत मतलब एग्जामिनर का फेवरेट है ये दोनों, लिवांट और मिस्ट्रल। लिवांट स्पेन में, मिस्ट्रल जो है वो राइन वैली, ठीक है, फ्रांस से मेडिटरेनियन जाती है ये ठंडी हवा। जो यहाँ पे एटमॉस्फेयर खत्म होता है, अब चलते हैं बादलों के ऊपर, ठीक है। तो क्लाउड होते क्या हैं, सबको पता है, बादल जो है वो बारिश कराते हैं। तो बादल जो है वो स्मॉल वाटर ड्रॉपलेट्स के बहुत बड़े-बड़े मासेस हैं, ठीक है, ये बारिश करवाते हैं, ठीक है। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको अभी पता चलेगी कि सारे बादल जो है वो बारिश नहीं करवाते हैं। बादलों को हम हाइट के अकॉर्डिंग क्लासिफाई करते हैं कि जो सबसे ज़्यादा हाइट में क्लाउड्स होते हैं सिक्स टू ट्वेंटी किलोमीटर्स, वो होते हैं high clouds. Middle clouds two four, two point five से सिक्स किलोमीटर, जैसे कि ये अर्थ का सरफेस है, तो सबसे ऊपर कौन से पाए जाते हैं, हाई क्लाउड्स, सिक्स से ट्वेंटी किलोमीटर्स की ये रेंज होती है, डिस्टेंस होता है अर्थ के सरफेस से। देन मिडल क्लाउड्स जो है वो टू पॉइंट फाइव से सिक्स किलोमीटर्स तक रहेंगे। देन लो क्लाउड जो है वो ढाई किलोमीटर तक ही रहते हैं। और एक होते हैं वर्टिकल क्लाउड्स, ठीक है, ये तो ऐसे पाए जा रहे हैं, ऐसे पाए जा रहे हैं, ऐसे पाए जा रहे हैं। एक क्लाउड्स होते हैं जो कि ऐसे ऐसे पाए जाते हैं, ठीक है, वर्टिकल क्लाउड्स पाए जाते हैं, जो कि कहाँ तक इनका वर्टिकल एक्सटेंड होता है, नौ नौ किलोमीटर तक इनका वर्टिकल एक्सटेंड भी होता है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लाउड्स से, ठीक है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लाउड जो है इनको लैटिन नेम्स दिए गए हैं कि सिरस, क्यूमुलस, स्ट्रेटस, एल्टो, निम्बस, ये पांच नाम है। इसी के ऊपर सारे के सारे टर्मिनोलॉजी जो है वो क्लाउड्स की डिपेंड करती है। जैसे कि सिरस हो गए, सिरस वो क्लाउड्स होते हैं जो कि बहुत हाई ऑल्टीट्यूड पे होते हैं, सबसे ज्यादा हाई अल्टीट्यूड पे सिरस क्लाउड्स होते हैं, फेदर लाइक होते हैं। क्यूमुलस क्लाउड्स वो होते हैं जो कि एक हीप, गठरे की तरह रहते हैं, ठीक है, गठरे की तरह रहेंगे और फ्लैट बेसिस होंगे, राउंड टॉप होंगे। जैसे ये ऐसे हम क्लाउड्स बनाते थे ना, फ्लैट बेस राउंड टॉप, ये क्यूमुलस जैसे हैं, ठीक है। देन हो गया स्ट्रेटस। स्ट्रेटस मतलब ये सीधे सीधे क्लाउड्स होते हैं, ठीक है, ये सीधे सीधे शीट लाइक क्लाउड्स होंगे, ये सीधे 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 क्लाउड होंगे, लेयर के टाइप के होंगे। ऑल्टो होते हैं मिडल लैटिट्यूड्स वाले, और रेन क्लाउड्स होते हैं हमारे निम्बस, ठीक है, रेन क्लाउड्स को हम निम्बस क्लाउड्स कहते हैं। अब देखो इन सबसे ही मिलके बन रहा है ये रेन क्लाउड है निम्बस, और ये क्या है, क्यूमुलस टाइप है। क्यों? क्योंकि इसका बेस जो है वो स्ट्रेट है और ऐसे ही हीप जैसा बन रहा है। सो ये क्लाउड जो है वो इन, इन सारे वर्ड से ही बनेंगे, सीरस, क्यूमुलस, स्ट्रेटो, सारे जो नाम है इन पांचों से मिलके बनेंगे, ठीक है। तो क्यूमुलोनिम्बस क्या है, जिसका बेस जो है वो फ्लैट है और ऐसे ये हीप जैसा बन रहा है, तो क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड्स। Then निम्बोस्ट्रेटस, ठीक है, ये स्ट्रेट स्ट्रेट की लेयर से बना हुआ है ये क्लाउड्स, ठीक है। निम्बो क्यों है? क्योंकि बारिश करवा रहा है। देन हो गया एल्टोस्ट्रेटस, कि भाई मिडल, एल्टो मतलब मिडल एल्टीट्यूड में, स्ट्रेटस मतलब स्ट्रेट है, ठीक है, स्ट्रेट दिख रहा है ना, स्ट्रेट क्लाउड्स हैं और मिडल एल्टीट्यूड में है। क्यूमुलोनिम, ये ऑल्टो निम क्यूमुलस, ऑल्टो क्यूमुलस मतलब, ऑल्टो मतलब मिडल लैटिट्यूड्स में है, क्यूमुलस मतलब गठरी जैसे हैं, ठीक है, तो मिडल लैटिट्यूड्स में और गठरी जैसे हैं, ठीक है, स्ट्रेट नहीं है, गठरी जैसे हैं। देन सिरोस्ट्रेटस, बहुत आसमान में बहुत ऊंचे हैं और स्ट्रेट हैं, ठीक है, स्ट्रेट हैं, ठीक है, सिरस क्लाउड्स, ठीक है भाई, सिरस मतलब बहुत ही ऊंचे ऊंचे क्लाउड्स हैं ये, ठीक है, ऐसे हवा में ऐसे ऐसे आपको आसमान में बनते हुए दिखते हैं cirrus clouds. Then cirro cumulus clouds, cirro मतलब बहुत ऊपर है, क्यूमुलस मतलब ऐसे गठरी टाइप के क्लाउड्स जो कि एटमॉस्फेयर में बहुत ऊंचे हैं, ठीक है। देन ये आ गया हमारे क्यूमुलस क्लाउड्स, हीप लाइक, ठीक है। इनमें से ये क्यूमुलोनिम्बस और निम्बोस्ट्रेटस यही दोनों हैं जो कि बारिश करवाते हैं। ये जो एल्टो क्यूमुलस क्लाउड्स हैं, ये जो एल्टो क्यूमुलस क्लाउड्स हैं, ये इनको वूल पैक क्लाउड्स भी बोलते हैं, ठीक है, वूल पैक क्लाउड्स बोलते हैं या फिर शीप क्लाउड्स बोलेंगे, शीप क्लाउड्स। और कभी इनकी डिटेल पूछ ली कि भाई हाई क्लाउड्स हैं, सिरस, सिरोक्यूमुलस, सिरोस्ट्रेटस, जहाँ पे भी ये सिरस है, सिरो लिखा हुआ है, इसका मतलब वो हाई क्लाउड्स है। हाइट कितनी है? 6000 से 12000 मीटर। सिरस क्लाउड्स जो है वो फेयर वेदर बताते हैं, ठीक है, सिरस क्लाउड्स हैं मतलब आसमान साफ है। सिरोक्यूमुलस जो है वो सैंड रिपल जैसे लगते हैं, ठीक है, सैंड रिपल्स जैसे लगते हैं, ऐसे लगता है कि सैंड रिपल्स जो है वो एट, एट, आसमान में है, ठीक है, जैसे कि ये ऐसा लग रहा है ना कि आसमान में रेत है, सैंड रिपल्स हैं, सैंड रिपल जैसे ये सिरोक्यूमुलस दिखते हैं। सिरोस्ट्रेटस तो ऐसा लगता है जैसे कि सन के पीछे हेलो है। हेलो क्या होता है, जैसे सन है, ठीक है, सन के पीछे ऐसे रिंग बन जाती है, ठीक है, सन के चारों तरफ, सन या फिर मून, ठीक है, मून और सन के बीच में ही ये हेलो बना लेते हैं, ठीक है, गोल स्ट्रक्चर बना लेते हैं ये ऐसे, और ये ट्रांसपेरेंट होते हैं, ठीक है, ये ट्रांसपेरेंट क्लाउड्स होते हैं। देन नेक्स्ट आ गया हमारा middle clouds, altostratus, alto cumulus. Height जो है वो 2000 से 6000 मीटर के बीच में।
देखो भाई ये एल्टोस्ट्रेटस जो है वो ग्रे क्लाउड्स होते हैं, ठीक है, ग्रे टाइप के होते हैं, ये सन को मून को ढक सकते हैं, ठीक है, ढक ढकने का इनमें क्षमता रहती है। एल्टोक्यूमुलस जो है मैंने आपको बता दिया, शीप क्लाउड्स या फिर वूल पैक क्लाउड्स उनको बोलते हैं। और क्यूमुलस हैं तो इसका मतलब क्या है, ये हीप लाइक होंगे, ठीक है, हीप लाइक होंगे ये। Then low clouds, low clouds मतलब स्ट्रेटस आएगा, स्ट्रेटस बिल्कुल यूनिफॉर्म लेयर के अंदर, ठीक है, यूनिफॉर्म लेयर्स में ये पाया जाता है स्ट्रेटस। हाइट क्या है 2000 मीटर तक यूनिफॉर्म लेयर्स में आएगा और ज़्यादा तेज़ बारिश नहीं करवाएगा, लेकिन झिरमिर सी बारिश करवा देगा, ड्रिजलिंग करवा देगा ये स्ट्रेटस। स्ट्रेटोक्यूमुलस जो है ये विंटर सीजन वाले क्लाउड्स होते हैं, ठीक है, विंटर सीजन में ये स्ट्रेटोक्यूमुलस आते हैं और क्लीन वेदर को ये इंडिकेट करते हैं, क्लीन वेदर है या फिर फेयर वेदर है, आसमान साफ है। ये होते हैं भाई बारिश कराने वाले सबसे जबरदस्त क्लाउड्स, काले बादल, ठीक है, डार्क क्लाउड्स, निम्बोस्ट्रेटस होते हैं हमारे काले बादल जो बारिश करवाते हैं। तो बिल्कुल काले हैं तो फिर भाई हमें पता है काले बादल क्या करते हैं कि सूरज की रोशनी को एकदम ढक देते हैं, एटमॉस्फेयर को क्या कर देते हैं, एकदम खुशनुमा कर देंगे और बारिश करवाएंगे। देन इंपॉर्टेंट टॉपिक आ गया भाई हमारा साइक्लोन। साइक्लोन क्या है? साइक्लोन क्या होता है? बवंडर, बवंडर, और इसका मेन चीज क्या है कि इसके बीचों बीच होता है लो प्रेशर, ठीक है, लो प्रेशर होता है, बहुत इंटेंस लो प्रेशर होता है और आसपास होता है high pressure, low pressure surrounded by high pressure from all sides, ठीक है। ये लो प्रेशर रीजन है, हाई प्रेशर रीजन के से सराउंडेड रहता है और फिर क्या होगा, गोल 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 बवंडर बन जाएगा, साइक्लोन बन जाएगा। और इसका अगर आपको कभी पूछ ले कि साइक्लोन जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कौन से डायरेक्शन में घूमते हैं और सदर्न हेमिस्फीयर में कौन से डायरेक्शन में घूमते हैं, तो आपको याद रखना है ये उल्टा वाला हिसाब। नॉर्थ में वो एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगे, साउथ में वो क्लॉकवाइज घूमेंगे, ठीक है। तो साइक्लोन जो है वो नॉर्थ के अंदर एंटी क्लॉकवाइज और साउथ के अंदर क्लॉकवाइज, ठीक है। इससे आपको याद भी आ जाएगा ठीक कैसे घूम रहे हैं ये, ठीक है। और ये जो बीचों बीच होती है साइक्लोन के बीचों बीच को बोलते हैं eye, eye of cyclone. Eye of cyclone में क्या होता है, यहाँ पे बादल नहीं होते हैं और एकदम शांत एटमॉस्फेयर होता है। तो आई ऑफ साइक्लोन में क्या होता है, एकदम क्लियर वेदर, शांत वेदर होता है। क्या होता है ना, जैसे कि अ, मान लो यहाँ पे आपका घर है, ठीक है, ये आपका घर है, सो यहाँ पे ब- बवंडर आ रहा है, तो क्या होगा, पहले आपको यहाँ पे रेनफॉल आएगी, तेज तेज रेनफॉल आएगी, फिर क्या होगा, एकदम से वेदर जो है वो क्लीन हो जाएगा, कुछ भी नहीं हो रहा है। इसका मतलब क्या है, आई ऑफ साइक्लोन आ गया है। आई ऑफ साइक्लोन के आने के बाद फिर से ये आई ऑफ साइक्लोन आगे चला जाएगा, फिर ये वाली पार्ट आएगा साइक्लोन का, तो फिर से तेज तेज बारिश होनी शुरू हो जाएगी। इस वजह से दो बार बारिश आती है, एक तो शांति से पहले और शांति के बाद।
दो टाइप से साइक्लोन आते हैं और साइक्लोन जो है वो दो टाइप के हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन और temperate cyclone. Tropical cyclone, temperate cyclone में क्या डिफरेंस है कि ये कौन से लैटिट्यूड्स में पाए जाते हैं, जिस लैटिट्यूड्स में ये पाए जाते हैं उन्हीं से इसका नाम है कि भाई ट्रॉपिकल साइक्लोन्स कहाँ पाए जाएंगे, 88 से 20 डिग्री नॉर्थ साउथ में, ठीक है। लेकिन टेम्परेट साइक्लोन टेम्परेट रीजन में पाए जाते हैं, मतलब हाई लैटिट्यूड्स में पाए जाते हैं, कहाँ पे 30 डिग्री नॉर्थ साउथ से 65 डिग्री नॉर्थ साउथ तक, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि ये टेम्परेट ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है वो एट इक्वेटर के पास है, तो यहाँ पे कोरियोलिस फोर्स जो है वो कम लगता है या फिर लगता ही नहीं है। कोरियोलिस फोर्स कम लगता है यहाँ पर या तो लगता ही नहीं है, क्योंकि कोरियोलिस फोर्स क्या होता है, जितना आप लैटिट्यूड से दूर जाओगे, ठीक है, इक्वेटर से जितना दूर जाओगे, जितना लैटिट्यूड का डिग्री ज़्यादा होगी उतना कोरियोलिस फोर्स ज़्यादा लगता है, ठीक है। जितना कम लैटिट्यूड होगा उतना कम कोरियोलिस फोर्स लगेगा। ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाते हैं और टेम्परेट साइक्लोन वेस्ट से ईस्ट की तरफ आते हैं। ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की स्पीड जो है वो 200 से 500 किलोमीटर, सॉरी स्पीड कह रहा हूँ, जो डायामीटर है ट्रॉपिकल साइक्लोन्स का डायमीटर 200 से 500 किलोमीटर तक का होता है। टेम्परेट साइक्लोन का डायमीटर 300 से 1500 किलोमीटर का होता है। ट्रॉपिकल साइक्लोन की जो बारिश होती है वो नॉन फ्रंटल होती है, टेम्परेट साइक्लोन की बारिश जो है वो फ्रंटल होती है। फ्रंटल का मतलब क्या है कि भाई यहाँ पे वार्म करंट्स और कोल्ड करंट्स आके मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे वार्म एयर करंट्स और कोल्ड एयर करंट जो है वो आके मिलते हैं तो बारिश होती है, ठीक है। वार्म और कोल्ड आके मिलते हैं इसलिए बारिश होती है, तो हो गया कौन से, टेम्परेट साइक्लोन्स। अब ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की एक बहुत ही ज़्यादा खास बात है, ये बहुत ज़्यादा खास बात है कि ये सिर्फ और सिर्फ ओशंस में मिलते हैं। जैसे ही ये लैंड पे आते हैं, लैंड पे आते ही गायब हो जाते हैं, ये अपनी एनर्जी लूज कर देते हैं लैंड पे आके। लेकिन टेम्परेट साइक्लोन्स जो हैं वो लैंड पे भी रहते हैं और ओशंस में भी रहते हैं। ट्रॉपिकल साइक्लोन सिर्फ समर में आते हैं, टेम्परेट साइक्लोन समर और विंटर दोनों में आते हैं। ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की कोई डेफिनेट लाइफ साइकिल नहीं है, जैसे ही ये लैंड पे आएंगे वैसे ही यूज्ड अप हो जाएंगे, डिसिपेट हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे। लेकिन टेम्परेट साइक्लोन्स जो है वो ज़्यादा टाइम लेते हैं भाई डिसिपेट होने में, और इनकी एक डेफिनेट लाइफ साइकिल होती है। तो ये हो गया हमारा साइक्लोन्स का टॉपिक खत्म। और टेम्परेट साइक्लोन्स के जो अलग अलग नाम है ये कभी कभी पूछ लिए जाते हैं कि टाइफून्स जो हैं वो साउथ चाइना सी में बोला जाता है, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स इंडियन ओशन में बोला जाते हैं, हरिकेन्स कैरेबियन सी के अंदर, tornadoes USA, willy willy northern Australia. So ये डिफरेंट नेम ऑफ साइक्लोन्स हैं जो जिस रीजन में ये बोले जाते हैं, ठीक है। साइक्लोन के बाद भाई एंटी साइक्लोन भी आ गया। अब देखो साइक्लोन से पूरा उल्टा जो है उस एंटी साइक्लोन हो जाएगा। साइक्लोन बारिश करवा रहा है, एंटी साइक्लोन बारिश नहीं करवाएगा, ठीक है। ये वो फिनोमेना है कि भाई बीच में हाई प्रेशर है।
और आसपास लो प्रेशर है, ठीक है। वहां पे उल्टा था कि बीच में लो प्रेशर था और आसपास हाई प्रेशर था, और मैंने आपको बताया था कि हाई प्रेशर वाले फिनोमिना में कभी बारिश होती नहीं है। बारिश कहाँ होगी? जहाँ पे लो प्रेशर होगा। सो ये एंटी साइक्लोन में क्या होगा? बारिश नहीं होगी, ठीक है, बारिश नहीं करवाएगा ये। इसी की वजह से इसको क्या बोलते हैं? वेदरलेस फिनोमिना, ठीक है। एंटी साइक्लोन को क्या बोलते हैं? वेदरलेस फिनोमिना। अब डायरेक्शन भी उल्टी हो जाएगी, ठीक है। हमने नॉर्थ और साउथ को किया था ना कि साइक्लोन क्या है, उल्टा घूमेगा। साइक्लोन जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में काउंटर क्लॉकवाइज घूमेगा, एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, लेकिन एंटी साइक्लोन उल्टा हो जाएगा। एंटी साइक्लोन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज घूमेगा और साउदर्न हेमिस्फीयर में एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। सो आपको एक ही याद करना है, साइक्लोन ही याद करना है, एंटी साइक्लोन तो सिर्फ आपको दिमाग में बैठ जाएगा, उल्टा ही दिमाग को सोचना है बस। नेक्स्ट छोटा सा टॉपिक है हमारा ओशन बेसिन, कि भाई ओशन का ये जो पूरा बेसिन है इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं ये हमें देखने हैं। सबसे पहले तो भाई कॉन्टिनेंटल शेल्फ देख लो। कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या है? ये कुछ नहीं है, कॉन्टिनेंट का ही एक्सटेंशन है, ठीक है। ये वो एक्सटेंशन है कॉन्टिनेंट का जो कि समुद्र के अंदर सबमर्ज्ड है, ठीक है, उसको बोलते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ। एवरेज विड्थ इसकी होती है 70 किलोमीटर्स, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं लिखूं तो ये 70 किलोमीटर्स तक की इसकी एवरेज विड्थ होती है। एवरेज स्लोप इसका 1 डिग्री का होता है, 1 डिग्री का इसका एवरेज स्लोप है। Total 8.6% of the total area of the ocean जो है वो continental 8.6% of the total area of the ocean जो है वो कॉन्टिनेंटल शेल्फ कवर करता है। सबसे ज़्यादा कॉन्टिनेंटल, कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है वो अटलांटिक ओशन की है। और ठीक है, ये हो गया हमारा कॉन्टिनेंटल शेल्फ। देन आ गया हमारा कॉन्टिनेंटल स्लोप। अब ये जो एकदम से ज़्यादा बढ़ रहा है ना, एंगल एकदम से बढ़ गया, यहाँ पे तो एंगल जो है वो 1 डिग्री तक चल रहा है, एकदम से एंगल जो है वो यहाँ पे बढ़ गया, तो इसको बोलते हैं भाई कॉन्टिनेंटल स्लोप। ये क्या है? कॉन्टिनेंटल शेल्फ का सी वर्ड एक्सटेंशन है, ठीक है। सी वर्ड एक्सटेंशन है कि यहाँ पे अब समुद्र का कॉन्टिनेंट, कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है वो समुद्र के अंदर एक्सटेंड हो रही है। यहाँ पे स्लोप कितना होता है? दो से, एवरेज स्लोप 2 से 5 डिग्री का होता है। डेप्थ कितनी है भाई? 200 से 2000 मीटर तक, मतलब 200 मीटर से 2 किलोमीटर तक की इसकी एवरेज डेप्थ होती है, ठीक है। एवरेज डेप्थ कितनी है? 200 मीटर से 2000 मीटर, 2 किलोमीटर तक की इसकी डेप्थ हो सकती है मैक्सिमम। अब यहाँ पर नेक्स्ट आ गया कॉन्टिनेंटल राइज। कॉन्टिनेंटल राइज क्या है? अब देखो यहाँ तक तो ये नीचे जा रहा था, तो कॉन्टिनेंटल स्लोप के बिल्कुल पैरों में क्या होता है, एकदम से थोड़ा सा अपलिफ्ट वाला पार्ट होता है। ये, ये जो पार्ट है हल्का सा ऊपर जाएगा, हल्का सा राइज करेगा, सो इसको बोलते हैं कॉन्टिनेंटल राइज। इसमें एवरेज स्लोप कितना होता है? 0.5 डिग्री से 1 डिग्री तक इसका एवरेज स्लोप रहता है। और इस कॉन्टिनेंटल राइज की खास बात क्या है, क्वेश्चन यहीं से आएगा, पूछ लेगा कि ऑयल डिपॉजिट्स कहाँ होते हैं।
ठीक है, ऑप्शन दे देगा आपको कॉन्टिनेंटल शेल्फ में, स्लोप में, राइज में, ट्रेंच में। मैक्सिमम बच्चे लगाए आएंगे कॉन्टिनेंटल शेल्फ में, लेकिन होता कहाँ पे है? कॉन्टिनेंटल राइज में सबसे ज्यादा हमको ऑयल डिपॉजिट्स मिलते हैं। देन आ गया हमारा ट्रेंच। ट्रेंच क्या है भाई? ये तो खाई है, इसको आप खाई समझो कि भाई समुद्र के अंदर बहुत स्टीप डिप्रेशन को हम ट्रेंच बोलते हैं। बहुत ही ज़्यादा फेमस फेमस ट्रेंचेस हैं, जैसे कि मेरियाना ट्रेंच, जो कि डीपेस्ट पॉइंट है वर्ल्ड का। कहाँ पे पाया जाता है ये Mariana trench? North west Pacific में, ठीक है। नेक्स्ट ट्रेंच के बाद क्या आ गया? नेक्स्ट ट्रेंच के बाद आ गया डीप सी प्लेन्स, ठीक है। तो सी के अंदर, समुद्र के अंदर भी बहुत बड़े बड़े इलाके होते हैं जो बिल्कुल समतल होते हैं, प्लेन्स होते हैं, उनको बोलते हैं डीप सी प्लेन्स। अब ये नेक्स्ट आ गया सी माउंट या फिर सी माउंट्स, ठीक है। क्या होता है ना कभी कभी कि समुद्र से नीचे बड़ी बड़ी चट्टाने, बड़े बड़े हिल्स, माउंटेन्स जो हैं वो ऊपर सतह तक आ जाते हैं, ऊपर सतह तक आ जाते हैं, जिनको बोलते हैं सी माउंट्स। और ये जो सी माउंट्स हैं बहुत बार आइलैंड्स बना लेते हैं, ठीक है। आइलैंड जैसे कि आइसलैंड है, वो भी सी माउंट्स ही हैं। देन ये आ गया सबमरीन रिज, ठीक है। अंत मतलब ये रिज है, ये कहाँ है? सबमरीन है, मतलब समुद्र के अंदर है। देन ये आ गया ग्योट। ग्योट क्या है? अब देखो जो पहाड़, जो पहाड़, जो समुद्री पहाड़ समुद्र के ऊपर आ गया वो तो सी माउंट हो गया, लेकिन जिसकी ऊंचाई इतनी नहीं हो पाई कि भाई वो समुद्र के ऊपर आ सके, उसको ग्योट बोल दिया, ठीक है। तो ग्योट और सी माउंट कुछ नहीं है, सेम चीजें हैं, बस सी माउंट जो है वो इतने ऊंचे हो गए कि वो समुद्री तट से ऊपर बाहर दिखने लग गए। ग्योट जो है वो इतने ऊंचे नहीं हुए तो वो समुद्री तट के, समुद्र, समुद्र तल के नीचे ही रहे, ठीक है, सी लेवल के नीचे ही रहे ये। अब ओशन में होती हैं दो चीजें, वेव्स और टाइड्स। वैसे तो तीन होती हैं, वेव्स, टाइड्स और करंट्स। तीनों हम यहाँ पे पढ़ेंगे, करंट्स, ठीक है। करंट्स जो होते हैं वो ठंडे भी होते हैं, गर्म भी होते हैं, सारे हम पढ़ेंगे यहाँ पर एक एक करके। सो वेव क्या है? वेव होती है भाई ऑसिलेटरी मूवमेंट्स ऑफ वाटर, ठीक है। ऑसिलेशन मतलब एक ही मीन पोजीशन पे लेफ्ट राइट या ऊपर नीचे करना, उसको बोलते हैं ऑसिलेशन। तो वेव्स क्या है? पानी के मूवमेंट, पानी के मूवमेंट, ऑल्टरनेट राइज और फॉल होना सी का, सी सरफेस का ऊपर नीचे होना, ऊपर नीचे, उसको कहते हैं वेव्स। वेव्स की वजह से ही हमने लैंडफॉर्म्स पढ़े थे, इरोजनल और डिपोजिशनल लैंडफॉर्म्स पढ़े थे, caves, bays, gulf, capes, cliffs, ठीक है। ये क्यों बनते हैं? वेव्स की वजह से बनते हैं। देन आगे हमारा टाइड्स। टाइड्स क्या होती है? वेव्स जो है वो मोशन और ऑसिलेटरी मूवमेंट्स की वजह से हो रहे हैं। टाइड्स जो हैं इनका रीजन होता है सन और मून और अर्थ की पोजीशन, ठीक है। Periodic rise and fall of पूरा सी लेवल, ठीक है। सी लेवल, पूरे के पूरे सी लेवल का ही राइज और फॉल होने को टाइड्स बोलते हैं। क्या होता है कि जब अर्थ मून और सन, इन तीनों की एक ग्रेविटेशनल फोर्स है। ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला हमें याद है, G M M over R square, ठीक है। और ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। वेक्टर क्वांटिटी मतलब इनके डायरेक्शन पे ये डिपेंड कर रहा है। सो अगर ये तीनों एक लाइन में हैं, ये तीनों एक लाइन में हैं, तो ग्रेविटेशनल पुल ज़्यादा होगा। ग्रेविटेशनल पुल ज़्यादा होगा तो ऑब्वियसली, अ, जो ये लहरें बनती हैं वो किस वजह से बनती है, मून के ग्रेविटेशनल पुल की वजह से। तो टाइड्स का जो मेन रीजन है अगर आपसे पूछा जाए तो क्या होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ मून। तो याद रखना है मून का ग्रेविटेशनल फोर्स मेन रीजन है, ना कि सन का, सन का नहीं है, ठीक है। क्योंकि G M M over R square में आर, आर स्क्वायर नीचा है और मतलब क्या है, जो फोर्स है ग्रेविटेशनल फोर्स का क्या फॉर्मूला है, G M one M two over R square, ठीक है। आर का स्क्वायर है और वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो जितना कम डिस्टेंस होगा उतना फोर्स ज़्यादा होगा, ठीक है। तो ये मास को नेगलेक्ट कर देता है क्योंकि मून जो है वो बहुत पास है अर्थ के एज कंपेयर टू सन। तो मून का ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से क्या होता है कि लहरें बहुत ज़्यादा बन जाती हैं आगे, जब वो सन के साथ भी अलाइन कर जाता है, एक लाइन में ये अलाइन कर जाते हैं तो बहुत लंबी लंबी लहरें होती हैं जिनको हम बोलते हैं नीप टाइड्स, ठीक है। या फिर सॉरी, लंबी लंबी लहरों को क्या बोलते हैं, स्प्रिंग टाइड्स, ठीक है। लंबी लंबी लहरों को क्या बोलेंगे, स्प्रिंग टाइड्स। और जब सन, मून और अर्थ जो है वो 90 डिग्री का एंगल बना लेंगे, ठीक है, 90 डिग्री का एंगल बना लेते हैं जब ये, तो लहरें जो है वो छोटी हो जाती हैं। लहरें छोटी हो जाती हैं क्योंकि मून का जो ग्रेविटेशनल पुल है और सन का ग्रेविटेशनल पुल है एक दूसरे को काट देगा, ठीक है, एक दूसरे को काट देगा तो फिर अट्रैक्शन कम होगी, अट्रैक्शन कम होगी तो फिर, अ, टाइड की जो हाइट है वो कम होगी। सो ये कब होगा, जब 90 डिग्री बनेगा। इनको बोलते हैं नीप टाइड्स। अब ये जो टू, दो टाइड हैं उनके बीच का समय भी हमें पता होता है, 12 आवर 26 मिनट, ठीक है। 12 आवर 26 मिनट के इंटरवल में ये दो टाइड्स आती हैं। तो एक, एक दिन में कितनी टाइड आएंगी, दो टाइड्स आएंगी। नेक्स्ट हम देखते हैं ओशन करंट्स, ठीक है। ओशन करंट्स दो टाइप के हैं भाई, एक है हमारे वार्म ओशन करंट्स, दूसरे हमारे हॉट वार्म और कोल्ड, ठीक है। वार्म है एक और एक है कोल्ड। सो एक रूल होता है कि अगर ये ऊपर से नीचे आ रहा है तो फिर ये ज़्यादातर क्या होगा, ये कोल्ड करंट होगा, ठीक है। ऊपर से नीचे आ रहा है तो कोल्ड करंट होगा क्योंकि ज़्यादा इधर, इधर मतलब ज़्यादा ठंडे इलाके से आ रहा है। अगर नीचे से ऊपर जा रहा है तो ये क्या होगा, वार्म करंट होगा।
एक एक करके देखते हैं भाई, ये वार्म ओशन करंट और कोल्ड वाटर करंट, ठीक है। तो ये वार्म करंट कौन कौन से देखो, इक्वेटोरियल करंट, ठीक है, ये कहाँ से आ रहा है भाई, वेस्ट से आ रहा है ना ये, तो ये वेस्ट इक्वेटोरियल करंट हो गया। ये ईस्ट से आया तो ये ईस्ट इक्वेटोरियल करंट हो गया। देन ये हो गया हमारा क्रूशियो करंट, क्रूशियो तो यही वही है कि नीचे से ऊपर जाएगा तो ये गर्म करंट होगा, क्रूशियो करंट कहाँ पे है ये, पैसिफिक के अंदर है, नॉर्थ पैसिफिक करंट, ठीक है। Then Californian current, Californian current ठंडा है, ठीक है। अगर पहले अगर हम गर्म कर ले तो ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट गर्म करंट है। देन ब्राजील करंट, ठीक है, Brazil current, south equatorial current हो गया, नॉर्थ इक्वेटोरियल, ये गल्फ स्ट्रीम, ठीक है, Gulf stream, North Atlantic drift, इसको बोलते हैं नॉर्थ, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, और ये नॉर्वेजियन करंट, नॉर्वेजियन करंट। ठंडों की बात में बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट है Canary current, then California current, Alaska current, Kamchatka current, Antarctic circumpolar current या फिर वेस्ट विंड ड्रिफ्ट जिसको बोलते हैं। और यहाँ पे आ गया बेंजुएला करंट, और यहाँ पे पेरू कोस्ट के ऊपर पेरू करंट, इधर फॉकलैंड करंट, ठीक है। तो ये सारे हमारे कोल्ड करंट और हॉट करंट हो गए, ये आपको याद करने पड़ेंगे सारे कि इनकी लोकेशंस क्या है। लोकेशन का सबसे आसान तरीका क्या है कि आपने मैप लिया और दो बार इसको फिल कर लिया, आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगे और याद हो जाएंगे। अब ये आप देखो कि ये जो करंट है, ये आपको ऐसा नहीं लग रहा कि ये सर्कल बना रहे हैं, है ना। ये सारे जो करंट्स हैं, अगर हम यहाँ पे भी देखें, ये सारे करंट्स क्या कर रहे हैं, ये सर्कल सा बना रहे हैं, है ना, आपस में मिल जा रहे हैं। ये ऑब्वियसली समुद्र आपस में मिल जा रहे हैं, ये गोल गोल सा क्या बना रहे हैं, ये गोल करंट बना रहे हैं। सो जब ये, ये जो गोल वर्लपूल बना रहे हैं, इसको बोलते हैं जायर्स, ठीक है। जायर क्या है, जाय, gyre is a system of oceanic currents, ये सिस्टम है ओशनिक करंट्स का। तो इन जायर्स को भी कुछ कुछ बोलते हैं, ठीक है, इन जायर्स को कुछ कुछ बोलते हैं, इनका नाम है। जैसे कि इस जायर का क्या नाम है, कोलंबस जायर, ठीक है। सो आपने क्रिस्टोफर कोलंबस के बारे में पता होगा आपको, जिसने अमेरिका की खोज करी थी, लेकिन वो खोज करना चाहता था इंडिया की, लेकिन उसको अमेरिका मिल गया था, तो कोलंबस के नाम पर ये क्या है, कोलंबस जायर। देन ये वाला जायर, इसको बोलते हैं नेविगेटर जायर या फिर हेनरी जायर। हेनरी किंग हुआ करता था जो कि, अ, उसको नए नए रास्ते खोजने की बहुत ज़्यादा, अ, ललक थी, ठीक है। तो वो नेविगेशन में बहुत माहिर था, तो उसको हेनरी द नेविगेटर बोलते थे। तो इस, इस जायर का नाम है नेविगेटर जायर, ठीक है। देन ये जो करंट है, इनके बीच में आता है ये टर्टल जायर। टर्टल जायर क्यों है, क्योंकि यहाँ पे टर्टल नेस्ट करते हैं। देन ये वाला, ये हमारा हेयर डाल जायर, हेयर ढाल जायर। हेयर ढाल जायर भी एक बहुत बड़ा सेलर हुआ, जिसने एक इम्पॉसिबल सी वॉयाज करके दिखाई थी, तो उसके ऊपर ये हेयरडाल जायर है। और ये, ये जो है ये है हमारा माजिद जायर, ठीक है, माजिद जायर, इसको बोलते हैं माजिद जायर। सो इनमें लोकेशंस कभी-कभी पूछ लेते हैं कि भाई टर्टल जायर कहाँ पे है, नॉर्थ पैसिफिक के अंदर, या फिर नॉर्थ पैसिफिक जायर को बोलते हैं turtle gyre. Then North Atlantic gyre को बोलते हैं Columbus gyre, South Atlantic gyre को बोलते हैं नेविगेटर जायर, साउथ पैसिफिक जायर को बोलते हैं हेयरडाल जायर, और इंडियन ओशन जायर को बोलते हैं माजिद जायर। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है भाई major physiographic divisions of India. Major physiographic divisions में क्या-क्या आता है? हमारे, हमारे हिमालयन माउंटेन्स हैं, नॉर्दर्न प्लेन्स हैं, ये पेनिसुलर प्लेट्यू है, इंडियन डेजर्ट है, कोस्टल प्लेन्स हैं ये, ठीक है, और ये हमारे आइलैंड्स हैं, ठीक है। स-, सारा हम डिटेल में तो कर नहीं पाएंगे, जो मेजर चीज़ें हैं वो यहाँ पे हम समझ लेते हैं, जैसे कि मेजर माउंटेन पीक्स हैं, माउंट एवरेस्ट जो कि नेपाल में है, कंचनजंगा इंडिया का सबसे हाईएस्ट पीक है, 8598 मीटर्स हाइट है इसकी। Then mount Makalu, mount Dhaulagiri, Nanga Parbat, Annapurna, Nanda Devi, Kamet, Namcha Barwa, Gurla Mandhata, ठीक है, गुरला मंधाता भी नेपाल के अंदर है, ये धौलागिरी भी नेपाल में है, लेकिन है कहाँ पे ये सारे? हिमालयाज के अंदर ही। इंपॉर्टेंट स्ट्रेट्स बहुत बार आ जाते हैं, जैसे कि ये टेन डिग्री चैनल तो बहुत बार पूछा गया है, C A P F, C D S, ये एस एस सी के अंदर भी पूछा गया है, ठीक है, एस एस सी में भी पूछा गया है, ये यू पी एस सी के अंदर भी पूछा गया है, ठीक है, तो ये कभी भी पूछा जा सकता है। और अगर ये पूछा जा सकता है तो इसका मतलब 9 डिग्री भी आ सकता है, 8 डिग्री भी आ सकता है, ठीक है, ग्रेट चैनल भी आ सकता है। सो ये सारे चैनल आपको याद करने पड़ेंगे। ग्रेट चैनल किस किस को, अ, डिवाइड कर रहा है? इंदिरा पॉइंट को और इंडोनेशिया को। 9 डिग्री चैनल मिनिकॉय आइलैंड और लक्षद्वीप को, ये क्या है? लक्षद्वीप के ही आइलैंड्स हैं दोनों। 8 डिग्री चैनल जो है वो मालदीव्स और मिनिकॉय आइलैंड्स को सेपरेट करता है। ये मिनिकॉय आइलैंड्स किसके हैं? लक्षद्वीप का पार्ट है ये। देन इंडिया और श्रीलंका को कौन सा स्ट्रेट अलग-अलग करता है? गल्फ ऑफ मन्नार और पाक स्ट्रेट जिसको बोलते हैं। अगर हम हिमालयाज की बात करें तो हिमालयाज आपको पता है कि भाई चार, अ, चार रेंज में डिवाइडेड है हिमालयाज। एक है हमारे ग्रेट हिमालयाज, दूसरे हैं हमारे लेसर हिमालयाज, तीसरे हमारे ट्रांस हिमालयाज और चौथे हमारे शिवालिक्स या फिर आउटर हिमालयाज। इन चार रेंजेस में ये हिमालयाज जो है वो डिवाइडेड रहते हैं। ग्रेटर हिमालयाज को बोलते हैं हिमाद्री, है ना, ग्रेटर हिमालयाज को बोलते हैं हिमाद्री। और इनकी एवरेज हाइट होती है भाई 6000 मीटर से ऊपर। लेजर हिमालयाज जो है वो ग्रेट हिमालयाज के साउथ में रहते हैं और शिवालिक्स के नॉर्थ में रहते हैं। इनके एग्जाम्पल क्या क्या है लेजर हिमालयाज की, जैसे कि पीर पंजाल हो गया।
धौलाधार रेंज हो गई, महाभारत रेंज हो गई, और मसूरी भी यहीं पे ही आता है ना, मसूरी रेंज भी लेजर हिमालयाज में ही है। ट्रांस हिमालयाज तो भाई कराकोरम रेंज और लद्दाख हिमालयाज हैं, ठीक है, कराकोरम रेंज और लद्दाख में ये ट्रांस हिमालयाज होते हैं, तो याद रखना है भाई, ये पूछ लेते हैं ये कि ट्रांस हिमालयाज में कौन कौन सी रेंज आती है, तो कराकोरम रेंज और लद्दाख रेंज आती है। कराकोरम रेंज को और क्या बोलते हैं? कृष्णागिरी रेंज, ठीक है, कृष्णागिरी रेंज भी बोलते हैं इसको। शिवालिक्स के बारे में बात करें तो ये तो भाई सबसे छोटे हिमालयाज हैं, ठीक है, आउटर मोस्ट रेंज में आते हैं। ऑल्टीट्यूड इनका 900 मीटर से 1100 मीटर तक है, ठीक है। और जो ये इनकी चौड़ाई है, चौड़ाई इनकी 10 किलोमीटर से 10 किलोमीटर से 50 किलोमीटर की इनकी चौड़ाई रहती है। सो ये जो चौड़ाई है ये क्या है, वैली तो है, ये दो माउंटेन्स के बीच की विड्थ को वैली बोल रहे हैं और इनकी वैली को बोलते हैं दून्स, जैसे कि देहरादून, पाटली दून, कोटली दून, ये सारे क्या हैं, शिवालिक रेंज के अंदर आते हैं, ठीक है। फिर मेजर वैली अगर आपको याद करनी है तो ये उसके लिस्ट है। मेजर वैली कभी-कभी क्या पता पूछ सकते हैं। अराकू वैली आंध्र प्रदेश में है, दामोदर वैली झारखंड वेस्ट बंगाल में है, धर्मा वैली उत्तराखंड में, Dzukou valley Nagaland north east में, Johar valley Uttarakhand, Markha valley Ladakh, Nubra Ladakh, Sangla Himachal Pradesh, Saur valley Uttarakhand, Suru Ladakh, Tons Uttarakhand और युमथोंग वैली सिक्किम में है। माउंटेन्स के बीच का जो रास्ता होता है उसको बोलते हैं पासेस। जैसे कि अगर मैं आपको बोलूं कि ऐसे ऐसे माउंटेन्स हैं, ठीक है, तो ऐसे ऐसे माउंटेन्स तो होते नहीं है, अगर ऐसे ऐसे माउंटेन्स होंगे तो इधर से डायरेक्ट आ सकते हैं। माउंटेन्स होते हैं भाई टेढ़े मेढ़े, ठीक है, ऐसे होते हैं, ऐसे होते हैं, इधर माउंटेन्स है, फिर कोई इधर माउंटेन है, फिर ये इधर माउंटेन है। सो पासेस क्या है, इन माउंटेन्स के बीच से गुजरता हुआ रास्ता, ताकि माउंटेन्स को क्रॉस किया जा सके, तो ये होता है mountain passes. So mountain passes के क्वेश्चंस आते हैं, तो यहाँ से आपको ये याद करने पड़ेंगे माउंटेन पासेस के क्वेश्चंस। बनिहाल पास डोडा और अनंतनाग से गुजरता है जम्मू कश्मीर में। ऐसे ही शिपकिला, बारालाचाला, रोहतांग, बॉमडीला, ठीक है। इंडिया चाइना के हिमालय पासेस कौन कौन से हैं? शिपकिला, थांगला, नीतीला, लिपुलेख, जलेपला, नाथुला, ठीक है। Southern most point of India को क्या बोलते हैं? इंदिरा पॉइंट, ठीक है, इंदिरा पॉइंट। इससे पहले, इंदिरा पॉइंट से पहले क्या बोलते थे? पिग्मेशन पॉइंट, ठीक है। और ट्रांस हिमालयन के भी पासेस हैं ये, कराकोरम पास या अघिल पास जम्मू कश्मीर में। वेस्टर्न घाट्स के अंदर भी पासेस है, पाल घाट, शे, शेनकोटा घाट, थाल घाट और बोर घाट। ये चार घाट जो हैं।
वेस्टर्न घाट्स के अंदर पासेज हैं, ठीक है। किस किस के बीच में है ये भी आपको करना पड़ेगा याद, ठीक है, क्योंकि पूछ सकते हैं। पालघाट पलक्कड़ और कोयम्बटूर के बीच का रास्ता है। शेनकोटा जो है कोल्लम मदुरई, थालघाट मुंबई पुणे और बोरघाट मुंबई नासिक। देन अगर हम बात करें आइलैंड्स की, ठीक है, आइलैंड्स के क्वेश्चन पूछ सकता है। आइलैंड्स में क्या क्या बोल कि हमारे पास दो आइलैंड ग्रुप्स हैं, एक हो गया हमारा अंडमान निकोबार जो कि बे ऑफ बंगाल में है, एक हो गया हमारा लक्षद्वीप आइलैंड्स जो कि अरेबियन सी में है। टोटल, टोटल इन दोनों को मिला के कितने हैं आइलैंड्स? 247 है, जिसमें से 204 आइलैंड्स जो हैं वो तो बे ऑफ बंगाल में है और 43 आइलैंड्स जो हैं वो अरेबियन सी में है, ठीक है। ये कहाँ है? बे ऑफ बंगाल के अंदर, और ये कहाँ है? अरेबियन सी में, ठीक है, अरेबियन सी के अंदर है ये। और अगर दो चार डिटेल्स के बारे में बात करें तो अंडमान निकोबार जो है वो अराकन योमा माउंटेन्स का एक्सटेंशन है भाई, ठीक है, अराकन योमा माउंटेन्स का एक्सटेंशन है जो कि, अ, ये साउथ ईस्टर्न कंट्रीज के अंदर आता है, जो हमारी आसियान कंट्रीज है, म्यांमार तक जाएगा ये, ठीक है। देन 572 आइलैंड्स हैं यहाँ पर, जो कि, अ, अंडमान के अंदर 550 हैं और निकोबार के अंदर 22 हैं। 22 जो है वो निकोबार के अंदर है और 550 अंडमान में। हाईएस्ट पीक यहाँ पे माउंट थुलियर है जो कि ग्रेट निकोबार में पाई जाती है। लक्षद्वीप में 36 आइलैंड्स हैं, 36 में से 10 इनहेबिटेड हैं, ठीक है। बाकी जो छब, अ, 36 में से सिर्फ 10 जो हैं यहाँ पे ही लोग रहते हैं और बाकी जो 26 आइलैंड्स हैं, अ, वहाँ पे लोग रहते नहीं हैं। और लक्षद्वीप आइलैंड्स का टोटल एरिया क्या है? केवल 32 स्क्वायर किलोमीटर्स। देन हमारा लास्ट टॉपिक अब आ जाता है भाई सॉइल।
सो लास्ट टॉपिक है हमारा ये सॉइल्स एंड इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स। अब सॉइल होता क्या है सबको पता है भाई, सॉइल जो है वो अपर लेयर है हमारे मेंटल लॉ की, लूज मटेरियल है, ठीक है, लूज मटेरियल है। और ये, अ, हमारी पूरी की पूरी जो खेती है वो सॉइल के ऊपर डिपेंड करती है। हमारी, अ, जो भी क्रॉप्स हैं उनको डिफरेंट सॉइल्स की ज़रूरत पड़ती है। सो इन द सेंस क्या है, सॉइल जो है पूरे संसार के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारी हंगर रिक्वायरमेंट्स के लिए, एनर्जी रिक्वायरमेंट्स के लिए सॉइल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सॉइल जो है वो आठ टाइप, आठ टाइप के सॉइल्स आइडेंटिफाई करे हैं भाई, किसने? Indian Council of Agriculture Research ने। तो जैसे पहला हो गया हमारा एलुवियल सॉइल, फिर ब्लैक सॉइल, जैसे कि अगर हम इसमें देखें तो ये हमारा एलुवियल सॉइल हो गया, ये हमारा ब्लैक सॉइल है, ठीक है। आपको ये मैप एक बार दिमाग में डालना है कि ये कैसे कैसे है, ठीक है। एलुवियल सॉइल के जो रीजन है ये हैं, अ, हम इनको अभी ब्रीफली डिस्कस भी करेंगे, लेकिन ये मैप अगर आपको दिमाग में बैठ जाएगा तो बहुत आसानी से चीजें जो है वो समझ में आना शुरू हो जाएंगी। देन ये ब्लैक सॉइल आ गया, देन ये रेड एंड येलो सॉइल, ठीक है। ये सैल्मन पिंक के अंदर ये हमारा लेटराइट सॉइल आ गया, ठीक है। ये हमारा एरिड सॉइल आ गया जिसको डेजर्ट सॉइल भी बोलते हैं। देन यहाँ पे माउंटेनियस सॉइल भी आता है, ठीक है। तो वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो आ गया हमारा एलुवियल सॉइल, जो कि सबसे ज्यादा पाया जाने वाला सॉइल है। 45% ऑफ जमीन जो है वो एलुवियल सॉइल की है। अगर आप इसमें भी देखोगे तो जो 45% जमीन जो आपकी है, ठीक है, ये 45% जमीन जो है वो एलुवियल सॉइल से बनी हुई है, ठीक है। और एलुवियल सॉइल पूरे ऊपर से नीचे तक है, ठीक है। देखो यहाँ तक आपका एलुवियल सॉइल आ रहा है, तो पूरे देश के अंदर एलुवियल सॉइल पाया जाता है। एलुवियल सॉइल जो है पोटैश के अंदर रिच होता है, लेकिन फास्फोरस के अंदर पुअर रहता है। कहाँ पाया जाता है? मेनली गंगा ब्रह्मपुत्रा के प्लेन्स में। दूसरा इंपॉर्टेंट सॉइल आ गया ब्लैक सॉइल, जो कि 17% है। ये आयरन में रिच होता है, लाइम में है, मैग्नीशियम, एल्यूमिनिया, लाइम के अंदर रिच होता है ये, लेकिन डेफिशिएंसी होती है नाइट्रोजन की और फास्फोरस की। ये सॉइल जो है वो डार्क कलर के होते हैं, डीप सॉइल होते हैं और इम्पेनिट्रेबल होते हैं, ठीक है। इन इनमें पानी जो है वो पेनिट्रेट नहीं करता है, जमा रह जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से ब्लैक सॉइल जो है वो किसके लिए बढ़िया होते हैं? राइस के लिए, कॉटन के लिए। देन ब्लैक सॉइल कहाँ कहाँ पाया जाता है? गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, ठीक है। जैसे कि ये सारा रीजन क्या है, ये आ गया गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, फिर आ गया कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, ठीक है, थोड़ा सा तमिलनाडु भी आ गया, ठीक है, ये ये Tamil Nadu. Next red soil. Red soil 12% है टोटल इंडिया की जमीन का। आयरन में रिच होता है, फास्फोरस, नाइट्रोजन, लाइम में डेफिशिएंट होता है। और ये सॉइल थोड़ा एसिडिक नेचर का होता है, लोमी सॉइल है। कहाँ कहाँ पाया जाता है? मालवा, चंबल, बुंदेलखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। सो ये सारा का सारा जो एरिया है ये क्या है? रेड रेड सॉइल है ये, ठीक है। देन आगे हमारा लेटराइट सॉइल। भाई लेटराइट सॉइल जो होते हैं वो गुड रेनफॉल एरियाज में होते हैं। रेनफॉल ज्यादा बढ़िया होती है तो क्या होता है, सारे न्यूट्रिएंट्स ये बहा के ले जाती है। न्यूट्रिएंट्स बहा के ले जाएगी तो फिर एग्रीकल्चर के लिए फिट होगा नहीं। लेकिन ये जो सॉइल होते हैं ये एग्रीकल्चर के लिए फिट कैसे बना सकते हैं? आप यूरिया मिला के और फर्टिलाइजर्स मिला के। तो लेटराइट सॉइल जो है वो बहुत फर्टिलाइ फर्टाइल हो सकते हैं अगर आपको यूज करो अच्छा यूरिया, अच्छे फर्टिलाइजर यूज करके लेटराइट सॉइल को भी उपजाऊ बनाया जा सकता है। 9% ऑफ इंडिया की जमीन पे ये रहता है। और लेटराइट सॉइल की खास क्या बात है कि यहाँ पे ब्रिक्स बनती हैं, ठीक है, ब्रिक मेकिंग में ये काम आता है, ईंटें बनती हैं। लाई लाइम और सिलिका जो है वो लीच अवे हो जाता है, मतलब बह जाती हैं पानी के साथ। सो ये लाइम और सिलिका के अंदर डेफिशिएंट रहता है। कहाँ पाया जाएगा? Chota Nagpur plateau, Vindhya, Satpura, Meghalaya plateau, eastern और वेस्टर्न घाट्स में लेटराइट सॉइल पाया जाता है। Then desert soil, desert soil चार या पाँच परसेंट रहता है इंडिया की जमीन पर। बहुत कोर्स है, ठीक है, कोर्स मतलब बहुत दानेदार रहता है, हाईली परमिएबल मतलब पानी जितना भी दो, बहुत प्यासा है, पानी जितना भी दो सारा पानी पी जाता है। नाइट्रेट्स में रिच रहता है, तो अगर नाइट्रेट्स में रिच है तो इसका मतलब क्या है, सॉइल फर्टाइल है। तो अगर आप उसको सही से पानी दोगे डेजर्ट सॉइल में तो ये बहुत अच्छी क्रॉप्स को पैदा कर सकता है। तो उसकी मतलब जो डेजर्ट सॉइल है ये इनफर्टाइल नहीं होते, ये फर्टाइल होते हैं। कहाँ कहाँ पाया जाता है? जहाँ पे हमारे डेजर्ट्स हैं, राजस्थान में, गल्फ ऑफ कच्छ में, नॉर्थ वेस्टर्न पंजाब में, हरियाणा में। देन आ गया हमारा माउंटेन एंड फॉरेस्ट सॉइल, ये आठ परसेंट है इंडिया की जमीन पर। इनकी प्रोफाइल बहुत थिन होती है, लेकिन डार्क कलर के होते हैं और ह्यूमस बहुत ज्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पे ह्यूमिडिटी रहती है जंगलों के अंदर, माउंटेन्स के अंदर। थोड़े एसिडिक रहते हैं, थोड़े से एसिडिक रहते हैं, बहुत हल्के एसिडिक रहेंगे, क्योंकि इनकी पीएच क्या है, six point five, six point five इनकी पीएच है। कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? जम्मू कश्मीर में, वेस्ट बंगाल में, उत्तराखंड में, सिक्किम में, नॉर्थ ईस्ट में। देन आगे हमारा पीटी सॉइल। पीटी सॉइल कहाँ पाया जाता है भाई? ये कोस्टल केरला, कोस्टल एरियाज में पाया जाता है, ठीक है, कोस्टल एरियाज में, ठीक है, जैसे कि केरला के कोस्टल एरिया हो गए, आंध्र प्रदेश का, वेस्ट बंगाल का, तमिलनाडु का, ठीक है, इनके कोस्टल एरियाज में पाया जाएगा ये। और ये एक स्पेशल जगह पाया जाता है उत्तराखंड के, ठीक है, जहाँ पे माउंटेन्स जो हैं खत्म हो रहे हैं, ठीक है, तराई रीजन जिसको बोलते हैं, तराई रीजन के अंदर ये पाया जाता है। यहाँ पर सारी की सारी जो रिवर्स होती हैं वो री आके यहाँ पर मतलब गायब हो जाती हैं तराई रीजन में, ठीक है। तो पीटी सॉइल उत्तराखंड में और मतलब यूपी बिहार के तराई रीजन में भी पाया जाता है ये पीटी सॉइल। बहुत ज़्यादा रेन होती है यहाँ पे, तो जिससे कि ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा रहती है, ठीक है, हाई ह्यूमिडिटी रहती है पीटी सॉइल के रीजन्स के अंदर। यहाँ पे ऑर्गेनिक कंटेंट बहुत रहता है, ठीक है। ऑर्गेनिक कंटेंट मतलब यहाँ पे जानवर और प्लांट जो है वो मर जाते हैं और इसके अंदर दफन हो जाते हैं, तो ऑर्गेनिक कंटेंट 40 से 50% ऑर्गेनिक कंटेंट रहता है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा। और ऑर्गेनिक कंटेंट ज़्यादा होने के कारण ये जो सॉइल है ये थोड़े एल्कलाइन नेचर के होते हैं, ठीक है, थोड़ा ये बेसिक होते हैं। जैसे कि हमने फॉरेस्ट सॉइल पढ़े थे कि वो एसिडिक होते हैं, ये एल्कलाइन होते हैं, ठीक है, ये बेसिक होते हैं। नेक्स्ट आ गया हमारे सेलाइन एल्कलाइन सॉइल्स, कहाँ पे पाए जाते हैं? पंजाब में, हरियाणा में, वेस्टर्न यूपी में और राजस्थान में भी ये पाए जाते हैं, ठीक है। और ये सेलाइन एल्कलाइन नेचर जो सॉइल्स हैं ये ज़्यादातर वहाँ पे जरूरत इन, इनमें फर्टिलाइजर देने की ज़रूरत पड़ जाती है। और शुगर केन कल्टीवेशन होती है महाराष्ट्र में, वहां पे भी ये सॉइल पाए जाते हैं। शुगर केन कल्टीवेशन होती है महाराष्ट्र के अंदर, वहां पे भी ये सॉइल पाए जाते हैं। सो यहाँ पे हमने भाई पूरा Geography जो है वो मतलब मैक्सिमम Geography का पार्ट सारा कंप्लीट कर लिया। बहुत सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी, बहुत सारा, अ, यहाँ से क्वेश्चंस आपके बनेंगे, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो अच्छे से आप इस पूरे लेक्चर को रिवाइज करो, अपने नोट्स बनाओ, उनको बार-बार पढ़ो, तब तक पढ़ते रहो जब तक, मतलब मल्टीपल टाइम रिवीजन का मतलब ये होता है कि आप एक बार उस टाइम तक पहुंच जाए कि आप अपने जो नोट्स हैं वो एक घंटे में खत्म कर देने पूरे सब्जेक्ट के, ठीक है। सो इतनी ज्यादा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी एग्जाम को निकालने के लिए। तो ऑल द बेस्ट, जय हिंद।